हेलो बच्चो कैसे हैं आप लोग जल्दी से बताइए बेटा चैट बोक्स में क्या मेरी आवाज आप लोगों तक सही सलामत पहुंच रिये कि नहीं पहुंच रिये जल्दी से बेटा हेलो हेलो नजरे स्क्रीन पर चल्दी से चैट बोक्स में बताइए क्या मेरी आवाज आप लोगों तक पहुंच रिये बेटा या नहीं आज हम हेलो एलकेंस और हेलो एरींस को आईटी जेई में छोड़ो आईटी एडवांस के कोश्चन को अच्छे से डील भी करेंगे और दिखाएंगे कि कोश्चन कितन बढ़्या उध्य बढ़्या चलिए साइए भई अब स्सब्से पहले चैप्टर ये जल्दी लोग आजरी बिल्कूल टाइम पर असज़ी अगरप से पहले हम जब से और करना ये कई और कूंण सी पर्लोएट सी बनाये जाता जाता है चैं도 पूरी और के हम प्रहां एडवांस आएगा या आपका जैए मेंस आएगा तो और गेनिक केमिस्ट्री कर रिविजन आपका तीन-चार बार हो चुका होगा हर लेक्चर में भूम फिरकर वही रियक्षन आएगी भूम फिरकर नहीं लोजिक सीखते रहोगे लेकिन कहने का मतलब यह है कि और गेनिक तो रियक्षन मैंने आपको हाइड्रोकार्बन वाले चैप्टर में भी पढ़ाई थी जरा देखिए यहां पर मेरे पास अगर मैं मीथेन लेता हूं प्लीज समझने कुछ करिएगा मीथेन गैस लिमेने आपको याद होगा बिटा कि यहां पर अगर मैं क्लोरी लेता हूं क् तरह कैसा हो तकती है का अगर मैं क्लोरीन को एकसे में और अलग बनेंगे और यहिदी मेरे पास थी निटि में अलग बनेगे प्लीज इस बात को समझने की कोशिश कर दिएगा और मैं बताऊंगा कि इस कि रीयक्शन के ऊपर कैसे कैसे जोई वो पूछे जाते हैं जड़ा देखिए सबसे पहला काम क्या है हम लोग जानते हैं कि यहाँ पर एक सेङल जो इसे साथ तो क्या होगा हमें पता कि कारबन के पास अभी विफ्यू याट्रे कुल één आपके पास च्रीजा चलती रहेगी जब तक कि कार्बन से सारे के सारे हाइड्रोजन ना आट जाए तो यहां पर बनेगा CCL4 दूसरी चीज़ क्या है मैं अब जरह प्लीज समझने की कुशिश करिएगा अगर मेरे पास मालों मीथेन के मोलेक्यूल बहुत जादा है और क्लोरीन बहुत कम है तो क्या होता है कि एक मीथेन के मोलेक्यूल के लिए एक क्लोरीन मोलेक्यूल भी प्रयाप्त नहीं है मतलब कम अमाउंट में क्लोरीन है तो उस कंडिशन में क्या होगा कि सिर्फ आपको एक बार अटेक करवाना है और एक बार जैसे आप अटेक करवाओगे बिटा तो यहां पर लिखोगे CS3-CL प्लस के HCL जल्दी से चैट बोक् हो कि हेलोजन की इस रियक्शन को लेकर वेटा तो प्लीज समझने कोशिच करिएगा कि नोट पॉइंट है जो आपको याद रखने है अगर आपको नोट पॉइंट याद रहेंगे तो आप बहुत आसानी से कोशन को सिंगल देखकर कर सकते हो तो यहां बर होगा हमारे पास कि अफिसरी चीछ अगार माल लीजे मेरे पास आपके पास एक कोशन है कि अगर मैं अलग-अलग हेलोजन लेटा हूं जैसे एफ2 लिया मैंने आपर more than q2 लिए बियार्टी लिया और बिटाजी आइट लिया जल्दी से चैटबोक्त में बताएं बिटा रियक्टिविटी ओफ हेलोजन टूर्ड हेलोजी नेस्ट रियक्शन की क्या होगी जल्दी से बिटा जिसका इंक्रिसिंग एदिक्रिजिंग होगा जाती बोक्स में लिख प्लॉरिन की र्यक्तिवींटी जात होगी था क्लियर सी बात की एकटीवीटी जात होगी तो क्लियर और लेक्टिव होगे banyak बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया डिक्रीज ओडर था यह सही आंसर आप लोगों का अपनी समझने कोशिश करिएगा कोशन कैसे कैसे आते हैं मानली जी आपके पास कोई इस ट्राइप के कोशन पूछे जाते हैं बेटा जी आईटी जैमेंस में भी और एडवांस में भी तो क्या बोला मैंने आपको यहां पर कि आपको मोनोहलोजीनेशन करना है वह जब आप मोनोहलोजीन करोगे तो आपके पास दो टाइप के प्रोड़क्ट बनेंगे और आपक तो यहां पर वन डीग्री हाइड्रोजन भी परजेंट है और यहां पर टू डीग्री अब आपको क्या काम करना है प्लीज समंझने की कोशिच करिएगा जब कभी आपको रियक्तिवीटी देख नहीं हो हाइड्रोजन को अठाकर सीयल लगाना हो तो आपको एक सब्सक्राइब को देखते हुए रिलेटिव रियक्षन देखनी है कि कौन सी रियक्षन ज्यादा फास्ट होती है अगर मालनों आपके पास बन डिक्री हाइडरोजन की जो रियक्षन ने वन टाइम हो रही है और आप उसका क्या कर रहे हो पीटा जी क्लोरीन के साथ लेक्सन क का मतलब यह है कि जब आप ब्रोमीनेशन और वन डिक्री वाला हैंड्रोजन 1X टाइम रियक्षन रहा होगा तो टुखरी वाला बिटा आपके पास ठीक है अब आपकी रिलेटिव रियक्षन देखनी है आप जब क्लोरिनेशन करोगे तो हमें देखना कि फ्री डिग्री वालों के लिए हम वन माल लेंगे तो यहां पर सिक्स बंजा कितना हो जाएगा सिक्स और यदि मुझे टू डिग्री लिए देखना हो तो मैं यहां पर क्या करूंगा थ्री पाइंट वाइप की मंटिप्लाइ करूंगा तू से तो मैं यहां पर क्या करूंगा टू इंटू में 3.5 अब आपका इक बात ज्यान रगनी है जिसकी वैल्यू ज्यादा आएगी वह ही आपके पास मेजर प्रोड़क्ट होगा मुझे यह बताईए बिटा कि यहां पर मैंने दो प्रोड़क्ट बनाएं एक बना मेरे पास CS3, CH, CL और एक तरफ CS3 और दूसरा मैंने बनाया CS3, CH2 और CH2, CL ठीक है बाई मेरा कॉस्चन यह है जदि यहां पर यह कंपाउंड अगर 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 और यह बताईए कि इन दोनों में से मेजर प्रोड़क्ट कौन सा होगा अगर जल्दी बताईए बैटा है जिनको आंसर बताना है वो जल्दी से बताईए जैट बोक्स में आंसर दीजेए बैई एलफा विल भी मोर इस्टेबल आप लोग को क्या करना है बैटा कि इस पूरे कंपाउंड के अंदर जितने भी टू डिगरी के हाइड्रोजन होंगे उनको रिलेक्टिव रियक्शन को हम देना इनकोंड हो जाएगा जाएगा पर यहां पर ढोल अनोग और क्योंकि मैं लोग जानते हैं कि इसकी वज़ए से आपके पास जादा अ क्योंकि जितना जादा इंटर्मीडियेट बनता है जितना जादा स्टेबल इंटर्मीडियेट होता है उतनी फास चलती है तो चलिए बहुत बढ़ा सभी का आंसर अलफा आया है इसका मतलब सब सब्सक्राइब लोग जानते हैं अब आप एक और कोशन करेंगे मान लीजे अगर आपके पास यह वाला कंपाउंड है सी और मैंने लिखा सी यहां पर मैं लिख देता हूँ है और इसका करना हूं पिटाजी क्लोरी नेशन क्लोरी नेशन मैंने किया अब आपके पास मैं दो प पास क्या वई सी इधर मैंने लिखा यह सी यह बिता जल्दी से बताइए अगर आप कलोरी नेशन कर रहे हो और आपके पास अलकेन ऐसी है जिसके पास अलगलग टाइप के हाइड्रोजन है तो सबसे पहला क्या होगा कि सर यहां पर देख लेते हैं कितने कितने टाइप के ह । हिट्रोजन है। हमने देखा की न्वाइं जो LG diversity hydrogen है वह कितने है आपके आपके पास 9 और जो आपके पास 3डीघ्रोजन कीटने भी मेटा आपके पास 1 तोöyleओर करते हैं था हम संग घार qu soothing रिक्षेंगा तो रिलेटिव रियक्षान कितनी आएगी कि 9 है टो गई तरफ नाइन आई एक तरफ आपके फाइब जल्दी से पताई यह जिन बक्तों का आंसर बीटा था वो गलत थे इस बार की उपर नहीं जाना है चीजा तरीका मैंने आपको यह बताया है इसी की तरह से आप आगे बढ़ेंगे तो आइटी जैमेंस और आइटी एडवांस दोनों टाइप के कोशन कर पाएंगे ठीक है तो मुझे बताओ जिसकी ज्यादा होगी क्लोरी नहीं पर लगेगा और मेजर प्रोड़क्स आपका वही बनेगा तो आई होप आप लोगों का क्लियर है कि एलफा विल भी दा मेजर प्रो यहां पर वन डिक्री हाइट्रोजन कितने नाइन और इतना तो समझ लिया ना अपने फिर मैंने यहां पर एक टेबल लिखवाय जड़ा यहां पर देखो आपको यह टेबल रट लेना है याद कर लेना है बहुत अच्छे से ठीक है जड़्रा देखो क्या करना है बिटा इ इना पर 80 और 600 लिख लेना यह वेल्यू आपको तब यूद्ध करनी है जब आपको पता है कि लोरी यूजी रिखने और तो ये वाली वैल्यू करूँगा लगेगा और जहां पर लगेगा होई पर मेजर प्रोड़क्ट बनेगा तो आई वोप आप लोगों कोई क्लियर हो गया होगा ठीक है अप लीज समझने कोशित करिएगा यह बात तो मैंने आपको कर रहा है बिटा जी क्लोरी अगर मालो ब्रोमीनेशन होता तो ब्रोमीनेशन apologizeं मेरे पास CS3CHD चूर मैंने मैं मैं अपर क्या करा रहा हूं जिसके पास वेट तैप के हैईरोजन और मुझे किसी एक रचा कर लगाना है यह लगाना है। यदि मैं असा थाल पाया तो मेजर प्रोडक्त करना है कि कौन सा मेजर प्रोडक्त होगा प्लीज समझिएगा मुझे पता है कि वर रफाउन कितने हुए इसके अंदर आप पाउगे शिक्स और रफटा टू defin कितने हुए आप फ़ोगे टू मुझे बताओं कि रिलेटिव रि करते हैं और यदि वन डिग्री हाई्रोजन वन टाइम करता है तो टूड़ी हाई्रोजन टाइमस उससे ज्यादा रिर्यक्षन होती है इसी वजए से जितने भी टाइम होगा आप क्या करोगे यहां पर आप लिखोगे टू इन्टू में राइट टी तू इन्टू में क्या लिखा आपने एक तरफ एल्यू आई और सिक्स तो जिसकी वैल्यू ज्यादा है उसी हाइड्लेजन गरना है आपको और चब वेटा आप हईड्रेज्डन को उपिटा बनेगा तोसको क्या जेया हमारे पास मेजर होगा और यह हमारे पास रोगा जल्दी से मेंग बत बटाईये क्या ये मताईया हुआ कि नहीं वह बेटा आपका छल्दी। आप मैं ठीक हमसेटीर法 हुए अब बढ़ते हैं कि अब बढ़ते हे आगे कि तरह नहीं मैं यहां पर भूमीनेशन करना चाहता हूं गरोमीनेशन करूंगा तो पहला काम तो यह होगा कि मुझे इसके उपर कैसे कैसे कोश्चन आएंगे पूछ सकता है कि अगर मेरे पास यह एलकेन है और मैं इसका मोनो गरता हूं तो कितने टाइप के प्रोड़क्ट बनेंगे या फिर वो पूछ सकता है कि जो प्रोड़क्ट बनें उनमें मेजर कौन सा है तो बटा अलग अलग देखते हैं हमने देखा कि यार यह वाले जो कारवान है ना दोनों सेम है चाया वहां से सुरू करें कारवन चैन से मिमानी जाएगी तो मेरे पास अगर मैं इन वाले हाइड् करता हूं तो एक आपने देखा कि जब यह प्रोड़क्ट में बना रहा था तो यहां पर एक कारवन है जिसकी चारों वैलेंसी डिफरेंट हैं एक तरफ सी एक तरफ सी एक तरफ इथाइल ग्रूप एक तरो हाइड्रोजन तो क्या इसकों काईलर सेंटर कंसिडर कर लेंगे और यह काईलल सेंटर हुआ तो इसकी एक मिर्ल इमेज भी होगी मलब ऑप्ति कल एक्टिव है तो इसका बैसिकलिकल कितने काउंट करेंगे कि हमारे पास तू बनेंगे कितने बनेंगे तू अगली बार हमने क्या काम किया यह वाला हाइट्रोजन अटाके देखा और यहां पर भरोमीन लगाया स्वेरे पास्वोर है कोई नहीं है यहाँ पर इसको कर लो तो ठीक है हमने वनी काउंट कर लिया बेटा कोई दिक्कत नहीं है अब बढ़ते हैं अगे अगर मालों में इस तू डिग्री वाले हाइडोजन को हटाता हूं बियार लगाता हूं यहां पर तो मेरे पास क्या प्रोड़क्ट बनेगा बेटा जीब और यहां पर यहां पर यह कारबन की चारो बैलैंसी करेंगे और दूसरा क्या होगा पर यह आपके पास इस वाले primary hydrogen को अगर आप हटाते हो तो आप पोगे इदर CS3, CH, CS3, TH2 और CS2BR इस बार भी कोई काले सेंटर नहीं बना इसको भी आप one count करोगे तो ऐसे question IT advance में जब आप देखो गए ना तो आपको मिलेंगे integer type के question पूछे गए है monohalogenation के ओपर कई बार पुछे गए है तो जो correct answer आएगा बेटाजी वो 2, 1, 1, 2 out काईड कर लोगे तो total answer आपके पास आएगा बेटाजी answer 6 अगर ये question integer type में आता है तो दूसरी condition समझेगा अब मैं आपते पूछ रहा हूं कि ये reaction दी गई है ये reaction दी गई है और कहा गया है ये option आपके पास A है ये option आपके पास B है ये option आपके पास C है और ये option आपके पास D है इन में से बताना है कि कौन सा product major amount में बनेगा major product कौन सा होगा जल्दी से chat box में बताइए बेटा बेटा देखो मैं इतना कह सकता हूं जेए एडवांस के लिए कि organic chemistry में जो कराऊंगा उसमें जेए एडवांस के question में touch करूंगा एक एक question करवाऊंगा मैं पी वाई क्यू लार्च दस येर के ठीक है तो आपको समझ में आ जाएगा कि जेए एडवांस का level भी यहां पर छोटा है तुम्हारा confidence इतना बढ़ चुका होगा ठीक है और वहावा में नहीं बढ़ेगा concept को सिखा के मैं आपको बढ़ाऊंगा तो आप बस बने रहें अच्छे से देखते रहें तो करेक्ट आंसर बताइए वह क्या होगा तो सभी बच्चों का जो करेक्ट आंसर आया है वह भ और सब्सक्राइब करने नहीं तो इसकी रिएक्षिन करते हैं तो टीकिन होता है कितनी होती थायम्ट तो बड़ी वैल्यू क्या होगी इदर नाइन इदर वन शिक्स्टी और हमारे पास si retour जिसके लिए वैल्यू बढ़ी होगी उसी आपको रिपलेस करना है और majo प्झी अ जल्दी से चैट बोक्स में बताईए बिटा जल्दी से चैट बोक्स में बताईए क्या यह concept क्लियर है की नहीं है आज मैं आपको ऐसे ऐसे concept दिखाऊंगा जिसको सीखने के बाद आप कोगे की मज़ा आ गया सर अभी तक यह समझ में नहीं आ रहे थी आईटी जैमेंस तक तो हो जाता था लेकिन जब एडवांस कोश्चन करते थे तो वहां पर दिक्कत आती थी यहां कोई बुक उठाते थे मैस चोहान या वहां पर उनमें कुछ दिक्कत आती तो वह कोई लिकष्ट बचेगी आज के बाद ओके भाई ओके वाई और आगे बढ़ते आगे बढ़ते आप अब हम बात करेंगे फ्रो मैल की ब्रो मेल के लेकिन यहां पर सिखाने से पहले एलकेन में सिखाने से पहले मैं आपको एक और छोटी सी बात बताना चाहता हूं एक और प्रोड़क्ट में आपको करा चाहता हूं जिसमें क्या होता है कि कुछ बच्चों को जल्दी से चैट बोक्स में बताएए बिटा जब आप यहां पर SN1 SN2 पढ़ेंगे ना तो कहीं ना कहीं कहीं आप क्या करोगे जब आप SN1 SN2 पढ़ने जाओगे तो यहां पर दो नाम सुनोंगे सब इसमें पढ़ते हैं लोग चेटर में आती है मेरा कोशन यह है कि अगर हमें कभी फिसर प्रोजेक्शन को कणवर्ट करना हो किसमें भाई करना हो नहीं करेंगे सब्सक्राइब करना फिचर अब है ठीक है तो यह वाई टास्क बहुत सारे बच्चों के लिए कहीं कहीं आसान भी होता और कहीं बहुत टंफी होता हो गलत कोशन करके आते हैं और आज मैं दिखाऊंगा भी विटा आपको कि इस कॉंसेट के उपर भी कोशन आते हैं जला देखिए जैसे मान लीजिए आपके पास एक ऐसा compound है सब कारबन है। जहां पर आपको कुछ इस तरह से दे रखा होता है इस तरह से त्रुक्टर दे रखा और यह ऐसे compound है जिनके ंदर एक काइरल सेटर है मैं आपको सारे कॉंसेट्ट कराओं गया जिसमें एक काइर उसे फाले भी हो जाएंगे और डिरेक्शन में मदब फिसर प्रोजेक्शन में करोगे तो आपको यहां पर एक काईल सेंटर के लिए एक प्लस का साइन बनाना है अब जरह देखिए आपको फील करना तो आप मुझे बताइए इसको सबसे उपर की तरफ क्या दिख रहा होगा और बीच में खड़ी होगी और ー-D और डिके तो इसके लेट साइड में कौन आ रहा होगा आप कों के सर सी パर कलूák lot वा तो आप क्या रहोगे लेट साइड में सी फोर कलू को को लगा दोगे राइट साइड में धर्वेंदर है आप देख लेना या पट ड कर दोगे खैना अब जो पचा हुआ है अब जो पचा हुआ है उसको आप लिख दोगे बिटा नीचे तो आई होप आप लोगों को जिसके अंदर एक काईरे सेंटर है वह वेज़ डैस आपको समझ में आ गए होंगे ठीक है क्या आप लोगों को यह बास समझ में आई यह था और नो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अब जरह प्ली समझेगा एक कोशन करना है आपको एक कोशन करना है कि यहाँ पर कल्लू भईया है उपर हमने क्या लिखा सीएस्टरी लिखा हुआ है इधर हमारे पास और मुझे बताना है कि इसका आरेस कॉन्फिगरेशन क्या होगा मतलब सबसे पहला क्या है कि तो बच्चे तो डायरेक्ट ना जाकर आपको क्या काम करना है मैंने आपको एक तरीका बताया है चाहे आप इधर से देखो इधर से देखो बीच में घुश जाओ पिछली बार तो मनें दीपिका पादुकोन को लिया था इजवार आलिया बट को ले लेते हैं आलिया बट माली यहां पर बीच में खड़ी है इन दोनों के किनके इन दोनों के बीच में खड़ी है मुझे बस यह बात बताईए बेटा कि अगर मैं इसका फिशर प्रोजेक्शन मनाता हूं तो आलिया बेट को अपने उपर की तरफ कौन दिखेगा बड़ी सी बिल्डिंग करनी है कि बहुत बड़ी बिल्डिंग है तो आप क्या करो कि जब उपर उठाएगी आलिया भट तो दिखेगा और प्लीस तमझे जब आलिया भट यहां पर खड़ी होगी और अपनी ऐसे सिर्विंद नोनों के बीच में आपको इसके इधर राइट में ओएच है अब बचा हमारे पास क्या होगा हाइड्रोजन राइट और रॉंग जब आपको यह कायल सेंटर समझ में आ जाएगा तो यह बात क्लियर हो जाएगी कि इसका आरेस कॉन्फिग्रेशन सरम CIP रूल क ऑकसीजन और हईटूरजन लगे हुए हम लोग जानते है कि फ्लोरीन का अढम ऋस्व देंने गए सटम थलेंगे चाल पर से टूपर जाना हो तो वन से टूपर मैं ऐसे क्लोग वाइज भी जा सकता हूं और वन से टूपर में बिटा जी एंटी क्लोग वाइज भी जा सकता हूं जल्दी से चैट बोक्स में बताइए विटा मुझे कौन सा पास फोलो करना चाहिए कि मुझे कौन सा पाथ फोलो करना चाहिए जल्दी से बताए बेटा अंकुष चोहान जल्दी से बताए कौन सा पाथ फोलो करना चाहिए गधे लोग कि मुझे क्लोग वाइज जाना चाहिए कि अंटी क्लोग वाइज आप को गए सर यहां पर तो कंफ्यूजन आ गया पोजिशन दोनों सेम तूज सेम है इधर से जाओ को तो भी रास्ता पर आप अब आपको मैं एक बाह बताता हूं मिटा जब कभी ऐसी कंदिशन हो जाए कि व आपने देखा कि तूर से त्री पर जाने का दो तरीके हैं या तो आप ऐसे क्लोग वाइज जाओ गया आगे राइट और रॉम और पिटाजी या पर एंटी क्लोग वाइज गये तो आप चले जाओगे तो मेरा एक चोटा सक क्वेश्चन है कि एक तरव एक बार आपने क्य क्या काम किया एक दियर और एक बार आपने क्या काम की पटाजी एंटी क्लोग वाइज तो चोटी होगी वह आपको मान के चलनी पड़ेगी तो आप और जब बेटाजी हमें एंटी क्लोगवाइज कायरस सेंटर की अगेंस कॉन्फिगुरेशन अब मलब फील होता है तो उसको हम S कहते हैं S महाने सिनिस्टर कहते हैं फिर हमें ये भी देखना होता है कि least priority group कहां पर है लीस प्राइडी ग्रूप अगर वर्टिकल लाइन पर होगा अचाहे उपर और नीचै उससे कोई मतलब नहीं है vertical line पे होगा तो जो हमें observe हो रहा है वही answer होगा हमें जब इसका answer s observe हो रहा है तो s इसका answer होगा राइट और रॉंग जल्दी से पताईए chat box में क्या आपको एक concept clear हुआ के नहीं हुआ हाँ या ना का जवाब दीजे बेटा हाँ या ना का जवाब दीजे बेटा दुर्गा परशाद धत्ता जल्दी से बेटा बताईए बहुत बढ़िया क्लोग वाइज जिनका answer है वो गलत है क्लोग वाइज वाले गलत है विकाश यादव या ओके बेटा ओके डन कि अब जर्ण देखिए वाइज अगर मान लो अगर मान लो आपके पास दो काईलर सेंटर हो दो काईलर सेंटर कैसे हो सकते जैसे मालिजे चछ और एएसे हो सकते और यदि यहां पर दो कार सेंटर होते इदर में लिख दिया वाव इस्याच टू ओएच ऐसे लिख दिया हम जिर्ण देखने यहां पर कि मैंने ऐसे मनाया वहिए एक डार्क वाली लाइन मनाई में एक एधर मैंने कर दार्क वाली बनाई के और एक मैंसे मगां यहां पर मैंने का कि इदर है इधर ओए मालों लिए इधर है इधर ओए और इसको मुझे करना सबसे पहले दो काले सेंटर होंगे बेटा तो हम क्या कहेंगे वही कि आप फिसर पोजेक्शन में दो आप इस तरह से प्लस के साइन लगा देना फिर जड़ा देखिए अगर मानलों आपके पास यह हैं यह क्या है इधर की साइट से अगर आप देखते हैं तो इसको आप सबसे पहले दें देंगे और आपके पास नीचे है तो इधर लिख देंगे ठीक है अब बात इनकी है कि इन में आप कैसे देखते हो तो प्लीज समझने की कोशिश करना जब आप इन दोनों के बीच में मानली जैस बार कट्रिना कैप फड़ी हो गई तो कट्रिना कैप की लेट साइड में को अगर आपके पास दो काईल सेंटर है तो दो लाइन आपको ऐसे मिलेगी दो लाइन आपको ऐसे मिलेगी ठीक है फिर आप आगे तीसरे काई सेंटर पर जाओगे तो आपको ऐसे मिलेगी जैसे समझा देतों एक साथी में कि जैसे सी एच्चो है कि इस तरह से बाई कि यहां पर है एच हुआ कि इधर ओएच लिए आमने बेटा एच ओएच सबसे नीचे क्या होगा अब जड़ा यहां पर देखिए अगर मैं यहां पर लिखता हूं आलिया भट जब यहां पर खड़ी है हाईट्रोजन तो आप क्या कहोगे कि लेट साइट में कों लागाया अपने हाइडरोजन इधर राइट साइड में कौन हुआ बेटा जी ओएज ग्रूप तो इधर कौन गया ओएज ग्रूप अब प्ली समझने कोशिश करिएगा जैसे मान लीजे मैं स्कूल का प्रिंसिपल ठीक है और मेरे सामने प्रेयर की बहुत सारी लाइन लगी हुई है इधर कालू खड़ा है इधर पीलू खड़ा है और इधर पीछे कालू के पीछे एक और उसके दोस्त खड़े हुए इधर भी खड़े हुए तो मुझे प्लीज समझने कोई करिएगा जब मैं कालू को ध्यान से देख रहा हूंगा तो बेटा इसकी साइड में खड़े वाने लोग भी तो इसके प धोशिश करिएगा अगर मालो यहां पर आल्या भट कड़ी है मुझे अभी टू का तो पता नहीं लेकिन अगर वेट अगर बटाईच में होगा तो इधर राइट में होगा के नहीं होगा हाँ या या ना इस तो यहां पर आप क्या लिख हो गे एच और इस एच के पीछे कौन दिखरा है मुझे ओएच तो मैं यहाँ पर क्या लिखोंगा पीटा जी ओएच क्या आपको यह बात समझ में आई कि नहीं आई सब्सक्राइब यहां पर डैश है तो अगला वेज होगा फिर थर्ड आएगा ऐसे आज करेंगा देश होगा यह तो यह उडर चलता रहेगा तो आपने देखा कि बढ़ी नीचे वाले में कहां पर आया डैश पर आया तो भीटा जी नेक्स वाले पर जो डैश पर होगा वह न n 누差 पार हमारे पास कौन सा यह वाला तो नीचित वाल साएंट कि यह यह और पर देखा कि कि यहां पर वेज पे कौन है आपको होगी हाइड जान है तो आप यहां पर क्या करोंगे ही इस दिएगा इस देश धेश देश चाहिए आपके पास तीन के का इस हो च्यार को सेंट५र कितने भी का इसेंटर हो उख सकता नहीं है कि अगर बड़े-बड़े पर आपको या या भट को माल लेना है उसके आप से पहला काल देख लेना है ठीक है पिर आपको यह देखना कि कौन बैज यह पर पता लग जाए गाना आप वैसे अगर पहले पर मालो मैं जा गया चलता रहेगा और यदि पहले वाले पिडश आ गया तो कोई बात नहीं फिर भी फिडश वैज डश अल्टरनेट फोम में चलते रहेंगे विटा लगातार और यदि अल्टरनेट फोम में चलते रहे तो आप इनके स्ट्रक्चर बनाओगे और आर्स आसानी से निकाल लोगे जल्दी से चैट बोक्स में बताइए क्या आपका यह कॉंसेट्ट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ क्या आप टू कायल सेंटर वाले वेज़ डैस को फिशन में कर सकते हों कि नहीं कर सकते हां या ना बहुत सिंपल है यह बहुत सिंपल है भी बिल्कुल कर सकते हैं भी आप वार बढ़िया ठीक है डन यह बात क्लियर हो गई अब हम लोगो गो कि सर्थ इस ट्राइप कर कोश्चन आएगा तो हम कर लेंगे अब आहीं डरेंगे बहुत बढ़िया बिटा चाहिए मैं कहना हूँ कि दुनिया में कितने भी कायल सेंटर आया ये ट्रिक आ गई तो क्लियर हो गया ठीक है दर आगे बढ़ते हैं चलो अब हम बात करेंगे बिटा जी एलकीन की पॉर्मेशन करेंगे करेंगे वह अब ज़रा देखे समझने करेंगे कि ऑलकीन से कैसे आपके पास बनती हैं और कैसे को आपने यह रिएक्शन पड़ी होगी कि अगर थी एच डबल वोंड टी हम यहाँ पर अगर इसकी रेक्शन करता हूं है है तो आपको याद होना चाहिए बिटा कि एसके अंदर एक प्लास होगा और एक नेटीव होगा और सब्सक् joueने का मतलब है इनके ऊपर नेगिटिव चार्ट हो गा- मतलब यह न्यूक्लिस से प्यार करेगा तो इनको क्या कहते हैं बेसिकली यह कहते हैं इंको राते हो नियुक्त क्या कहें बैटा इनको हम देखंद कहें हैं लगयों कि एलेक्ट्रोफाइल क्यों tv बैइस बैटा यहां देखूआ इस अरफ टो मैं तो मैं यहांना पर हैस 있는 नेगितिव मैं गुटी पर जीन SIटी कूट का भरी हुई है उसको इलेक्ट्रों क्या हो शकता बिल्कुल नहीं है तो मैं चलो थे यह जो नुकलोहलिक है यह आपके पास इलेक्ट्रोफाइल के साथ रियक्शन करेगा इनकी शाधी करानी है जैसे यह से शाधी करने पहुचा तो कंडिशन दो थी कि भाई यह अगर इधर जाता है तो तू डिगरी कार्बोकर्टाइन उन दो यह और यहां जाता है तो वन डिगरी कार्बोकर्टाइन बनेगा तो यहां आपको क्या लिखना आ है तूडर दीकरी कार्बोकर्टाइन बना मुझे चैट बोक्स जल्ली से कि वन डिगरी कार्बोकाइन और टू डिगरी कार्बोकाइन में से कौन सा कार्बोकाइन ज्यादा स्टेबल होगा जल्ली से बताइए बिटा जी वन डिगरी कार्बोकाइन और टू डिगरी कार्बोकाइन में से कौन सा कार्बोकाइन ज्यादा स्टेबल होगा कि चैट वोक्स में बताइए भई आपको के साथ टू डिकरी हाइड्रोजन जो कार्बोकटायन है वह ज्यादा स्टेबल होगा यदि टू डिकरी कार्बोकटायन ज्यादा स्टेबल है तो इसका मतलब मेजर प्रोडक्ट है वह इसके कोडिंग ही बनेगा अब क्या हुआ कि ज तो यहां पर आप निडिव फाइल आएंगी है अब हमारे पास इस डियेक्षन वीढियंग में बचा है आप को वे सर एक्स नेगीटिव एक्स के उपर भी तो निगेटिव चार्ड जैनल इलेक्ट्रों डेंसिटी है तो जब एक्स नेगीटिव यहां पर लगेगा तो हमा बाद ध्यान पर रखनी है बिटा कि जो आपके पास more stable carbon होगा उसकी वज़े से बनने वाला प्रोड़क्ट ज्यादा आपके पास बनेगा यह मेजर प्रोड़क्ट होगा तो मैं आपर एक कार्बो कटाएं कि स्टेबिलिटी ओफ कार्बो कटाएं यह पॉइंट आपको ध्यान रखना है यह चीछ पुछे जाती है दूसरा यह पुछा जाएगा कि इस रियक्शन का नाम हम क्या दें यह रियक्शन किस निट कौन से टाइप की रियक्शन होंगी बिटा जल्दी से च सबस्क्राइब होंगी में यह यहां पर एड होते ही नजर आ रहे हैं कि इस एलकीन में हेट हुआ हए तो प्लाइब कि नहीं हो सकती रियक्शन सब्सेट्टिूशन तो नहीं हो सकती क्या होगी पिटा जी आपके पास शिर्व और सिर्फ एडिशन रियक्शन है लेकिन जो कर रहा है स्टार्ट कर रहा है वह स्टार्टिंग में किसने अटेक किया था इलेक्ट्रोफाइल ने इसलिए यह जो एक्जामपल होगा पिटा जी एलेक्ट्रोफिलिक अर्टक्रोफिलिक एडिशन एक्षब कही जायेगी विए प्लिज ये बाज तमौधने की कोिशिस करिएगा ठीक है टि थिक है इलेक्टो मिटीशन टब होता जब इस्तार टिंग डिक तक करने जाता कम्त cucumber्लियेod आपके पास एक बात और जान्दक नी है यदि इस reaction में कार्भोकटाइन बना है और कहीं किसी कार्भोकटाइन में rearrangement होने की चांसिद है तो आपको rearrangement भी करना है तो प्लीज second note point आप यह लिखेंगे इस reaction के लिए एक और note point लिखेंगे if possible if possible को विफ और पौषिब आर्रे यांघ्रेंज्मेंट कर ईडिया एंडियो के विल टेक प्लेस है है फिल टेक प्लेस यह वाओ ध्यान नहीं है कि अगर आपके पार्डी का पॉसिबिलिटी है तो आप करेंगे इस ही को ध्यान में लखते हुए भी ठाण जी आपको क्या काम करना है यहां पर मैं रिक्सन लिख रहा हम चीये और सी स्टू और स्टू मैं सब्सक्राइब पर बर्स खार्म कर रहा हूं किसके आसाथ करी मैंने उसके बाद आपने क्या काम करना ही कि में यहां पर कुछ प्रोड़ления कोना है कि कौन सा मेजर प्रोडक्ट होगा और नहीं होगा। यह पार्थ कहरा है कि समय को जरवेंट का क्या होगा जोरुत नहीं है। जोरुत नहीं है twitter की does इसको आपने माल जागी अलफा है दूसरा मेरे पास सी एच टू इधर मेरे पास सी एच टू और यह मेरे पास बीटा है अगला में लिए लिए सी एस ट्री सी एच हुआ हाँ हाए है इस त्री हैं अलफा बीटा गामा में हाइडराय do होगी बहुत बढ़िया उन्मोरिया बहुत बढ़िया है बढ़िया эфф opita加油 गहमा में से मेजर प्रोडक्ट बताइए कौन सा होगा एलफा बीटा गहमा में मेजर कौन सा होगा यह इस टाइप कोश्चन आई टी जैइमेंस में एक बार पूछा जा चुका है बहुत बढ़िया तब लोग इसका अंसर नहीं इस कि क्या आप लोगो को यह बात पता लग ग तक दोगे और जैसे आप हिड्राइट शिप्टिंग करो गे तो यहां से इढ़ चला जाएगा तो हमारे पास क्या भप तो यह बन गया तो यह बात क्लियर हो जाएगी कि आपके पास मेजर पूड़क्त वाले कार्वोकटाइन की वजह से बनेगा ज़दी यहां पर मेजर को देख रहे हैं चाहिए वो कमी बच्चे क्यों ना हो उनका एक कॉंसेट्ट बिल्कुल क्लियर हो गया राइट और रॉंग बहुत बढ़िया बेटा बहुत बढ़िया सब लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं कि आगे बढ़ते हैं एक हमारे पास बैंजीन रिंग है इधर हमारे पास थी एच है डबल बोनड जार में पास दो तो शीयस्ट्री ग्रूफ है आप इस बार रियक्षन करा रहे हो एच्छील के साथ तो जरा देखिए जब आप इसके साथ रियक्षन कराओगे तो यहाँ पर दो पॉजिशन है या तो एच इदर जाएगा कार्बोकेटान इदर बनेगा एक तरफ टू डिगरी कार्बोकेटा बनेगा यहाँ पर दो प्रोड़क्त बन सकते हैं कौन-कौन से बेंजीन रिंग आपने रखी सी एच इदर आपने कल्लू जोड़ा और इसको मैंने क्या माल लिया कि यह मेरे पास अलफा प्रोड़क्त है दूसरा कर आप ध्यां से देखोगे अब मैं आपको क्या कर रहा एलफा और बीटा में कोण सा मेजर प्रोड़क्त होगा चैट बोक्स में बताई को बहुत। तक्षाम मौर्या कि बाद बढ़िया कुछ बच्चे कह रहे हैं एलफा और कुछ बच्चे भी कह रहे हैं एलफा बीटा वाला कोई नहीं जल्दी से चैट वोक्स मताईए वह हां जैसे आप कार्बोकेटाइन चेक करोगे तो दो कार्बोकेटाइन मना कर देख लेना की कि सर इदर आपने बेंजीन दिंग मनाई अगर आप इदर सी एल जोड़ रहे हो इसका मतलब यह कार्बोकेटाइन मना होगा सी एच पोजिटिव इदर हमारे पास सी एच और सी एस तरी और दूसरा जबाब बिटा जी यहां पर सी एल जोड़ रहे होंगे तो आपने देखा जोनेंस मिलेगा प्लस आर एफेक्ट लगेगा लेकिन यहां पर बेंजीन दूर लगी हुई है तो यहां पर क्या लगाएगा यह माइनस आइफेक्ट तो प्लस आर कार्बोकेटाइन को जादा स्टेबल करता है इसलिए मेजर प्रोड़क्ट आपके पास यह होगा मेजर का कार्बोकेटाइन यह होगा तो प्रोड़क्ट बेटा जीसकी वज़े से बनेगा यानि अलफा मेजर प्रोड़क्ट जिन बच्चों का आंसर बीटा है वह गलत है शिव शर्मा और यह सिंजनी पॉल इसको ठीक करो बेटा ज्याने इंदर पाथ पाठक यह गलत बात है हुए और माइनस आईफेक्ट कर्बोकेटाइन को अनस्टेबल करता है यह बात हरनक ह Всकасти फिक है जबकि यहाँ पर यह कार्बोकेटाइन है इधर मिला अवटा है प्लस ह और सड़ेगा प्लस ह थोड़ा सा łelse मेजर प्रोड़क्ट एल्पड़क्ट आ Thousands बैफा होक बहुत कि यह चुकिक है अब हम बात करेंगी किसी वह अब की रिक्षन कर रहे हैं हम लोग और हमें क्या बनाना है उन कि रेेक्षन उ liksom यहां एक पॉइंट और एक पॉइंट एक कोशन और भाई यह जो रियक्शन थी ना यहां पर मैं एक छोटी सी पूछूँगा पिटा एक कोशन आपके बास कि रियक्शन और कि एलखी कि टुवर्ड कि एक स्ट्राइट वही चंद्रा तो जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाया आपको यहां पर मैं आपका चार एक तो है वहारे पास एक दूसरा हमारे पास फिर हमारे पास H more chron for फिर होगाह मारे पास हैच लड़ी से मुझे पेटाजी इनका increasing या decreasing order बताईए कि किसकी रियेक्टीविटी ज्याधा होगी एक इनकेश एक्रेख्षम करने में कि किसकी रियेक्टीविटी ज्यान हो गी पेटा किसकी रियक्टिविटी ज्यादा होगी कौन से एच एक्स ट्राइप आशिड की रियक्टिविटी ज्यादा होगी कोश्चन यहीं है कि चार आशिड दिये हों यह बेटा आपको कि बोलो बोलो जल्दी कि एच विल भी मोहां क्यों कि यह जद्व प्लस आयन देगा जितने जल्दी जल्दी वह बढ़िया जिन बच्चों का कि एच और आई के बीच में जो बॉंड है वो बॉंड लेंद उसकी बहुत बड़ी है बॉंड लेंद अगर बड़ी होगी तो जल्ली से टूट जाएगा जल्ली से एच प्लस बनेगा तो उसका जो करेक्ट ओडर होगा पिटा जी वह होगा कोई प्रॉब्लम नहीं सही बा प्राणों हCN के साथ दूसरा होगा मेरे पास CS3C एच टबल बॉंड इधर है इधर CS3 और इधर मैं लिखा कि CS3C एच डबल बॉंड सी इधर CS3 जो बच्चे यह जैए हो सकता है कि उनको लगे का कि सारे कोस्टनेंट जैसे हैं ठीक है और तो बच्चा आईटी एडवांस क अच्छा ग्यान मिली जाए तो पलीज एलकीन आपको आपको और सी बसाथ करेंगी यह हमारे पास अगर इस रियक्षन और रीट ऑन मं है और रेट और रट जनका रीट है ठीक है तो हमें बताना है कि इन में से किस कि रेट्ट सबसे जादा होगा और जल दीन का रेट सबसे कि रियर्जमेंट नहीं सिखा है आपने रियर्जमेंट बेटा सिखा देंगे किसी लेक्चर में अलकॉल वाले चेप्टर में रियर्जमेंट भी सिखा देंगे या जब मैं SN1 SN2 बताएंगे पढ़ाएंगे तब बता देंगे नहीं पता सर नहीं पता ओके एक बच्चे को अभी 40 मिनट क्लास लेते हुए नहीं है कहरा डूरेशन कितनी है जब तुम्हारे पेट में दर सुरू हो जाएगा उसके बाद तक भी चलेगी क्लास को बहुत बढ़िया प्लीज जड़ा देखिए कुछ बच्चों के आंसर आ रहे हैं कुछ बच्चों के आंसर गलत आ रहे हैं मैं बता देता हूं आप कैसे चेक करना है आपने देखा कि यह हमारे पास लड़के वाले गैंग है जो शाधी करने के लिए हैं और यह हमारे पास मैला विभाग जो सब में एक जैसी है इसलिए इनको तो नहीं कर सकते हैं आप देखोगे कि जिस एलकीन की रियक्टिवीटी ज्यादा होगी वही ज्यादा देख कर इक जल्दी से बना सबसे पहले क्या हुआ कि इसको ऐसे मान के चलोगे इसको आप से मान लो कि सी एस तरी इस पॉजिटिव चार्ज पी लोण पियर नेगिटिव चार्ज दोनों तरफ हाइड्रोजन दोनों तरफ हाइड्रोजन राइट और रोम आप को बिल्कुल ठीक सर और दूसरा मेरे पा आठेक करने आए क्योंकि पहले स्टेप में तो भीटाजी एक प्लस एक करेगा कि नहीं करेगा दूसरा क्या होगा हमारे पास सी इधर है इधर सी है लोन पर नेगिटिव चार्ज इधर कार्बोगटाएं कि इधर हमारे पास क्या होगा सी इस तरी और अगली बार हम कहेंगे प्लीज जरा ध्यान से समझेगा हमें क्या देखना है कि इस कार्बन पे इलेक्ट्रों डेंसिटी जितनी ज्यादा अतर तक होल्ड रहेगी इस वाले कार्बन पे इलेक्ट्रों डेंसिटी जितनी ज्यादा देर तक रहेगी उतना अच्छा ये न्युक्लोफाइल कहलाएगा और जितना अच्छा ये न्युक्लोफाइल होगा उतनी जल्दी एच प्लस के साथ अटेक करेगा राइट और रोम आपको ओगे बिल्कु जो चार्ज उदर रहेगा मान लोगी एक प्लसक्राश वापास आतार पड़ेगा अगर उंदर से ना मिली तो मैंने देखा कि जम्हें मैं मैं कंपेर करना हूं थो मैंने देखा यार कि वाइट इसकार को इस यह वाइपर को निशन से स्टेबल कर रहे थे और जब मैं इसका करने के लिए तो यहां पर यहां पर हमें जानते हैं कि भाई जर चे कार्बोकरण को इस्टेबल कहेंगे तो इन्हों घर में हम सभालनेंगे इनको लिए लड़ाई के लिए बोटर पर भेज़ दो जैसे कहते हैं आप अपने लड़के को घर हम समालनेंगे आप लड़ाई करने के लिए चले जाओ तो यह एक्चुली में यूपिलोफाइल रियक्शन करने जाएगा इलेक्ट्रोफाइल के साथ तब जाओ पाया करने जब घर में शांती होगी घर में शांती का मतलब है कि यह कार्बोकेटा इंस्टेबल होता है और ज्याद़ अटैक करने भी जल्दी जाता है एच प्लस से तो यहां पर अगर हमें सबसे ज्यादा रेट बताना होगा तो हम आरवन को कहेंगे कि आरवन सबसे ज्यादा रेक्टिव है या रवन स्टेबल भी होता और रेक्टिव भी सबसे ज्यादा है अब जड़ा देखो इदर जब मैं बात करूंगा इन दोनों की आर्टू और रथी की तो मुझे एक बात ध्यान लगनी है ट्रांस वाले स्टेवल ज्यादा होते हैं एस कंप जल्दी से चेट वोक्स में बताएं पटा क्या यह कौंसेट्स क्लियर ऊप्यूर्ड हुआ कि नहीं हुआ बोलो जो और पे ज्यादा धेर तक एलेक्टू नेंसिटी जी जादा देर तक रहेगी यह उतना अच्छा नुक्लो फाइल रहेगा और जितना अच्छा नुक्लो प्रेटिए तो नहीं जादा होगा इन दोनों वाले केस में देखा कि यार यह वाले हालत ओल्मोस सेम है ज्यान देखोगे इसकी हालत ओल्मोस दोनों साइड में सेम है इदर लेफ रेट में भी सेम है तो फिर हम सिमेट्री के बेसिस पर कहेंगे बिटा बहुत बढ़िया भाई बहुत बढ़िया ठीक है भाई चलिए आगे बढ़ते हैं यह कॉंसेट्ट क्लियर हो गया अब लेखेंगे भाई खरास इफेक्ट या इसको हम क्या कहते हैं मिटा जी जी कि अधिशन ओफ है एच बी आर कि अधिशन करेंगे इन पर्जंस ओफ है इंपर्जंस ओफ है का पर अपनी समझने कोशिच करिएगा बिटा क्या होगा यहां पर जड़ा देखिए जहां पर हमारे पास होगा कि मान लीजेगा आपके पास एक एलकीन है CS3, CH, double bond, CS2 आप reaction करोगे विटा जी, HBR के साथ, किसके साथ करोगे? HBR के साथ reaction कर रहे हो, और यहाँ पर दो तरीके से परोक्साइड लिखा हो सकता है या तो वो आपको कहें कि RCO, इसका whole twice दे दे, ठीक है बाई? या फिर वो लिख दे यहाँ पर परोक्साइड, अलग से क्या लिख दे, परोक्साइड लिख दे बिटा, ऐसे लिख दे बाई, अब आपको समझना है कि बाई, यहाँ पर addition of HBR होगा, लेकिन according to, नोट पॉइंट जान नगलेना है, नोट पॉइंट के लिखेंगे, according to, anti-marco-nicoff rule, anti-marco-nicoff rule follow करना है, तो मेरा question यह है कि यदि मेरे पास यह अलगीन है, और यहाँ पर मैंने दो कार्वन माने हुए है, अलब और बीटा, कौन-कौन से माने विटा जी, अलब और बीटा, जल्ली से बताईए, ब्रोमीन अलपा पर जाएगा या बीटा पर जाएगा, कहां पर जाना चाहिए, बहुत बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया, वाएलकी दी न्यूट्रोफским इसलिए है, क्योंकि अलकीन के पास पाइल्यक्ट्रोन देंसिटी है, और पाइल conjunto देंसिटी जिनके पास होती है, या नीड्यक्ट्रोन देंसिटी का मतलब है नियू नेगीटिव चार्ज, कि बहुत बढ़िया विटा करेक्ट आंसर आपके पास बीटा पर जाएगा कि नेक्स कोश्चन है आपके लिए ये मान लीजे आपके पास ये अलकीन दी हुई लिए या vibe कि अगर मैं एक कार्बन को ऐल्फा मालें नू दूसरे कार्बन को बीता माल लू तो कोश्चन ये हैं आप लोगों से कि скаж का पर जाएगा विटा पैले स geschक्री पैले सधे क्यात ऐख वाल यह वाला क्लोरीन कि दर जाएगा चैट बोक्स में बताई यह बढ़ा है कि एलफा बहुत सही बहुत सही कुछ बच्चे एलफा बहुत बढ़िया बेटा बहुत बढ़िया जरा देखें यहाँ पर हम लिखेंगे कि एलफा पर कलोरीन भीज दिया हमने बिल्कुल सही बात है नोट पॉइंट दिखेंगे बिटा हम लिखेंगे हम लिखेंगे हम लिखेंगे डू नोट अंडर्गो खराच इफेक्ट या पर ओक्साइड बहुत बढ़िया क्लियर है तो जल्ली ते पताएए बेटा क्या आप लोगों को यह रियक्शन क्लियर हुई कि नहीं हुई reaction with HX type of acid clear हुई कि नहीं हुई चलो अब बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे यहां पर question है यह question सेप्टेंबर महीने के तीन तारिख 2020 को आया हुआ question है इसने कहा कि the total number of monohalogenated organic product in the following including stereoisomer reaction is a हमें दे रखा है और a के बाद कुछा है कि जो product बनेंगे वह कितने product बनेंगे बहुत mind लगाने वाला question है ठीक है भाई simple है लेकिन थोड़ा सा mind भी लगाना पड़ेगा आपको जड़ा देखें जब आप यहां पर simplest एलकीन लिखोगे ना बेटा तो simplest एलकीन आप क्या करोगे भई कि simplest एलकीन जो optically active हो जो optically active भी हो तो जड़ा देखें है कि सीएच आपके पास एक काईलर सेंटर है माल लीजे मैं एक तरफ लिख दिया है कि दूसरी तरफ मैं कि सीएश्टरी सीएश्टू लिख सकता हूं एक तरफ मैंने हाइडोजन डाल दिया और एक तरफ मेरे पास सीएच डबल बोंड सीएश्टू यह डाल दिया इससे सिंपलेस्ट एलकीन तो नहीं हो सकती बाई जिसके अंदर optical activity हो जा कह सकते काईलर से ना है सबसे पहला काम किया कि आपने यहां पर स्ट्यों और अ偉क सथ एक्शटर सीपर करांँगे तो आप गया निकल तो भाई ज़रा देखो अगर मैं यहां पर लिखता हूँ है तो दोनों तरफ हो जाएंगे क्या हो जाएंगे बेटा मेरे पास दोनों साइट इथाइल गुरूप कि अब यह जो अब के पासि यह जरूरी नहीं और ऑप्टिकल अक्टिव होया नहीं सह आप ज़रा देखें जब आप यहां पर x2 लेंगे ऐस्टू का मतलब है हेलोजन को ले रहे तो आपको कि देखना है कि यहां पर किटने पी टाइप की हैड्रोजन है और हम रिख्लेजिश करने बाद आप प्रोड़क्त बना सकते हो अगर आप ज्ञां हो तो यह वाले अगर मैं इसको एट्सक्ता एट delicious सो भी हम भी कहेंगी और यदि मैं इसको टाइब का कहता हूं तो भिल्कुंद सी टाइब के सिर्फ डीयोड टॉट के हैं और इतने टाइप कि आपके पास हाइड्रोजन अब अद्धाटे जाए और नीक्टा गाते जाए तो हमने और यह पास क्या होगा पिटाजी सी एस तरी और एक पहले से था आप देखेंगे कि यह कार बना ऐसा जिसकी चारों वेलेंसी बिल्कुल डिफरेंट है तो इसको हम काइले सेंडर कर लेंगे हमारे पास अगर एक होगा तो इसका एक इनेशोमर भी होगा तो हम कहेंगे इसको आगया आपने क्या करें किया कि भाई बी टाइप वाल यह ने अटा आगए अब मेरे पुल घृमegen से अगर आप देखोगे तो यह एक अंसिमेंट्रीकल भाविट्व जीसके रहें तो यहां पर उननी की वज़े से इस स्यमेंट्रिकल वोलिक्यूल में टूटल स्टीरोइसोमर कितने बनेंगे आपोगी इसको कॉंट क्या जाएगा पूर आप आप लोगों को ये वाच समझ में आ रही होगी अब किसरी कंडिशन क्या है माल लिजए कि आप सी वाले टाइप वाले हटा देते हैं तो यहां पर क्या आएगा वहीं सी एच टू इधर मेरे पास सी ऊपर क्या हो जाएगा इधर आप देखोगी कि इस बार कोई कारवन जो है वह आपके पास अप्टिकल एक्टीव या कायल सेंटर नहीं बना जब कायल सेंटर नहीं बनेगा तो हम क्या करेंगे इसको राइट और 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 सेम तूसेम जब हम सी आपके अपके पार सब्सक्राइब करेंगे यहां पर आपने एक कायल सेंटर बनाया तो दोश्कों करेंगे पोर हो जाएंगे वान हो जाएगा वन हो जाएगा करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से बोलिए 8 8 very good very good तो इसका जो करेक्ट आंसर था जो आंसर आपके पास आएगा बेसिकली वो 8 होगा यह इंटीजा टाइप का कोश्टन एक बार फिर से सुनिएंगे मिटा यहां पर हमें सिंपलेस्ट अप्टिकल एक्टिव एलकीन बनानी है क्या होता है है क्या होता है हमेशा SP3 hybrid ना कि आपके पास SP2 hybrid तो मैं ने याँ पर एक कारवन लिया एक तरफ एक कारवन जोड़के देखा एक तरफ दो कारवन जोड़के यह इक तरफ मैंने hydrogen ढ़ना है तो यह स्टिंप्लेंश्ट अप्टिकल एक्टिव एलकीन होगी उसके बाद हमने हमने पास हमारे पास यह बनर है पर काया सेंटर बन रहा है अगर आपके पास और एक कायल मिलता मैं भी कारलेकर कुछ यहाँ कितुने उपिघ्व इसके कुछम माली चेए ठीक यहाँ पर कोई कशो हिसेंटर नहीं बना हुआ है तो हम यहाँ पर WN और यहाँ हम presentsने हुम तो हम कहने कि परich जिसाएटी जेही में 2020 में बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे अब यह जो कौशन मैं आपके सामने लिख रहा हूं बिटा जी यह कोशन आई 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 टी एडवांस का कोशन है कि यह पता नहीं आगले वाले पेज पर लिखा होगा या नहीं लिखा होगा प्लीज समझ ने कुशिच करिएगा इस को आप बहुत आसानी से कर सकते हो इसने क्या कहा है कि आपके पास डाफिसर प्रोजेक्शन डी अरी त्रोट इस शौन या आपको वाली क्यूल है मैंने जो आपको सिखाया है जो आपको मैंने वैजी डैस को फिसर प्रोजेक्शन में करना सिखाया है उससे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा लेकिन प्लीज आप लोगों को थोड़ा सा माइंड लगाना पड़ेगा मेरे साथ साथ ठीक है जड़ा देखिए पहला काम क्या है क कि आपको चेक करने के लिए कि जो PQRS है उनसे इसका क्या रिलेशन होगा तो सबसे पहला काम होगा कि आप आरस क्वीरेशन निकाल लिजी जब आप इसका कॉन्फिद्धन निकालोगे तो वन और टू ऐसे चलोगे एंटी कोलोग मैं आपने देखा कि लिश होगा है सूरी है हो तो क्या होगा नहीं होगा देखा कि अगर हो लुद अब बात करते हैं नीचे वालों के फिर उसके बाद यहां पर कार्मन उपर कार्मन लेकिन कार्मन के साथ दो कार्मन एक अक्सिजन है इधर कार्मन के साथ एक अक्सिजन बाकि आइड्रोजन है तो सेगिंड प्राइडिटी उपर वाले ग्रूप को दे देते हैं यहां पर भी ऑब्जर्व क्या हो रहा है यहां और मुझे क्लोक वाई भी होगा लेकि फ्राइटी गुप आप कर होगा अकर होगा यह अंशर क्या होगा आट्थ यह यह विट ले कि ठीक है और यह बहुली का कॉंसेट्ट है और आगे देखो अपने कुछ करिएगा जब आपके बाद अन्सिमेट्रिकल मोलीकूल होंगी आपने देखा जी ऑन्सिमेट्रिकल मोलीकूल है कि आई एडिवांस के कोशन कराने कोशी कर रहा हूं और आपको समझना आई है अन्सेमेंट्रिकल मोलिक्यूल है कि मेरे कुछ नौट पॉइंट समझना विटा कि अगर हमारे पास कि एवरी कोन्फिगूरेशन होता है एवरी कोन्फिगूरेशन होता है तब हमारे पास वह इनेंशोमर कहलाएंगे क्या होंगे इनेंशोमर कहलाएंगे जैसे माल लीजिएगा माल लोगे आपके पास एक कमपाॉट है जिसके अंदर एक कायल सेंटर है और एक कमपाॉट के अंदर आर है तो दूसरे के अंदर क्या वोगा इनेंशोमर कहलाएंगे प्लीज समझेगा क्या कहलाएगा इनेंशोमर कहलाएगा यदि कभी भी R आपके पास R रहे या S आपके पास S रहे तब आप इनको आइडेंटिकल कहेंगे क्या कहेंगे identical यानि एक ही जैसे हैं सर क्या कहेंगे identical या फिर इनको homo मर भी कहते हैं क्या कहते हैं बेटा जी homo मर होमो मर का मतलब होता है homo का मतलब एक जैसे और मर का मतलब मृत्यू नहीं है एक जैसे बहुत बढ़िया भाई और चोटू कैसे देख गधे ऑक्सीजन और कार्बन में ज्यादा इटोमिक नंबर किसका है ऑक्सीजन का तो ज्यादा नंबर हम बन को देंगे ना हाँ या ना अब जरा देखो जब हम नीचे वाले कार्बन उपर वाले कार्बने कंपेर करेंगे तो हमने देखा कि यह कार्ब सेम है फिर हम यह देखते हैं कि उपर जो है और नीचे वाला कारबन जो है वह सी ओ एक बार उक्षिन के साथ जुड़ा हुआ है तो जो कारबन ज्यादा एक नमबर वाले अटम के साथ ज्यादा बार जुड़ेगा तो उसको प्राइटी पहले दी जाती है इसका बॉंड ज्य का और आर आया और यह दिज्वाल ऊप घ्राइश तो क्या कहलाएंगे इनटियो मर्ण क्या कहला इंटियो मर्ण प्लीज समझिये जो मैं कह रहा उं लेकिन जैसे ही और को ऑख़ोगे और आपने क्या काम है कि इन दोनों में से एक सेम रखा और बागी को चेंज कर दिया तो मैंने क्या काम पर रखियो कि आर को तो ऐस कर दिया लेगिन आज को यह रखा जब कभी बी ऐसा कोई compound हो जिसके अंदर 2 या 2 से ज़्यादा कायरे सेंटर तो और कहीं पर एक भी सेम रह जाएं क्या वह आपके पास डाया इस्टीडियोमर कहलाएंगे जल्दी से बताएए क्या यह समझ में आया कि नहीं आया ऐसे आप तीन का यह सेंटर वालों का भी कर सकते हो चार का भी कर सकते उसे कोई फरक नहीं पड़ेगा बस मुझे यह बता अब जरह देखो बेटा अब जरह देखो अगर यह समझ में आ गया हूँ तो प्लीज एक पॉइंट आउन बताना मुझे तीन कायरेस एंटर आर आर एस मैंने सको चेंज किया एस एस आर में बताओ यह दोनों कंपाउंड आपस में क्या होंगे पढ़ें बेटा सब लोग पढ़ सकते हैं जो जिसका मन करें कुछी भी बैस का बच्चा पढ़ सकता है इस और गैनिक केमिस्ट्री ओल स्टेम फॉर ओफ यू कि बहुत बढ़िया आंसर बताइए आंसर आर आर एस को ऐसे सार कर दिया आंसर बताइए बेटा हाँ देखो आर को एस किया आर को एस किया एस को आर कर दिया तो यह हो गया इनेंचोमर बिल्कु सही जवाब इनेंशोंमर बहुत बड़िया अब आर एस आर को आपने एस एस आर कर दिया attitude यह ये आर चेंज हुआ हैस में ये इस रहा ये और अर रहा मैंने और पाउण eine काहला सेंटर सेंटर रह जाए कि और प्रकूर जी या यां 0 अगा करानेंगे दाइस्टी यो आई आई अगे ज़रा देखिए अगे जरा देखिये वद बड़ते लोने आगे अगर माल्लो मेरे पास S. R. S. है और मैं आपर कहता हूं सार यह क्या होंगे यह यह श्यक्षा बढ़िया वाद ब़गा बढ़िया अ गॉद्ध बढ़िया भाद बढ़िया यह यह वाला भता Pengul ये दाय स्टूर मारी क्योंकि कैसे से श्षा पोईप्स की आसर quello सिटो है आधे अलध कर दिया और किसी कर दिया और यह सारे पूर चैन्ज वो गएme सारे कैसारे के लोगे ना अडेंटिकल नहीं जो लोगे पोईया इस आर्ड कrike एंवेर्ड हो गई तो आपके पास ही हो जाएगा इने शोमार क्या हो जाएगा इने शोमार वेरी गुड बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सब कॉलम बन में दिये गए हैं और कॉलम टू में इनके तीन अलग-अलग मैस दा फोलोविंग दिये गए हैं बताना है कि कौन सा तो आदे बच्चों को तो फिसर प्रोजेक्शन में कनवर्ट करना ही नहीं आता प्रो लेवल के गदे होते हैं अब जड़ा देखें कैसे करना है अगर मालों में पी का पी को बनाना चाहता हूं तो क्या सिखाया मैंने आज बेटा मैंने तिखाया कि बेटा अगर ये ग्रूप आपके पास ये वाले ग्रूप आपके पास अपोजिट साइड में होते हैं तो ये दोनों के दोनों भी अपोजिट साइड में हुए और मैंन ने देखा कि जब आलिया भट इसके बीच में खड़ी थी इस बार यहां पर देखिए आलिया भट पर उपर कौन नज़रा रहा है आप कोगे सर चो कौन नज़रा रहा है सी एच चो और लास्ट में कौन होगा इधर हमने लिख दिया सी एस टू ओ एच राइट और रॉम आप सब्सक्राइबट के लेट साइड में कौन है आप बताइए आप कोगे सर एच है एच तो आप एच को इधर लिखोगे ओएच को इधर लिखोगे की नहीं लिखोगे हाँ या ना अब जड़ा देखो जब कभी भी आपके पास टर्मिनल ग्रूप जैसे यह और यह आपोजि डैस वाले जल्दी सब्सक्राइबट गोज़ए लिखोगे पहला काम क्या है पुछ लूसर निकालना और जैसे यह आप निकाल ओघेफैसिमान के पावर दे रखी हम ने इसको को वन कहेंगे इसको टू कहेंगे यह क्या अपदर हो रहा है एस पूरे ग्रूप को कहेंगे यहां पर अपदर क्या होगा आपको होरिजोंटल लाइन पर इसका भी क्या होगा आप देखिए यह जो यह जल्दी से बताइए पी किसके साथ मैच खाता है पी किसके साथ मैच खाता है जब आर आर उधर भी आर था इधर भी आर रहा है अरे आर नहीं बताओगे क्या अधर आइडेंटिकल के साथ तू के साथ वेरी कुड आर का क्या हो जाएगा पी का क्या हो जाएगा टू कॉप कॉम्पिटीशन से बाहर हुआ एक और आप्शन खताम अब जड़ा देखिए जब मैं इसका और इसका कनवर्ट करूंगा तो और जैसे आपके पास यह दोनों दिख रहे हैं यह भी आपके पास सेम टू सेम ही होंगे है तो आपको एक बात ध्यान दगनी है कि जब आप इस वाले कंपाउंड को क्यों को बनाओंगे ना तो आपको फिसर प्रोजेक्शन में दो लाइन ऐसे बनानी है मान लीजे इस बा हैं और सत्व लेट साइड में आपको प्रोजें क्या है और संपिर उसमा लोगे से कुvine से कोशिश करना इस बार यह जो वाले हैं यह जो डईन के नीचे की तरफ ही है जई तो दोनों की तरफ हम हैं में दोनों ऑनेंगे On की तरफ यह जैसे मानें Dwira ग्यूंग इसमा नहीं डिखते चले जाएंगे यहां पर भी क्या होगा कि जैसे आपने इस बाटी वाले को राइट में लिखा और नीचे की साइड यह है तो इस बार रहेंगे सार उसके दोस्त वाले एक ही साइड में गर रूए तो यहां पर आपको नज़र आ रहा होगा कि सर यह एक ही साइड में पिछले वाले समझेगा एच इस डार्क लाइन में होगा कि नहीं होगा यानि एच अगर राइट में लिखा है तो उसके पीछे जस्त कौन होगा ओएच तो इस बार यहां पर क्या हुआ पिटा जी ओएच हुआ कि नही पर और हो रहा है एक लोग वाई आंसर क्या होगा एंटी क्लोग वाई यानि एस लिखेंगे चैनल लिखेंगे शेंट नीचे की तरफ देखोंगे नीचे की तरफ तुम सॉल करोगे तो इसका आर आएगा तो देखो बिटा यहां पर क्या देखा हमने कि वहीं यह तो मेरे पास आर आर थे इस बार मैंने क्या काम किया सर एक बदल दिया एक सेम रखा एक बदल दिया एक सेम रखा तो जल्दी से बताओ बेटा जी यह कौन हुआ क्यों क्या हुआ कि उसका संबंद क्यों से क्या हुआ क्यूं क्या होगा पेटा जी उसके लिए एक सेम बाकी अलग-अलग बहुत बढ़िया पेटा बहुत बढ़िया correct answer है आपको होगे सर एक सेम रहे गया तो यह जाएकंगे और चेक करना चालते हो ना इसका भी तो आपको तरीका मैंने सिखा दिया है आप लोग असानी से कर लोगे अधिक है तो जल्ली से बताएब यह कॉंसेट किस-किस बच्चों का क्रिस्टल क्लियर हो गया कि इस बोलो गई किस-किस का क्रिस्टल क्लियर हुआ गया वैसे तो आगे भी बना सकते हो और निकाल कर सकते हो पर मुझे हिंट में लगया कि पी का टूथा क्यों का वंथा क्यों और कहीं तो है नहीं कि भी पहले से जाच चुका है तो आंसर सी हो जाएगा ना तो आंसर मिलिया मुझे इसलिए मैं थोड़ा टाइन कम लूँगा यहां पर है बहुत बढ़िया है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चमका अब हम बात करेंगे एलकाइल हलाइड की प्रिपरेशन फ्रों एलकोहल एलकाइल हलाइड की प्रिपरेशन फ्रों एल होंगे कि वाई CH3 CH2 OH ठीक है और आपके पास CH3 CH2 OH और इदर CH3 CH2 OH जल्दी से बताइए बेटा इसको हम साधर्न भासा में क्या कहते हैं लब यूटू बेटा गुजरात वालोग बास यह साधर्न भासा में को हम क्या कहते हैं यह एलकॉल नहीं बेटा यह कल्यूक का अमरित है ठीक है और इस अमरित की रियक्षन जब कभी भी हम तीन अलग अलग रियेजन्ट से कराते हैं जैसे अगर मैं मालीजे PCL5 से या PBR5 से वकरता हूं बेटा तो इनका काम होता है OH को रिक्लेस करके क्या बनाना CL लगा देना तो यहां पर हम क्या करेंगे वही ओए छट जाएगा CL लग जाएगा बनेगा हमारे पास क्या CS3 CS2 और यह तो अगर PCL5 लेंगे तो CL लगेगा और PBR5 लेंगे तो BR लग जाएगा इथेनोल वालो कैमेस्टी से बहार निकलो इधर देखो और बाय प्रक्ट जो बनेगा वो बनेगा पी ओसी एल थ्री और यदि मैं यहां पर यहां मैं PCL3 लेता हूं या फिर मैं PBR3 लेता हूं या फिर मैं PI3 लेता हूं इसका भी काम सेम टू सेम यहीं होगा कि आप यहां से ओएच अटाओगे इस अमरित का कल्यान कर दोगे तो यहां पर आप हैलोजन लगा दोगे तो मानलों मैंने PCL3 लिया तो मैंने ओएच को चेंज करूंगा यह कन्वर्ट हो जाएगा CS3 CS2 और बेटा जी हमारे पास CL में राइट किसमें हो गया CL प्लस यहां पर मेरे पास आएगा S3 PO3 बाइप्रोडक्ट होगा और साथ में HCLV होगा ठीक है इस तरीके से आपको बनाने हैं इसके आप 3 कर दोगे इसके 3 कर दोगे बैलेंसिंग करते रहना अब हम बात करेंगे बैटा यहां पर यहां पर अगर मै एस तो लेता हूं इसको कहते हैं फायोनिल क्लोराइट इसका भी काम सेंटू सेम यहीं है और आपका सी यह लगा देना यहां पर लगेगा हमारे पास सीच्टी सीच्टू और सीयल साथ में बाइप्रोडक्ट बनेंगे एस तो टू गैस और बेटा जी है अब मेरा क्वेशन यह है कि अगर आपको यह तीन रियक्षन दे रखी हो 123 आपको यह बताना है बिटा कि इन तीनों रियक्षन में एक रियक्षन का नाम है डार्जन रियक्षन एक रियक्षन का नाम है बिटा जी जल्दी दूंइंअ मैं डार्जं डीक्षन आपको बताना है कि बताओ भई कोन कौन सी ओ रिकषन अगर्ली और ह्पाइँगे थ्री ओ हुआ है यहला है एक न स्टिकी को डार्जं डीक्षन कौन सी ओगी पेटा लोग जिम्बी करी लेते हैं बेटा बस आप लोगों की दुआ है हाँ बैरी गोड बैरी गोड बैरी गोड यह जो रियक्षन है थार्ड वाली इसको बेसिकली हम डार्जन रियक्षन कहते हैं और दूसरी चीज क्या है जा रियक्षन हमारे पास हो गई प्लस हमें यह बात और पता है कि जब यह पर बन रहा होगा ना तो इसके साहसा दो गैस बनी आप लोग जानते हैं कि यह स्वेज में होगी और लृक्वीड यह सुजिड फेल्स में होंगी तो गैस क्या काम होता है बनेगा सिर्व और सिर्भी एफ प्रोड़क्ट बचा रहे कि नहीं रहेगा इसीलिए फिर ऑसे baru प्रोड़स में भर चैनल होगा और यह यहां पर फोराब्स मर्कायम कई बना तो हम कहेंगे तिस आब method for the preparation for the preparation of Rx from Amrit Department Amrit Department Amrit Department कौन होता है बाई अलकोल के परिवार वाले और भी तो अलकोल हो सकते हैं ना है अमरित दिपार्टमेंट जल्दी से बता है रिक्षन में डारदन प्रियुकिया गया था विटा सभी में इसके बारे में बात करी गई है कि यह सी क्या होगा यह डियक्षन आइटी का पीवाई क्यों है बेटा आएटी में आया वह कोश्चन है यह लिखना भूल गए होंगे हमारे पी ऑपरेटर लेकिन यह कोश्चन है इसने कहा कि यह हमारे पास रियक्टेंट पहले स्टैप में आप एमने भी और यहां पर सी डबल बॉन ओएच ऐसे माल लिया ठीक है स्टैप नंबर वन कि अगर हम बात करें पहले स्टैप में आपने क्या काम किया भई सोडियम बोरो हाइड्राइड लिया आप लोगों पता है कि सोडियम बोरो हाइड्राइड जो है वह एल्डियाइड कीटोन को अ कर देता है तो यह जो आपके पास अल्कॉल होगा इसको किसको कर देगा लगा एक और लग जाएगा दूसरे स्टैप में हमने क्या लिया अधर बताई जैसे मैं यहाँ पर लूँगा तो मेरा दूसरा काम क्या होगा आप को गए सर आप इस और रिप्लेश कर दो और यहां पर कोई बात नहीं लगा देते हैं तो मैंने क्या काम किया च्टू डबल बोर्ड च्ट और यहां पर आ जाएगा च्टू और इधर इसकी रिएक्शन हमने किसके साथ कराई कि इसकी रिएक्शन हमने किसके साथ कराई इसके साथ सोरी बैंजीन के साथ in पर्जैंस और अ एन्हाइडरस यहां से लेकर यहां सकी रिएक्शन को आप लकाएलेशन और आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर सियन निकलता है तो हमारे पास स्टेबल कार्बोकटाइन बन जाएगा तो जैसे बेटा मैं यहाँ पर बेंजीन लूँगा प्लीज समझेगा बेंजीन आई हमने यहाँ पर क्या लिया एन हाइड्रस यहाँ पर एक कार्बोकटाइन मनेगा सीएज तू डबल बोंड सीएज सिंगल बोंड सीएज तू पोजिटिव अब आपको पताए कि बैंजीन रिंग के अंदर पाई लेक्ट्रोन डेंसिटी है मैंने आपको यह बात सिखाई हुई है वहाँ पर नेगिटिव चार्ट डेंस यह हो जाएगा और नुकलोफाइल की क्या होती है और चार्टी करवाजेते हैं और जैसे हम इसकी साधी करवाएंगे तो हमारे पास क्या प्रोड़क्त बनेगा बेंजीन रिंग उपर हम क्या लगाएंगे च्छ टू और हमारे पास च्छ डबल बोंड च्छ तू यह होगा तो डी बियार क्या है एक होगा डी पॉजिटिव और एक होगा ब्यार माइनस आप लोगों को पता है कि सर इस वाले रियक्टेंट में पाइलेक्ट्रों डेंसिटी है अच्छा न्यूकलोफाइल है तो न्यूकलोफाइल किसके साथ साधी करेगा आपको होगे सर वह चाइब प्रोफाइल के साथ साधी करेगा तो जड़ा देखिए अगर यह आपके पास कारबन यह डिटीरियंग इदर जाता है तो कार्बोगताइन तो बीच में तो पहला काम तो यह होगा पहला काम तो यह होगा कि आपने यहां पर सी एच तू फिर आपने सी एच पॉज यह मैं चैट बोक्स में क्या यहां पर सोते हैं कि हां वरी गुल्ड यहांपर हाइडराइड शिप्टिन्ग मोगी और जब यह हाइड्राइट शिप्टिंग होगी तो इधर चला जाएगा तो यह क्योंकि यह तो डिगरी कार्बोकटाइन है नो डाउट स्टेबल है लेकिन यहां पर यह पहले से अब क्या बन गया है यह बन चुका है हमारे पास एक इलेक्ट्रोफाइल बियार माइनस आएगा बियार मा घानेंगा ज़्ली से बोलो यार आपको कि सर ऑप्शन नंबर ए क्या बनेगा ऑप्शन नंबर एट तो कर्यक्ट आंसर आपके बास क्या होगा ऑप्शन नंबर एक पोर अल्लु अरजूं जल्दी से बताइए बिटा चैट बोक्स में किन-किन लोगों को ये कोर्शन बिल्कुल क्लियर हो गया एक-एक रियक्शन क्लियर हो गई है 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 । है शीक्वेंश रियक्शन में आता कि क्या बनेगा देखो हमने सब्सक्राइब अबधेगा चैन प्लीस से पढ़ाना समझ में प्लीज को एक बार अच्छे से पढ़ना देखना प्रेक्टीस करना समझ में आ जाएगा बहुत बढ़ी है विटाउटा कर्यक्ट आंसर है सभी का आगे बढ़ते हैं गुरूउप प्रोसेस गूरूप प्रोसेस क्या होती है मैं आपको बता दो रहे हैं जरा देखते हैं जरादेक प्लीज क्या हो मान लीजे आपके पास CS3, CS2, OH यह आपके पास alcohol है क्या है यह alcohol है जल्दी से वोटो केटा साधरन भासा में क्या कहते है इसको गोलो गोलो क्या कहते है वह इसको alcohol को अमरित कहेंगे हो इसकी reaction जब कभी भी हम कराएंगे बिटा किसके साथ HCl के साथ या कह सकते हैं यह ऐसे भी reaction लिख्यों सकते हैं यह HCl इन पर्जेंस ओफ एन हाइड्रस जड़न सी एल्टू इन पर्जेंस ओफ जड़न सी एल्टू बहुत बढ़ी आमरित लिखते हैं तो जड़न सी एल्टू बेटा जब इसके साथ reaction करेगा तो आपको पता होगा कि यह OH जो है चेंग हो जाएगा किसमें ती एस त्री ती एस टू सी एस टू सी एल्टू और प्लस और प्लस वोटर वोटर को एट्रोप करनेगा जड़न सी एल्टू मेरा आपसे कोश्चन है बेटा अगर मैं यहां पर टू डिग्री लेता हूं ती एस सी एस त्री और ओएच प्लस एच सी एल्टू यहां पर मैंने क्या लिया एन हाइड्रस जड़न सी एल्टू यहां पर हमारे पास क्या हुआ प्लस प्लस वोटर को इधर ज़रा देखिए अगर मैं 3D लेता हूं सी इस त्री इस त्री और ओएच प्लस एच सी एल्टू तो यहां पर मैं लिख रहा हूं एन हाइड्रस जड़न सी एल्टू इधर हमारे पास क्या होगा सी एस त्री और वाइस प्लस के एच्टू जड़ा देखो वाग मैं आपके एक चीज सम्णान मैं पताओंगा भी देखो यहां पर मैं लिख देता हूं हाई टैंपरेचर क्या होगा रिक्वाइर हाई टैंपरेचर यानि इस रियक्षन को हम क्या कहेंगे ग्रूप प्रोसेस कहेंगे अब लुकास टेस्ट कब होता है तोड़ा समझने कोशिच करिएगा अगर पान लो म मैं इनकी रियक्षन रूम टैंपरेचर पर कराता हूं क्या करा रहा हूं मैं रूम टैंपरेचर पर अट रूम टैंपरेचर कि आप लैब में गए तो रूम टैंपरेचर आपने मिंटेन किया 25-30 डिग्री से और आप महां पर रियक्षन कराना स्टार्ट कर देते हैं तो य यहाँ पर मेरे पाउस बनेगा और यहाँ पर मेरे पास यह होगा, तो मुझे यह बसाई है कि कि किसी भी रियक्षन के अंदर इंटर्मीडियेट जतना जादे स्टेबल होता है पूर यह उतनी फाच पड़ती है तो अगर मैं रियक्टिविटी की बात पुरूत तो सबसे तेज होगी तो कहने का मतलब यह हुआ कहने का मतलब यह हुआ कि जब मैं रूम टेंप्रेटर करने चला गया तो सिस्त्री सी सूस्टी सी एस थ्री प्लस यहां पर मैंने एंद क्लूब हुआ और यहां पर मैं ले रहा हूँ हो जब नहीं तो पलीज समझने कुछ नहीं करिएगा यह एमकोहल मुझे पानी के इनदर गुलता है कि नई कि नहीं या ना का जबाब दीजिए क्या एलकोहल पाणी के अंदर घुल सकता है कि नहीं रखता और गुल सकता है तो reason क्या होगा जल्दी में बैटा चैट बोक्स में पेटा यह आई टी जे मेंस और आई टी एडवांस के लिए जो बच्चे प्रिपेर कर रहे हैं या जो नेक्स ये लिए और गयनिक को पहले ही कवर करना चाहते हैं यह वो बच्चे सब देख सकते हैं इस लेक्चर को ठीके बई कौकी है इंटर्मयोक हाइं करसकता है क्या मुझे यह बताईए अगर मेरे पास यह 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 लाइड ऑदे को वेरी गुट वेरी गुट क्या हिल फाम के अंदर गुल सकता है क्या ना अवी हई अरे बोलो यार कॉछुछ आप कर युए नहीं ख्रक्षक नहीं कर सकता दूसरा ये प्लिण पाउंड को पानी में घुलेगा नहीं तो आप क्या होगा क्या होगाक वेटा एक्छली में यह आपके पास साफ साफ नजर आएगे यानि टर्मिडीटी नजर आएगी धूलसी नजर पाणिक अंदर इसी लिए अगर टर्मीडिटी बहुत जल्दी आती है इमेजीयेटली आती है कि में यह जटी आती है तो हम क्या कहेंगे वह एलकॉल 3डिगरी था क्या था 3डिगरी अब जड़ा देखो अब जड़ा देखो अगर मैं लेता हूं तो CH CST3 2 degree alcohol लिया अमरित डिपार्टमेंट का एक पागल लिया यहांपर हम HCL लेंगे यहां पर n Hydras आपके पास ZNCL 2 लेंगे फिर क्या होगा औह हटेगा तो क्या बनेगा आपके पास 2 degree alcohol हलेट बनेगा बोलो यार और water भी क्या water के अंदर ये गुल जाएगा बोलो तो क्या वाटर के अंदर यह गुलेगा आपको गए नहीं सर लिए इस रियक्षन को होने में थोड़ा टाइम लग सकता है पहली वाल रिक्षन में थ्री डिग्री कार्बोकाइन बनाता है यहां पर टू डिग्री तो मतलब तर्बिडीटी आएगी तर्बिडीटी जो आएग उसमें हम क्या कहेंगे वह दो तीन मिनट के बाद आएगी कितने मिनट के बाद 2-3 मिनट तो हम कहेंगे टर्बिडीटी टर्बिडीटी एपियर एपियर इन या फोसे आप संस्थरी मिनार्ट प्लीज समझेगा क्या आपको यह बास समझ में आए इक्या बोलो भई बहुत यहां पर जो टर्विडिटी एक दम आ जाएगी इमिजियेटली पुरी फास्ट अब जड़ा देखो मार लोगर मेरे पास अम्रित है इस बार अम्रित का कोई साला जीजा नहीं है प्योर अम्रित है और मैं इसकी रियक्शन और तो अब तो आपने जिल्य भी नहीं बनेगा और यहिए नहीं बनेगा तो अलकायल वह पनेगा नहीं पानी बनेगा नहीं तो तो क्या तर्विदिटी आएगी इस बार आपको यह सर्व टर्विदिटी नहीं आएगी तो हम कहेंगे नो टर्विदिटी नो टर्विदिटी आई होप आप लोग वे बातसमाज में जा गई होगी ऐसे अल्कोहål जो एंधर के साथ reaction करने पर N Hydra जेनन दू के साथ reaction करने पर टर्बिल्टी नहीं देते उनको सिंधे और जो हाइड्रेस्ट जैडेंसी एल्ट और यह कॉंसेंटर एफ्यल का जो मिक्षर होता है इसको लुकास रियेजेंट भी कहते हैं ठीक है इस टेस्ट अंग्रेजी में लिख देते हैं थोड़ा सा इस्टाइल में देखिए इस टेस्ट इस जोन एज लुकामाणू टेस्ट लुकास एटाश टेस्ट और और हम यहाँ वर द्यान Σनाकी के बार पूछा जाता है कि लुकास रियेजंट पहचान ही चार अक्षन देगा क्या होगा है एच्छी एल प्लस एन हाइड्रस जैड़न सी टू इसको हम लुकास रियेजंट भी कहते हैं और यदि इस रियेक्षन के लिए एलकॉहल की रियक्टिवीटी का ओर पूछा जाए तो फिर सिरी डिग्री मौरी एक्तिव होगा फिर फिर बन डिग्री जल्दी से पटाइए क्या लुकास रियेजंट आप लो लोगों को क्लिया रुआ क्या ब्रेक भी मिलेगा चे बजे बिलेग आज की गैरेंटी दे रहा हूं कि जब एलकायल हेलाटी स्टार्ट किया आया तो तक नहीं रुखेंगे एडवान्स के पीवाइक वो कुछ धड़ाम धड़ाम उड़ाएंगे ठीक है बहुत बढ़िया भाई तर्मिटी का मतलब पूछ रहा है श्रीव सर्मारे भाई सुनो पाणी लेना पानी कांश के गिलास में और देखना एपिर ने बिल्कुल ट्रांस्परेंट नजर आएगा और और इंडल वाला गिलास लेना सस्ते वाला नहीं पिल्कुल बढ़िया वाला गिलास उसमें पानी पानी लेने के बात में क्या करोगे तुम थोड़ा सा अम्रित मिलाना अम भीत मिलायोगे सब्तों त्यूजान से जान से नहीं से को तो अब तुम्हें क्या नजर आ रहा रहाए गा पानी के गिलास में थोड़ा सा आप रेत लेना रेत या पाउडर लेने टेलकम पाउडर नाइसील पाउडर ठीक है उसको डालना उसको डाल के ऐसे हिलाना शेक करना तो आपको दिखेगा कि कुछ चीजें जो है जो पार्टिकल जो है उसके अंदर पूरी दर से गुल नहीं वह पार्टिकल अलग-अलग थोड़े सी दूंद पैदा कर रहे हैं दूंद दूंद समझते हो ना सर्द्यों में जो आती है कोहरा वैसाट कुछ अपेरेंस हो रहा है कंदा गंदा उसको कहते हैं और अगर अभी भी समद में नहीं आया तो गदे सुन तू नहर पे जा किसी अब जाये पर जाया किसी नदी के पास जा बरसात में नदीगे पादी का जो कलर होता ना मिट्टी वाला टर्बिडिटी होती है वो उसको टर्बिडिटी कहते हैं आई होप क्लियर हो गया होगा ठीक है चलो अब देखते हैं भाई आगे कोश्टन 2013 के मेंस में आया था जब और रियक्त फास्टेस्ट ओ माई गॉड़ एंड वाइजा मेकैनिजम उसका मेकैनिजम भी बताना है उसका मेकैनिजम भी बताना है जल्दी बोलो वहीं इन में से आंसर का जवाब चाहिए मेरे को मैं आप कुछ समझाओंगा नहीं इस पॉस्चन में आई टी दोजार तेरा का कुश्चन नहीं है आंसर बताओ एफोर अपल बपल पल सीफोर चपल डीपोर अपल कोई एक तो होगा ही ना कि एक पॉर अपल भी पॉर बपल सीफोर जब पल कुछ तो आंसर हो गई वहीं कि एक बच्चा गहरा है सचीन सरोपी और गेनिक एंश्टिप पढ़ाते हैं सर आज मैं उन्हीं से पढ़ गया हूं बहुत बढ़िया पीटा टर्सली एक्षास्टेस रियक्षन एसन वन क्यूं है त्री डिग्री कारवोगटेन यह जहाँ पर त्री डिग्री कारवगटेन बनता होगा वो एसन तो दे नहीं सकते कभी भाई एसनवन नी देंगे ना तो यहां पर कहेंगे वैरी गूड बीफोर बल्लू राम करेक्ट आंसर सभी बच्टों का करेक्ट आंसर बपल बढ़िया बेटा बहुत बढ़िया अब तुम्हें समझ में आता रहा जा रहा यह चैक्टर कोश्चन नमबर एक और दोहजार तेरा में ओल्लाइन अपरेल का महीना था नो तरीक थी वेटा किसी ना किसी का बड़े जरूर रोगा दिन तो उसके बड़े की कसम तुम इसका करेक्ट आंसर दो क्या होगा कि रेट ऑफ डिहाइडरेशन ओफ एल्कॉल फोलोस ना ओडर रेट ऑफ डिहाइड कि डिहाइडरेशन करना पानी निकालना अपर को क्या करना पानी अभी वैसे यह वह है एल्कॉल से अलकीन मनाने वाला गलती से ड़ल गया लेकिन बता दो फिर भी कि समझ जाना कि जो कार्बोगट जो एलकॉल जितना इस्टेबल कार्वोगटाइन बनाएगा जितना बहुत सही बहुत सही बीफोर बल्लुरा बी का सही आंसर है थैंक यू बैटा सी यार सेवन रोनाल्डो फैन बट सॉरी आइम बीग फैन आप मैसी बहुत बढ़िया चलिए आए कि अब बात करेंगे फुरी नेंट यानी स्वाज्य रियक्षन की तरफ यहां पर एक चोटी सी बात बताना चाहता हूं पिटा इस रिच्टन में क्या करना ज़ाद देखिए गा आपको फुरी नेसन करना है और रियक्षन करोंगे आप किसके साथ अल्काल हेलाइड के जैसे माल लीजे कि सीएस्टरी सीएस्टू सीएल हो सकता है कि सीएस्टरी सीएस्टू भी आर हो सकता है और सीएस्टरी सीएस्टू आयोडीन हो सकता है यहां पर आपके पास रिएजेंट लिखा होगा यहां पर आपके पास रिएजेंट लिखा होगा और यह रिएजेंट क् जल्दी से बताओ इस रिक्षण को रटना या इस रिएक्षण को उसे जल्दी से बता है जल्दी से समझना है कि है कि एक बेकूब लिए अट्बीया फोर गदे अट्बीया फोर अलग रियक्षन है चल्दी बोलो बिटा जटनाय समझनाय कि अरे अरे आ समझनाय ओहो समझनाय बाद बढ़ी बाद बढ़ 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 देखो कुछ बच्चे जो परियास बैच के होंगे जो एडवांस बैच में आए होंगे या वो बच्चे जिनको एडवांस में पढ़ाए होंगे कभी उनको थोड़ा-थोड़ा हिंट मिल जाए क्या है समझने की कोशिश करिएगा मैंने क्वालिटेटिव एनलाइसिस जिसको हम सोट एनलाइसिस भी कहते हैं सोट एनलाइसिस में मैंने आपको बाप गए थी वहाँ पर कुछ गुरूप पढ़ाये थे मैं सिर्व अभी स्टार्टिंग में पढ़ाऊ गुरूप और गुरूप वन में याद रखने वाली कुछ चीजे थी गुरूप बन में कौ जी का मतलब बाईफ भाईफ अपने हजबेंट को बुला रही है शिल के याद रखोंगे ऐसे अजी के और फिर या कहेंगे भई बहीयाए कि तो मैं कि समझेगा आजी का मतलब है एजी प्लस आयन या LG प्लस यह कोई लिए यह घजी प्लस तू यहाँ पर में की ले लेता हूं वए एच जी प्लस तू ले ले तो थीक है तो मैं यहाँ पर क्या लिया भई एच फ्लस एच टू प्लस और यहाँ पर लिया मैंने आपका वाद पीवी टू प्लस राइट अब जरह देखो भाई इसका ने गुरूप रिएजन्ट ह होता है गुरूप रिएजंट क्या होते हैं है गुरूप रिएजंट होते हैं जो इन compound के salt या इन सवाइन मेटल आयन के salt के साथ इनके solution के reaction करें और वह PPT बना ले वह क्या वना ले PPT बना ले अब जड़ा देखो पिटा इसका गुरूप रिएजंट होता है बिटा क्या डाइलूट एचल सोलूशन और एचल के पास दो component है एक हमारे पास होगा एच प्लस और दूसरा होगा सियल माइनस अब मुझे बाब बताओ यह तीन आया रहे है वाले अगर शाधी करना चाहें यह इसकास हैंगी दो यह आप आाप लेना थोड़ा सा लोगेका चैजो पानी के अंदर नहीं कुलती पानी के नहीं इंदर दिजॉल नहीं होती और पानी के अंदर डिजॉल वावलेंट कम पाउंड क्या होगा को लेंट क में तो अब मुझे बताना है अगर महाँ कर डیलूड ऑसील की जहाँ पर डायोड एच बियार लेलूँ क्या लेलू लेलू तो वो थो फिला सकता है यानि अगर अगर में की जो क्यों कहा मैंने इनको और भी कॉवलेंट क्यों कहा आपने कैमिकल वोंडिंग में फजान टूल पढ़े होंगे और फजान टूल में जब हम और अगर इसको कोवलेंट कंसिडर कर लूँ और मैं एजी वियार को कमपेर करता हूं एजी सीयल से तो मैंने देखा दोनों में ए अलग अलग ताइप का था और याद यह अनाएं अलग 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 टाइप का से इल माइन सब्सक्राविशन अलग इपाइब साइप का होगी और उसकी तनी ज़्यादा होगी पाउन चाहिए आपके पास कोळ्लेंट करेक्टर दूस्ड wow रखता है और भी जाद रखता है तो इसका पीपीटी तो और अच्छे से बनेगा कि नहीं बनेगा बोरो यार आपको गया साथ एजी आई में आयोडीन का साइज और बढ़ा हुआ पोलराइजिशन और जादा हुआ तो कोवलंग एक्टर और जादा हुआ और फिपीटी और अच्छा बनेगा कि नहीं बनेगा सेम टू सेम यहां पर भी प्रिपेर करेंगे अगर आप से यह पूछ ले यह कोश्चन फिर बैसा नहीं है यह कोश्चन ऐसा भी पूछा जाता है कि अगर आपको चार गउंड ऐसे दे दिये जाएं marijuana a जी एफ ऑझेल जी분 हो पी इंचेए छा अलग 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 अंपाउट दियें ऑजी आई कोश्चन यह कोश्चन यह से कौन सा कंपाउट वोड़ तो लूबल होगा जल्ली से बोलो रहाँ बिलकुल सही बात ठोटा अनायन बड़ा कटायन ज्यादा इन एक करेक्टर लेगिन अगर तो छोटा कटायन हुआ और बड़ा अनायन उआ तर ज्यादा तोविल के रेक्टर इन में कोर्शन बताओ कि विच्कंपाउंड का मन कमपाउंड लिग तो कि बलड़ करेंद और है जिनमें आइनिक रट्रेख्टर ज्यादा होगा और जिनमयनिरक्टर कम होगा तो गुलेंगे नहीं बख्राप रीज समझे का घए he go to a guy जिन बच्चों का आंसर और इस जी आई कि वह गलत है भाडर शो लियूबल नहीं बहुत बढ़िया भई बहुत बढ़िया भई बहुत बढ़िया एजी इंसोल्यूबल यह भी इंसोल्यूबल जब यह इंसोल्यूबल है यह PPT बनाता है यहां वर ग्रूप 1 में तो CDC बात से तो आई तो और भीज़्याद तको आज़ीए ना वो कौन सा सॉलीबल हो जाएंगे एज़ी एससे कम ऊवेलेंट होगा इससे कम कोवेलेंट का मतलब क्या होगा ज्यादा ज्यादा क्या होगा पानी के नहींतर घुल जाएगा हां समाज गया सारे बच्छे अब देखो अब thermodynamics क्या कहती है thermodynamics कहती है कि जिस reaction में कहीं PPT बन रहा हो तो PPT बना दीजेगा युकि PPT stable product का यह बनता है और दुनिया में हर unstable reactant चाहता है अपने आपको stable करना तो मुझे बताओ यह आपके पास PPT नहीं है यह भी PPT की form में नहीं है अगर अग्र आपीपीटी बनेंगा नहीं बनेगा बोलो यार जब लगा कि न कर दिया सेफे आप देखोगे अगर में AGF में और इसको BR दे दू तो यह तो और अच्छा PPT बनेगा तो यहां पर आप क्या बनाओगे AGBR का PPT बन जाएगा और यह फ्लोरीन कहां पर लग जाएगा बी आर के पीछे तो यहां पर क्या बनेगा पीटाजी और लग गया सेम तू से नीचे देखना यह आयोडीन है इसका सही तो और बड़ा है यह प्लस के साथ और सुखी रहेगा और सुखी रहेगा तो हम क्या कहेंगे एजी आई बन गया पीपीटी राइट और प्लस के सीएस त्री और यहां पर सीएस टू और फ्लोरीन लगेगा कि नि लगेगा जल्दी दर पता यह चैट वोक्स में मेरे प्यारे गज़े बच्चों क्या यह कॉंसेट क्लियर हुआ क्या यह नेम रियक्शन क्लियर हुई हा कभी कभी बात बढ़ी या वाद बढ़ी आ वह बात बढ़ी है चलो चलो अब हम कर लेथे ब्रेक ले लेते हैं सब लोग 15-20 ब्रेक लेते हैं फ्रक पंदरा मिरुआ परेक लेता वे सब लोग खाना खाईए बहार जाईए ठीक है सुसु करके आई यह जो भी आपको दूदू पी कहाना है जल्दी साइए विटा फुली स्पीड के साथ मिलते हैं 15-20 मिनट के अंदर अधार फाइनल 20 मिनट के फाइनल 20 मिनट के अराम से पढ़ो राम से कोई रिक्कत नहीं है चैप करता ऐसा हुआ खताम कि आईटी आडवांस का कोई कोशन नहीं बचेगा एडवांस की बात कर रहा हुआ है जैने इसकी नहीं हाँ ओके कि ब्रेक क्या हो सकता है इसलिए होती है बेटा क्योंकि सैल बदलने होते हैं है कि सैलिए है झाल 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 कि अभी जल्दी से बताओ बेटा लोग क्या मेरी आवाज आप लोगों को आ रही है हाई आना हाई आना आएम बैक कि जल्दी से बोले मेरी आवाज आप लोगों तक आ रही है तो स्टार्ट करते हैं अगली रियक्शन और चलिए भाई अगली रियक्शन इस तरह बढ़ते हैं और इंटर है जो है जो हैं एक और रियक्शन का नाम है बहुत बढ़िया नाम है फिंकल इस्टीन रियक्शन इस तो कोई भी अलखाईल आयोडाइड बनाना है आपको चाहिए वह और रिखा वो ब्राउंड रखाऊ कुछ भी दे रखाऊ आप क्या करेंगे बार माझ लीजे आपके पास दे रखा होगा माले जेगा आपके पास क्या दे रखा होगा पेटा पीस-3 विसे टू ए या फिर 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 थिरी सिस्ट डू मिग्रोमी या फिर बेटा जी सि फिरी यहां पर प्लोरी टीन ऐलकाल हूंगे और आप इसकी करा होगे या तो एन न आई के साथ या फिर कैई के साथ या फिर season, यहां पर आपने लिखा एनन एआई या फिर आप लिखरें के आई यहांप रीख़ रोबिप्टाजी नहीं जलते रतना चाहता है या समधना चाहता है बहुत है क्या आप समझ ना चाहते हैं कि नहीं और यहां पर जो थबगा तो сво fünf लेंट्र एसी टॉर एसी टॉर्ड फॉलेंट्वर होता है बना झाले सब्सक्राइ critics और हम जानते पेढ़ आपिरोटिक तौलेंट का परियोग हम संटू रिक्शन में करते हं oh कि आप एक एक संस्य और करते हैं तो बच्चों का आ गया है कि सर प्लीस तमझा दीजिए देखो बेटा होगा क्या न्यूकलोफ लिग्स सब्सिटूशन डियक्षं में एक न्यूकलोफाइल दूसरे न्यूकलोफायल को सब्सिटूट करता है यह बात ध्यान देख लेनी है ल तो यूज़ फाइल वीग नूगे फाइल को क्या करेगा हटा देगा रिप्लेस कर देगा अब हमें सबसे पहले क्या जानना है कि जो हैलोजन्स है यह फैलाइड इनमें कौन सा स्ट्रोंग नूक्ति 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 नूक्त प्लीज एक बास समझने कोशिश करिएगा जब मैंने आपको केमिकल बॉंडिंग पढ़ाया था वहाँ पर मोटी डाइग्राम समझाये थे या मोटी थियोरी पढ़ाई थी तो एक बात बताई थी बेटा होमो और लूमो की कहानी सिखाई थी होमो का मतलब होता है हाइस औक्यूपाइड और लूमो का मतलब होता है लोवेस अनोक्यूपाइड मोल्यूपाइड और यानि क्या होगा कि जो आपके पार लूमो होते इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रोन जो लेते हैं वह लोवेस अनोक्यूपाइड यानि खाली और्बिटा मान लो इधर एक बिल्डिंग इधर एक बिल्डिंग में गछापा उपर IoT कौन बैठी है अल्यावड बैठी है अब महाविर सर्मा रोड़ पर खड़े हुये है तलब चाप आदमी इसलिए रोड़ पर खड़े हुये हैं और आलिया को पत्थर फैकना चाहते हैं इनका प्रेम पत्र है वह यहां से आलिया भट तक पता नहीं जाएगा लेकिन यह कोशिच कर रहे हैं उपर पहुचाने की कि आलिया भट इनका पत्थर पे जो यह संदेज भेजेंगे उस कपड़े में लपेट के या कागज में लिखकर वह आलि में वाला दिमाख लगाता है वहां उसी रोड पर एक खड़ा रहता है तो रागों पहले यहां पर चड़ता है और यहां से उसी पत्थर को उसमें लपेट कर फैकता है ताकि आलिया भट तक क्या पहुच जाए उसका प्रेम पत्र पहुच जाए तो भई बात यह है कि पहुचे और इसके टोफ लोड पर कहते हैं सुनती हो आलिया सुनो हम तुम्हाले कुछ लाए हैं तो यहां से प्रेम पत्र फैंकेंगे तो मुझे यह बताओ बिटा जी अपना प्रेम पत्र पहुचाने के लिए किसको सबसे ज्यादा मैनत करनी पड़ रही है और किसको सब से कम यह हमारे पास प्रिंश भाईया है और यह हमारे पास महावीर और हमारे पास कौन था आयूश ठीक है आयूश तो जल्ली देपनी बताइए चैट बोक्स में कि यह कौन आसानी से अपने प्रेम पत्र को आलिया भट तक महुचा देगा वोलो वलो कि आंसर दो इन तीनों में से ठीक है तो आप प्ली समझने कोशिच करिएगा यह होते थे हमारे पास हाइएस्ट ओक्यूपाइट मॉलिक्लो ऑर्बिटल यानि इलेक्ट्रोफाइल के लूमो और होमो क्या होते हाइस्ट ओक्यूपाइट मॉलिक्लोफाइल के मान लीजे कि इस पॉइंट को मैंने सेंटर माना हुआ है इस पॉइंट को सेंटर मानते हुए मैंने एक इसके चारों तरफ रखा वोता फ्लोरीन और फ्लोरीन के जो आउटरमोस इलेक्ट्रोन होंगे वह आउटरमोस सेल में होंगे तो यह जो इस्ट्रेक्शन में बनाया च्छोटा सा यह एप नेगिटिव का है यहा यहां से यहां पर जाने हैं और फैस दूसरे कंडिशन में इसको सेंटर दства मानते वह इससले बढ़ा एक्टम लिया और वह लिया क्लोरिय क्लोराइड होग और उसले के वह लास्ट वाल इलेक्ट्रोन आवटेरमोस सेल्ष कि ने और फुर होँए तो इस वाली कंडिशन में क्या होगा यह लेक्टरोन यहाँ पर जाना चाहेंगे लुमो में अगली बार इसे प्योंद मांते हुए हमने हाम एसी पॉइट को सफ उस इसदोर हुआ एक फोटाथा कोश्चन है कोन असानी से एलेक्ट्रोन देगा को जल्ली से बोलो अगर मैं यहाँ पर प्रोराइड ग्लोराइड ड्रोमाइड आ अउडी तो एक अउडाइड को कमपेर कराओ तो मुझे बताएद असानी से कि है ओक के आरियन है ओके ओक के आयोडिन मेरी बहुत बढ़ी अबश्क पर बड़िया वाइव एक ही बच्छा बोल रहा है बाकी लोग भी बोलो वेटा आप को गई सर आउडीन का कम है असले अलेक्टरोन आयोडीन देगा तो जितना अच्छे से कोई लेक्टरोन देगा बे एफ माइनस क्या आप लोगों को यह ओडर समझ में आया क्या चैट में बताइए कि आप लोगों को यह समझ में आया बिटा कि धाया ना आपको गई सर बिल्कुल समझ में आ गया और कोई दिक्कत नहीं है अब जड़ा देखिए यहां पर भी बन जाएंगे यह आई माइनस क्या करेगा इधर अटेक करेगा और निकल जाएगा एफ को कौन पकड़ लेगा एन ने प्लस तो यहां पर क्या बनेगा विटाजी एन एफ अलग बना और साथ में बन गया इधर क्या बना CS2 इधर क्या बना आयोडी दूसरा आप देखो कि इधर हमारे पास क्या है एन ने आई यह एन ने प्लस और प्लस आयोडाइड में टूट गया आई माइनस स्ट्रोंग न्यूकिलोफाइल है तो यह जैसे इस पर अटेक करेगा वीक न्यूकिलोफाइल निकल जाएगा क्योंकि ब्रोमाइड आयोडाइड से तो वीक है तो जैसे यह निकलेगा तो यहां पर क्या बनेगा भाई एन ने बियार बना अलग और इधर सी स्ट्री इधर सी स्टू इधर आयोडीन बन गया अगली बार हम क्या करेंगे फिर से हमने लिया एन ने पोजिटिव और आइब इनस इधर अटेक करेगा सी यल माइनस को बार निगा लेगा सी यल माइनस को एन ने पकड़ेगा तो यहां पर देश का सुद टाटा सोल्ट बन जाएगा एन ने ती एल और साथ में बनेगा सी एस त्री शीस टू और आयोडीन तो क्या आपको फिंकल इस्टीन समझ में आगई बेटा कि अब बोलो बेटा क्या आप लोगों को फिंकलिस्टी इंडियक्शन समझ में आ गई कि क्लियर है कि नहीं है जल्दी से पूल ले चैट बोक्स पे क्लियर है कि नहीं है बहुत बढ़ी है चलिए आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं यह समझ दजाएगा राम से आगे बढ़ते हैं अजी हाजी पिला भाई यह सब हो गया है हमारा ओहो कोषण आ गया में 2015 का कॉश्चन है दस्टेसिज औप अलकाइल फ्लोराइट इस बैस्ट एकम्पलेश्ट बैए ये अप्पल बपल चपल डपल कौन सा प्रिक्ट आंसर होगा भई धन्यवाद धन्यवाद पेटा जल्ली से बोलिए कि इसका आंसर दीजिए कि मुझे यह बताइए कि बहुत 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 फिंकल इस्टीन रियक्शन में इधर देखो फिंकल इस्टीन रियक्शन में हम क्या करते थे फिंकल इस्टीन रियक्शन में बनाते थे इधर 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 स्वाट्ज रियक्शन में बनाते थे फ्लोराइड यार देखो इधर स्वाट्ज रियक्शन में फ्लोराइड बनता था ना तो सेम इसी को यूज करिए कोश्चन आ तुम गलती कर रहे हो बहुत बढ़िया चलो आप सही आंसर है आप करेक्ट है अब हम बात करेंगे बोरोडीन के बारे में और जानेंगे कि बोरोडीन का रीक्षन के पीऽे कौन कौन से कोशन आते हैं और क्या-क्या बात हमें इनके उपर याद रखनी प्लीज समझने कोशिश करें वोलोडीन हुंसिटी का रियक्षन बेसिकली कौन देंगे आपके पास सिल्वर या लैड के सॉल्ट देंगे कार्वोक्सली असिड के साथ यानि कार्वोक्सली असिड क्या होंगे हमारे पास CS3 क्या क्या है कि सी डबल ओंड ओर ये कार्वोक्सलीट आया है और इसके साथ अगर में ओ के साथ एजी जोड ढूंँ तो इस सिल्वर कार्वोक्सलेट बन जाएगा या फिर मैं कहता हूं कि CS3 देटी सीड़ा ओओ और एधर सी हैस्तरी सीड़ानलो ओ इधर मैं ने लैड जोर तो लेड कारवोक्स बन जाए मैं इसकी रिएक्षिन करा रहा हूं बेटा जी इसके साथ करा रहा हूं इन पर्जेंस ओफ सीचाल 4 पूर्स मैं आफ छोटी छोटी चीजर पूर्षता रहोंगा पहले बटाईए क्या इस रियक्षन में PPT बन सकता है कि नहीं सकता है या ना का जवाब दीजिए बेटा वेरी गूड सिर्वल सॉल्ट और कार्बोक्सलिक एसिड मुझे पता है क्या यहां पर पीपीटी बन सकता है कि नहीं बन सकता है क्योंकि उसके अंदर कोवलेंट करेक्टर होता है उसका प्रोमाइड तो एकदब गज़ा पीपीटी हाँ सर बिल्कुल सही बात आप जड़ा देखो आप जड़ा देखो क्योंकि यह अजी हाजी पिला भाई गुरूप बन की कटायन है लैड भी क्या है गुरूप बन का कटायन है इसके भी हैलाइट पीपीटी बनेंगे फ्लोराइट को छोड़ कर तो ग्रोमीन इसको भी दि और आपको आपको यह को आपको आपको गयाब करना थो जब गयाब करोगे तो एसे बनेगा ठीक है उसे बनेगा और प्लेस जो बच्चे का वो क्या है watching UFC 2 वियार है की साथ चला गया तो यहां पर क्या मनें हाँ हमारे पास यहां पर बनेगा हमारे पास c cbq क कि a subscribe और यहां पर यहां पर भी हमारे पास c o 2 और c c B r तो الخल्च बनते हैं और और यह यहां गर आप जान से देखते हो तो एक कारवन की कमी प्रड़क्ट में इधर दो कारवन का सोल्टा था चिंग तो हमारे पासि एक कारवन का प्रॡ़क्टत जब हम d carboxylation reaction भी कह सकते हैं आपको बिलकुल सर कह सकते हैं हम इतको d carboxylation reaction भी कह सकते हैं क्योंकि co2 gas भाहर निकल गई अब जड़ा देखो अब जड़ा देखो यहांपर इधर देखो reaction को थोड़ा समझें दो कैसे हो यह होगी कि स्ट्री सी डबल बोंड ओ ओ माइनस तुरी ओ एजी तो यहां पर दी आर और बी आर और आप ने लिया CCL4 मेरा पॉस्टन आप लोगों से यह है बेटा जल्दी से बताईए CCL4 कैसा सोल्वेंट है पोलर स्वर्मेंट रोलर स्वर्मेंट कैसा सोल्वेंट है यह पोल्र सौल्वेंट और स्वाइल आप एत्सल्वेंटी द्षयत्योंस अई और जब कभी दोब रूमीन के बीच में होगा यहां आप कह सकते हो की जो बी आर बी आर है वह ऐसे तोटेगा कि बीआर रेडिकल और प्लस के बीयार रेडिकल तो यहां पर इस reaction में क्या होगा कि एक बी आर एजी के साथ जाएगा तो एजी बी आर बार अलग हो जाएगा बिटा तो मैंने आपर एजी बी आर को अलग कर दिया राइट और रॉंग एजी बी आर को अलग कर दिया कुछ बच्चे इसको पोलर कह रहे हैं बेटा प्रो लेवान के गदे हो तुम सीख जाओ यह नून बोलर आगे देख फिर हमारे पास क्या होगा कि सी स्थी सी डबल बोन्ड ओ ओ, ओ मायना और यह रेडिकल इस अक्षियं के पास एक अनपेड इलेक्ट्रों एक रंडवा एलेक्ट्रों जो चाहता है कि वह मेरी शाधी हो जाए किसी से तो होगा क्या होगा कि यहाँ पर भी इस he forward मैं दो इसके पात भी मालनों यह की लेकट्रोन तो ये एक लेक्ट्रोन को लेकर यहाँ पर सियोटू गैस बना लेगा और एक लेक्ट्रोanie जाय घाल यहाँ पर एक रेटिकल अगले स्टैप में जो बचा हुआ यह उस रवा माइनस के साथ आएगा और यहाँ पर अब क्या क्या पूछा जाता इस रियक्षन के वारे में तुम्हें आपको बता देता हूं देखो वाई पहला क्या है कि जो नोट पॉइंट आपको द्यागर रखेंगे दूसरा है काओ के इंद ऑफ अलकाइल हेलाइड ऐसे लिजे एक यह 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 इसलेगेやपको पता होना चीए अलकाइल प्रोमइड आप होगे तन वह पॉड़त ओगी धने ज्यादा और त्री उससे भी कम होगा विए अचिए पिक फिलेसन में यह और हमें याद रखना है कंडिसंन नंब कंडिशन नमबर रखेंगे कि इस रियक्षन यह कौन सा मेकेनिजम फोलो करती है कार्बो कटायन कार्बो अनायन इनोलेट या फ्री रेडिकल चैट बोक्स में बताइए कि कौन सा मेकेनिजम फोलो करेगी आपको हो गए सर अभी आपने थोड़ी देर पहले रेडिकल चैट कि सारी information पता चल गई की नहीं पता चल गई बोलो जल्दी से बिल्कुल सही बात है मेरे साथ अकर आप बोलते भी रहेंगे ना मनी मन में तो आपको वैसे भी यादी हो जाएगी यह चीजें बहुत बढ़िया फ्री रेडिकल मेकेनिजम है इल्ड आपको यह याद रखने है बहुत इंपोर्टेंट है यह बहुत इंपोर्टेंट है बेटा यह पार्ट बिल्कुल सही बात आगे बढ़ते हैं जरा आगे हमारे पास है अलाइलिक सब्सिट्यूशन रियक्शन में बहु स्ट्री च्ट डबल बॉंड च्टू और यहां पर मैंने कालिया के दो भाई यह बलग क्लोरीन गैस ले रहा हूं है और मेरे पास जो सॉल्वेंट है वह सी च्ट्री क्लोरोफों है क्या है क्लोरोफों है जल्दी से बताइए बेटा जी प्रोड़क्त क्या बनेगा प्रोड हुआ लो अगर मान लो समझने की कोशिद में ट्रीक्टर जया का बेटा लोग अगर यहां पर कोई टैंपरेचर नहीं दे रखा तो हम माल लेंगे कि नॉर्माल टेंप्रेचर था क्या था नॉर्माल टेंप्रेचर था या कह सकते हम लोग की भाई रूम टेंप्रेचर था रूम टेंप्रेचर या हलके टेंप्रेचर या कम टेंप्रेचर पर एडिशन रियक्शन होती है और उसके बाद अगरा टेंप्रेचर हमारे पास प्रोड़क्ट बनेगा क्या सिएस त्री सी एच सिंगल बॉंड चीएस टू इधर भी क्लोरीन और इधर भी खोड़ जाएगा रहेड बहुत बढ़ी है यह एक बच्चे का अंसर है सिएस त्री सिएस त्री और सिएस त्री गलास है बेटा यहां पर आपको दोनों साइट सियल सियल जोड़ना पड़ेगा कंडिशन नमबर दो और यदि आप सिएस त्री सिएच डबल बॉंड सिएच टू डबल बॉंड सिएस टू आपने क्लोरीन लिया तो आप लोग क्या करोंगे बिटा यहां पर आपने यहां पर 773 कैल्विन टेंपरेचर ले लिया ज हाई टेंपरेचर पर एलकेन वाले पार्ट में यहां से एक है छटेगा उसी जगाँ पर लग जाएगा तो यहां पर बन जाएगा सीएस टू सी एल और दर सीएच डबल बॉंड सीएस टू क्या आपको यह बास समझ में आगई बेटा हाया ना तीनो रिएक्शन आपको भी बिल्कुल एक जैसी दिखने को मिल रही है डिफरेंस क्या है कि एक में कोई टेंपरेचर नहीं और एक में 773 केल्विन अब जड़ा देखे प्लीज समझने कोशिच करिएगा जब कभी भी क्लोरीन के बराबर में लिखा होगा एक्वस एक्वस का मतलब क्या है वाटर या फिर इस एरो के ओपर डिरेक्ट लिखा हुआ ऐसे CL2 और H2O तो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि एक्वस में CL2 और H2O प्राणी जो मिलकर बनाते हैं हडम बनाते हैं एछय lays उस्राएम कैसिद और हँआ बीच में इधर १ाल्रा इधर हनुमान तो मुझे बताईए ऑक्सिजन और प्रेक्व दूरईन ज्यादा इलेक्टरोंनेगितीव पॉलोँ और ऑक्सिजन और कपीड़ लिच्व दूरीन में ज्यादा और देना आप यहां पर दो कोंपोनेंट थे हो के दो कॉंपोनेंट थे हो माइनस और चील पोजेटिव अब यहां पर आप के पास होगा आप यहां पर मार्क पॉनिक पूल लगाओ गए और आपको बता कि नेगिटिव पार्ट पोजों डेट कार्बन वेर नमबर ओफ हाइड्रोजन और डबल बोंड इस तो प्लीज समझेगा यह मेरे पास अलफा है यह बीटा है आपको बताना है कि ओएच माइनस किदर जाएगा अलफा पे या बीटा पे अलफा पे या बीटा पे मेटागर 96 परसेंटाइल है और आप दिल्ली से बिलोंग करते हो तो परसेंट मलब चांज बन सकते हैं कि दिल्ली का भी कोटा होता है कि अब कर दो कि अब कर दो कर दो कि अब कर दो कि अलफा पे अलफा पे होए जाएगा बिल्कुल सही बात है नेगिटिव पार्ट के पास है और इदर जाएगा सी एस टू सी एल क्या आप लोगों का बढ़ते हैं तोड़ा सा आगे जड़ा देखिए जैसे मैंने क्लोरीनेशन कराया है वैसे ब्रोमीनेशन भी होगा आपका लिखा होगा और यहां पर क्लोरोफोर्म लिखा हुआ है या कुछ भी नहीं लिखा हुआ है तो आप मानके चलोगे कि यह पाइब टूटेगा इदर भी ब्यार जाएगा और इदर भी ब्यार जाएगा तो बेसिकली यहां पर क्या बनेगा दोनों सैट जब भी यहार जाएगा हमारे पास बनेगा सीस त्री सीएच इधर पी आस्तू और दोनों ब्यार आपने जोड़े इस तरीके से थीके हैं डोनों बियाजे इस तरीके से आगे बात करते यदि मेरे पास यह अलकीन है यह होने के बाद मैं हाँ भाव ले रहा हूं भी आटू भी आटू ले रहा हूं बिटा जी घैस इन पर्जेन्स और और 4 4 440 केल्विन 400 केल्विन के असपास है भई मुझे आंसर पताइए एलफा बीटा गामा कहां पर ब्रोमीन जाएगा एलफा बीटा गामा में कहां पर भी आज जाएगा बिटा बहुत बहुत बढ़िया पोलो बहुत बढ़िया कहां पर भी आर जाएगा अगर मैं हाइट लेता हूं तो आपको ध्यान लगना है सर एडिशन तो होगी नहीं एडिशन नहीं होगी तो भाई यहां पर सब्स्टिटुशन होगी तो मेरे पास बनेगा इशीख टू इधर सिएच एज डबाल बॉर्ण्ड क्या जाएगा बिया आगे बढ़ते हैं और यहती मैं लिखता हूं सीएज ट्री सी एच डबाल बॉर्ण्ट सीएशटू यहां पर मैंने लिखा आवी पीघ्वी बनाने के लिए उखाव सिर्फे उखना एक्वास तो बठाईए च्छां क्या बनेगा चैंट वाक्स में वम्यर्ट क्लिकना इन इन प्रोड़क्विय cry q oil प्रोड़क्ट बनाना है जल्दी से बोले थर्ड वाली इक्वेशन में कहां पर जाएगा प्रोड़क्ट बनाना है चैट बोक्स में लिख करता है आप को गए सर एक्वास मीडियम का मतलब क्या हुआ एक्वास मीडियम का मतलब हुआ कि BR2, H2O के साथ घुला मिला होगा, हाइपो प्रोमस एसिड HOBR बना होगा, यहाँ पर हम HO माइनस और BR पोजिटिव मान लेंगे और यहाँ पर हम मार्कोनिक और रूल लगाएंगे तो OH आपके पास उस डबल मोंड वाले कार्बन पर जाएग और CS2BR, जल्दी से बोले चैट बोक्स में क्या आपको यह रियक्शन समझ में आ गई, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, शक्षम मोर्या बहुत बढ़िया, क्या आप लोगों को यह रियक्शन क्लियर हो गई, क्या, बोलो बोलो, क्या यह क्लियर है बेटा, आगे बढ़ते हैं आगे हमारे पास एक कोश्चन है कोश्चन थोड़ा सा यह है यह भी आयाइटी का पीवाई क्यू कोश्चन है यह हमारे ओप्टर लिखना भूल कहें होंगे ठीक है दम मेजर प्रोड़क्ट ऑफ फॉलोविंग रियक्शन अब आप समझने कोशिच करके देखेंगे यह बैंजीन निंग है इदर हमारे पास सी है और दर क्लोरिल लगी हुई है जब आप इसकी रियक्शन चीह और तो के साथ करा ओगे एचनियू के परजैंस में सनलाइट की परजैंस में तो पैटा यह विएक्शन जों क्लोरिनेशन करते थे किसका करते थे तो इसका मतलब वहां से जाएगा और लग जाएगा वहां से जाएगा और लग जाएगा तो आप आपने एक और कलोरी लेंगे तो यहां पर कुछ ऐसा करेंगे बैंजीन रिंग ती और एक एच दो से जोड़ दोगे अब क्या होता है कि आप सोच रहोगी सब्सक्राइब लग जाएगा तो यहां पर इस्टेडिक हिंटरेंस बढ़ जाएगा क्योंकि यहां पर क्या हो जाए लग जाएगा तो हमने चीज़ देखी बिटा हमने चीज़ देखी कि बैंजीन दिंग आपके पास ऐसी है सी के साथ एच का पॉंट स्ट्रोंग है सी के साथ यह लटा ओच लगा स्कीज़ लगा मुझे बस एक आंसर बता दुआ वह आंसर यह है मुझे एक चीज पूछनी क क्या एक कार्बन पे दो ओएच ग्रूप इस्टेवर होते हैं चैट बोक्स में बताइए बिटा कि बोलो बैंजीन की रियक्शन में आगे अलग समझाऊंगा बैंजीन बेसिकली न्यूगलोफाइल होती है उसको एक्ट्रोफाइल क्या हो सकता होती है कि अधित्य बेंजीन वाला टॉपिक आगे आएगा जब हम एराइल हैलाइट पढ़ेंगे पेसेंस रखो सब क्लियर होगा तो मेरा अंसर यह भाई एक कार्बन पे दो ओएच ग्रूप स्टेबल है या उन्स्टेबल आप को गए सर अंस्टेबल होते हैं तो हम क्या करेंग सब्सक्राइब और यहां से एक वाटर मॉल्क्यूल बाहर निकाल दो गया और जैसी वाटर मॉल्क्यूल यहां पर निकलेगा तो आपके पास एक सी एच ओ और सील यह बचाए तो आपको करेंग टांसर क्या होगा एबी सीडी में एफोर एपल भी पॉर बबबल सीपोर चपल डीपोर डफल करेंग टांसर क्या होगा पिटा करेंग टांसर बताइए अब आप कि बहुत बढ़िया वह बहुत बढ़िया उस्ट सिया के यह आएटि जैइमेंज कोश्चन आए प्यस्ट क्यों कि अब हम बात करेंगे जियँ से प्रीप्रेशन और एर ठीक है भाई प्रिप्रेशन ओप एर एक्स की बात करेंगे और फिर उसके बाद हाँ फिजिकल प्रोबर्टी आ जाएगी तो यहां पर कुछ रियक्शन है प्लीज समझ ने कोशिच करिएगा एर एक्स का मतलब है कि बेंजीन रिंग और उस पर आपको क्या लगाना है बिटा सकता है तो पहली रियक्शन स्टार्ट करते हैं वही पहले किससे कि आपको याद होगा कि अगर आप बेंजीन लेते हो और बेंजीन की रियक्शन कराते हो CL2 से या फिर BR2 से या फिर BR2 से और आप यहां पर कैटलिस लेते हो FE CL3 या फिर FE BR3 या फिर लिखा होता इस तरीके से या फिर आईरन होता है अंधेरे में डार्क में ठीक है वाई यह रियक्शन होती है आपको याद होगा कि यह ट्रांजिशन मेटल के सॉल्ट है और ट्रा सुल्ट है कि अगर मालों में क्लोरिन भी ले लेता हूं तो क्लोरिन क्लोरिन बोर्ट को ऐसे माल लीजी कि आया जो ट्रांजिशन मेटल होते हैं इनके अंदर MTD और यहां पर क्या बनेगा फोर और इस पर आएगा लेक्ट्रोफाइल क्या मना पोजिटीव चार्ज हम लोग लग जानते हैं कि बैंजीन दिंग के अंदर पा इलेक्ट्रोण देंसिटी यह हमारे पास नुकिलोबगे है यह हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल है और और यहां पर क्लोरो बेंजीन बन जाएगा आपने यह रियक्षन पीटा यह पढ़ी होगी बोलो हाया ना कि जल्दी से बोले चैट वोक्स में हुए है वोलो बोलो है क्या आपने यह रिएक्षन रड़ी हुई है इस रिक्षं को यह है हेलोगनेशन और बेंजीन रियक्षिन का नाम क्या होगा बिटा अगर है अगर हम लोग लेते हैं तो यहां पर वह एच अटेगा वह दूसरे क्लोरीन के साथ लगकर वाय प्रोड़क्ट वह एच सीयल भी बनेगा बिटा ठीक है तो आई होप आप लोगों को यह रियक्षिन समझ में आ गए हो कि बहुत इजी रियक्षिन है अब पढ़ते थोड़ा सा अगली रियक्षिन की तरह अगली रियक्षिन में यह पार्ट है भाई कि आ आपको एनिलीन से अनिलीन से अराइल हैलेट बनाने है यह हमारा टास्क है कि एनिलीन से अराइल है बनाना है आप लोग जानते होंगे एनिलीन का स्ट्रक्चर क्या होता है बेंजीन रिंग और बेंजीन रिंग के ऊपर जब एनेस्टू लगा होता है तो इसको हम क्या कहते है जैसे यह करती है किसके साथ बोलो एन नो टू प्लस एचल मिक्शर के साथ जिससे मत्ता है क्या नाइट्रस एसिड एचन नो टू और यह रियक्शन होती है आपके पास जीरो से लेकर फाइव डिग्री सेल्सियस पर लो टेंपरेचर पे तो जल्दी से बताइए बेटा क्य इस प्राइमरी एमीन के साथ रियक्शन करने पर डाइजोनियम सॉल्ट बनाएगा कि नहीं बनाएगा आपको बिल्कुल बना लेगा और हम इस रियक्शन को यहां तक ऐसे पढ़ लेते हैं एन पोजीटिव और सीयल माइनस अब जरा देखो बिटा जैसे ही मेरे पास यह ड आपने लिया सी यूती टू ती यूती ती ठीकतर है अब कि क्या होगा गईटाची हम पूरा घट जाएगा टू नाइट्रोजन आपके पास अट जाएगी और हैं अपर क्या लग जाएगा पर बेंजीन के-बनेगी और आप यहां पर उपर क्लोरीन जोड़ दो कि अगर आप क्यूक्रस क्लोराइड लोगे तो अगर क्यूक्रस लोगे बेटा तो यहां पर आप यहां पर आप vir क्या जोड़ दोगे कंडिश्चन नंबर एक और बात ज्यामनेखनी है जदी आप लोगों में इनके स्थान पर देखो देखने पर reaction सेम लगती है लेकिन reaction का नाम बिल्कुल अपोजिट होगा अगर आप यहां पर लेते हो copper in presence of HCl या फिर आप लेते हो copper in presence of HBR तो यहां पर भी आपके पास कौन सा reactant product बनेगा बैंजीन रिंग as it is और यहां पर बना सियल और यहां पर बैंजीन रिंग एजटीद और यहां पर बना बियार दोनों में difference क्या है दोनों में difference यह होगा बिटा कि इस reaction को हम कैते प्लीज समझे कोशिच करिएगा और एक और बाद समझ दिए भाई अगर मान लो मुझे इस घॉटन निइव group को हटाना है और इस पर fluorine जोड़ना है तो मैं यहां पर लेता हूं मिटा जी क्या है is BF4 जिसका नाम है fluoroboric acid क्या होगा fluoroboric acid तो मैं जैसे यहां पर fluorine लगाऊंगा तो भई हमारे पास इस reaction का क्या हूब कोई बताएगा क्या इस reaction का नाम क्या होगा वो अरे बाल सीमेन reaction मतलब बाल सीमेन रियक्षन कहते हैं इसको बाल सीमेन रियक्षन आप यह मत सोचा करो कि यह सिर्फ एक डेम रियक्षन है यहाँ पर तीन रियक्षन है जो हो रही है आपके पास पता भी नहीं लगेगा आपको ठीक है वह तो क्या देखा हमने सेंड मारीक्षन में हम लोग क् फ्लॉराइट या प्रोमाइट ठीक है और यहाँ पर गटर मैंन में आप कोपर और अलग अलग लेंगे और दूसरी कंडिशन अगर आपको फ्लॉराइट बनाना है तो बाल सीमेन रियक्षन आएगी और यह सीमेन भी मिनका जो नाम है मिटाजी अलग हो सकता है कि ठीक है ड आप प्रत जल्डी से बोलो विटा चैट्वोक्स में क्या आप लोगों को यह रिक्षन क्लियर हो गई वोहाय नुट क्या आप लोगों को यह रेक्षन क्लियर वही कि नहीं हुई आगे बताइए वई अगर मैं अगर मैं इसके साथ यह जो मेरे पास डाइजॉनियम सॉल्ट है मैं इसको अगर बोईल कर दूँ बोईल का मतलब समझते हो ना पानी में उबाल दूँ इसकी में बोईलिंग कर दूँ तो बताओ क्या बनेगा यहां पर एक्ट बनेगा एक्स तो एक्स क्या होगा चैट बोक्स बताइए एक्स क्या होगा एक्स बताइए बेटा एक्स क्या हो कि कैसी रियक्शन होगी जब इनकी खुद की रियक्शन आएगी न तब कराऊंगा एक्ट्र में यहां पर एक नुक्लोफाइल ने दूसर नुक्लोफाइल को सब्स्टिट्ट किया है बोलो बोलो एक्स क्या होगा मेरे पास एक्स बैरी गोड फीनोल कि सर इस बार यह गुरू पटेगा ओएच लग जाएगा इसके स्थार पर तो यहां पर बनेगा बैंजीन रिंग और हमने यहां पर लगा दियमाली जे पी एच तो यह बन जाएगा फीनोल ठीक है क्या यह क्लियर हुआ बिटा हाँ या ना ओके ओके ड़न अब जरा प्लीज समझेगा अगर मेरे पास यह कंपाउंड हुआ मैं इसको और आगे लेके जाता हूं इसको आज दी एंड करते हैं भाई मान लोगर मेरे पास जदी मैं इसकी रियक्षन बेटा जी आगे फर्दर एनिलीन के साथ करता हूं किसके साथ कर रहा हूं एनिलीन के साथ तो क्या होगा भाई यह रियक्षन बहुत इंपोर्टेंट है मोस्ट इंपोर्टेंट रियक्षन लों में आती है भाई यह बोलो क्या होगा हम लोग जानते हैं कि सर यहां पर कपलिंग रियक्षन होती है होती है कि नहीं होती बोलो यार फिनोर और यदि आपके पास एनिलीन होंगे तो पैरा पोजिशन से एच इस्सील के साथ जाएगा और यहां पर कपलिंग रियक्षन हो जाएगी पिटा चलिए आगे बढ़ते हैं फिजिकल प्रोपर्टीज ओफ एलकाइल है फिजिकल प्रोपर्टीज ओप बिल्कु सही बात है कपलिंग करेंगे बिटा वहां पर बाकी इसको नाइट्रोजन कंटेनिंग फॉक्षन ग्रूप में डिटेल में पढ़ेंगे अब हम बात करते हैं अब हम आते हैं फिजिकल प्रोपर्टीज में सबसे पहले हम बात करेंगे बॉइलिंग पॉइंट की बॉइलिंग पॉइंट प्लीज समझेगा बॉइलिंग पॉइंट इस डिर्टी प्रोपोशनल टू मॉलिकुलर मास एंड डिवाइड वाइड यानि कहसे थे पास क्या होगा कि मेरे पास एक कोशन है ठीस तरी टील टीस तरी एफ यहाँ पर आप ले लीजेगा यहां पर CL और CS3 Bromide और CS3 Iodide जली से चैट बोक्स में बताइए बिटा boiling point का correct order क्या होगा boiling point का correct order क्या होगा बोलो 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 बेटा इसका order क्या होगा boiling point का order क्या होगा अगर आपके पास यह अलका लेट दिया हो जिसमें आपके पास अलकाइल गुरुप तो सेम हो बार है लो जन अलग अलग हो कुछ बोलो बेटा बिल्कुल सही है किसे आप कहोगे molecular मात इसका ज्यादा है तो boiling point भी आपका किसका होगा इसका ज्यादा होगा ठीक है डग कि boiling point आपके बाद इसका ज्यादा होगा अब देखिए वह आगे मान लोगर आपके पास जो यह है यह मेरे पास भी हो जाएगी और यह मेरे पास सी जल्दी से चैट बोक्स में बताइए बेटा एबी सी एबी सी करेक्ट आंसर क्या होगा बोलो बेटा बोईलिंग पॉइंट का ओडर बताना है बोईलिंग पॉइंट का ओडर अब क्या होगा बिल्कुल सही है यहां पर देखिए भाई ती का ज्यादा होगा क्यूंकि इसका पॉइलिंग पॉइंट ज्यादा फिर बी का और फिर हमारे पास एक का होगा फिटा ठीक है बहुत बढ़िया आगे को और चीज़ जाननक नहीं है अगर मानलो मेरे पास यह कोश्यन है कि इस सिएस टू चीज टू चीज टू चील है फिर मैं लेखता हूं चीज तरी चीज और धर त्यास्तरी है प्लीस अमने कोशिच करियेगा यह मैंने इसको कहा ए है यह मेरे पास बी है चैट बोक्स में मताई है वाई ऑप बी में बोईलिंग पॉइंट किसका ज्यादा होगा बोलो बोलो A, B में किसका boiling point जाता होगा बेटा B और सी same है तो यहां पर एक और सी S2 ले ले ना बेटा चलो चलो यह बताओ आप जल्दी से B का या A का boiling point बताना है आपको boiling point ऑखेर सर यह हमारे पास linear है इसका surface area जाधा है इसमेझे सी branching हो गई कि हैंगे गार जब boiling point की बात करएंगे boiling point की बात करेंगे तो हमारे पास A जाधा हूगा B से आगे बढ़ते हैं आगे हमारे पास क्या है आगे हम बात करेंगे reactivity की आगे हम बात करेंगे कि या फिर पेटा जी और नियुक्ति ये और मेरे पास और आइए इसमें ब्यॱ्त और बतानी ओस प्रफित्वेल नियों कि कौन सा आपके बास एलकाइल हयलाइट मुस्त प्रेक्टीव होगा थो ऑनऽे चैट बोक्स मेंishes रिएक्टीविटी बताई है रियक्टी बतानी है विस्क्रेक्विटीं है बहूत सभी है है श्री ग्रेटिवीटी बतानी है । Oh डिसाइड की जाएगी जल्दी बोलो विटांसर कि बिल्कुल सही है आराई का बोन सबसे बढ़ा होगा जल्दी से बोन तूटेगा तो हम कहेंगे इसकी रियक्टिविटी जादा होगी इस टाइप का कोशन पूशा जाता है बहुत बढ़ी है अब जड़ा देखो आगे जाता है और यह कोशन भी इंपोर्टेंट है जैन में तो बहुत बाप उचा जाता है यह डाइपॉल मोमेंट क्या है समझेगा तीएज 3CN को सीएज 2CN 2 और च्छ 3 और CCL 4 यह पहुशन है भाई एबी सीडी इसमें आपको डाइपर मुमेंट का डिक्रीजिंग ओर बताना है डाइपर मुमेंट का डिक्रीजिंग ओर बताना है राजपाल आई नो बेटा यूमिस्स मी बट देर आर सर्टेन कंडिशन्स ओलो ओलो बेटा इसमें सबसे जादा डाइपर मुमेंट किसका होगा और सबसे कम किसका होगा ओर बता हिए चैट बोक्स में देखो देखो एक बात समझने की कोशिश करिएगा प्लीज जब आपने वेक्टर कॉंटिटी पड़ी होगी तो एक बात ध्यान अग्लिएगा इसका जो एक जेक्ट स्ट्रक्चर हो यह होगा होगा और इतरा सिह했어 के इच है अच अच ऑफ चीहार और इनहीं डिकेंगे सी एच हच ऐल सी एल ऑर यहां या कहीं इस तरह से विड्रो किये गए होंगे और यह दाइपरोमेंट की डायक्षन है यहां पर दो क्लोरी हम तो दो डायक्षन होगी बैटा इस तरी के से फिर यहां पर ऐसे तीन डायक्षन होगी डायक्षन की अपली समझने कोशिच करिएगा आप आप लोगों पता है कि यदि कोई वेक्टर क्वांटिटी किसी पॉइंट से अलग अलग विशा में जा रही है और दो वेक्टर 90 डिग्री के पास में तो उनका जो रिजल्टेंट होता है और यहां पर कोई दूसरा है वह क्यों लग रहा है और इनका रिजल्टेंट कोई आर तो प्लीज समझेगा क कि खोगा वी और आरो ऌ CT से ज़दा होगा और यहां सकते ओं पौर कों से जएदा होगा आप ज्यादा आप जर्ञेंगे जब कभी वी दो वेक्टरू इस थर्या से पी और क्यों 90 से ज़्यादा पर लगते हैं तो इनका जो रिजक्टेंट होता है थ मस encouragement कही ना दो क्यों और पी से कम होता है वालब डिक्रीज होता चला जाता है अब आप ज्यान से देखोगे कि केमिकल बोंडिंग में जो हम इसके हाइप्रटेशन पढ़ते थे तो इसका बोंड एंगल भी क्या होगा लगबग 109 डिक्रीज हो रहा होगा इनका रिजल्टेंट तो और ज्या और दिग्री पॉइंट से ज्यादा है और सेंट यहां पर और ज्यादा एंगल है जो आपके पास बाहर की तरफ एक्टर जा रहे हैं तो बाहर मिकलने वाले एक्ट्रस के बीच में जब कभी भी एंगल 90 डिग्रीज से ज्यादा होता चला जाएगा तो रिजल्टेंट का ज पढ़ता चला जाएगा वेक्टर के बीच में 90 डिग्री से ज्यादा उतना में इंटिटूड आपके पास कम हो जाएगा तो प्रेक्टा अगर मैं इसको एड़ कहता हूं इसको भी और कर दो पर लोगे टैल दिशें किया आप लोगों को यह बात समझ में आए कि नहीं कि आंसर बदाएंसर बिलकुल ABCD करेक्ट आंसर है कि बहुत बढ़िया भाई ABCD करेक्ट आंसर होगा ABCD करेक्ट आंसर होगा एक भी कोशन नहीं चुटेगा बढ़ते हैं भाई आगे आपके सामने कोशन है यह कोशन IIT J 2020 में आया हुआ कोशन है भाई मुझे इसका करेक्ट आंसर चाहिए यहां पर मैं थोड़ा बड़ा बड़ा लिख देता हूं कि CCL4 और CHCL3 और इधर CH4 जल्दी से बोलिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा डाइपोल मोमेंट बताना है डाइपोल मोमेंट का ओर्डर बताना है इनके बीच में IIT J 2020 में लास्ट वाले कोशन का जो आंसर था हो ABCD था CBAD नहीं लास्ट वाले गलत थे अगर कोई DCBA कर रहा है तो यहां पर मैंने बताया कि A का सबसे ज्यादा B का फिर C का फिर D का मैंने बताया कि जब इलेक्टोन बार की तरफ जा रहे हैं यानि डाइपोल मोमेंट आपकी तरफ बार की तरफ भाग रहे हैं और दो वेक्टर के बीच में 90 डिग्री से एंगल बढ़ता जा रहा है तो रि यह 0 हो जाएगा एंड़ यह 0 हो जाएगा है वेरी गोड़ बात है और करिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे बड़ेंगे बहुत बढ़ है पहत आगी बढ़ने olurs आये टीजे ये 2020 का ही कोश्चन है इसने पूछा है अरेंज दा फॉलोंग बॉन्ड अकोर्डंड यह अष्वरेज अनर्जी इन डिसेंडिंग ओडर प्लीज समझेगा बॉन्ड एनर्जी बॉन्ड एनर्जी इस डिरेकली प्रपोर्शनल टू बॉन्ड स्ट्रेंथ जितना बॉन्ड मजबूत होगा ना उसको तोडने में बॉन्ड एनर्जी भी उतनी ज्यादा लगेगी ठीक है और बॉन्ड एनर्जी आप ये भी कह सकते हो और बॉन्ड stereo फिजिन इस इंवर्पिर प्रोर्पोर्शनल टू है बोंड लेंथ बन उतना विक होगा मुझे डेटर अंसर कि यह ABCD करेक्ट आंसर चाहिए बिटा सबसेदा स्ट्रोंग बॉंड कौन सा होगा आप काओगे सदर सी और एप में आप देखोगे यह टू और टू पी और विटल है यह टू पी और विटल है जब आप CCL की बात करोगे तो टू पी थिरी पी और बीच में बनने वाला बॉंड बनेंगे और जब आप बिटाजी कार्बन आयोडिन की बात करेंगे तो यह तू पी और वाला होगा वक्रफट लेंड चोटी बोर्टेंड ज्यादा और ज्यादा तो आनसर आपके पास होगा पूर अल्लू अर्जुन ती एफ सी एल सी बी आर सी आई बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जिन बच्चों का आंसर और वह बिल्कुल सही है करेक्ट आंसर है आगे बढ़ते हैं अब इनेक्स वोचन की तरह यहां पर पूछा पूछा गया है अमंग दा फॉलोविंग कंपाउंड विच वन है सोटे सी सी एल बॉंड इसमें पूछा है कि वो कौन सा कंपाउंड है जिसमें सी सी एल बॉंड सबसे छोटा है कि वोलो वोलो कि एफ और अल्लू अर्जुन भी फॉर बल्लू राम सी फॉर कल्लू और डी पॉर डॉलक पूर करेक्ट आंसर बदाईए वह है कि आई टी जैट तुदाउजन ट्वेंटी का कोश्चन नहीं है भी सबसे छोटा सी सी एल बॉंड कौन सा होगा नहीं सी एफ का डिस्ट्रेक्शन नहीं होगा बिटा वह एफ एफ के बीच में जब दोनों के ओपर लोन पेर होते हैं ना तब आता है वो कार्बन के बाद लोन पेर हो इलेक्ट्रों नहीं है तो चलिए कंफ्यूज ना हूँ आप तो सब कराऊंगा टैंशन में ल सब मेकानिजंग कराऊंगा टैंशन ना लो अभी चै मीजिकल रक्षण पे आया नहीं हूं फिजिखल प्रॉबर्टी चल रही है बाद कि सब्कौराऊंगा řटैंशन ना लिजेँ बस आप بتाते रहो ती कुछ बच्चे सी आंसर दे रहें कुछ बच्चे डी आंसर दे रहें अब आप समझने कोशिच करिएगा क्लोरीन यहाँ पर सेम है यह जो कारवन है ना यह कारवन कारवन यह अपके बाद एसपी 2 कारवन और यह वाला जिस से कारवड कलोरीन कनेक्ट है यह भी हम लोगों यह मैंने आपको केमिकल बॉंडिंग में और बात पढ़ाइ थी कि बेटा बस्थ एज करेक्टर के से पर एस करेक्टर के बरने पर बॉंड लेंग क्या होती है सब्सक्राइब अब इस कॉंसेट को देखिए और आंसर बताइए कौन सा सही है जो आंसर आप दे रहे हो गलत है जो आप दे रहे हो गलत है आप देखोगे सर इसमें तो 33 पॉइंट परसेंट कारवन है यादि यह सब्सक्राइब और बिटल में सब्सक्राइब जितने अगता एस करेक्टर होगा तो कहेंगे बॉर्ड लेंट तुछ छोटी होगी ना और पॉर्ड लेंट अगर चोटी हुई तो यह देखना है कि आप यह बढ़ने पर बोल्ड लाएं छोटी होती है तो यह भी ऐस सब्सक्राइब अभी जो बच्चे आंसर सी या दे रहें वो गलत है इतनी गलती नहीं करनी है आप लोगों को अब भी गरेक्ट आंसर है आगे बढ़ते हैं भाई अब न्यूकिलोगिलिक सब्सक्राइब अब थोड़ा आ जाते हैं जो बच्चा पूसरा था कि सर से एसे इंटू रिएक्शन कराओगे या नहीं कराओगे चलो देख लेते हैं भाई तरा लेते हैं जरा देखें न्यू है तरा बजयरेक हैं साथ कैसे देखो हमारे पास a.m.1 reaction i unknown या कि इनका मतलब आ होता हैrament ì कि आ एक स्इसा मतलब या क्यों चौनच सब्सिट्यूशन और वन मतलब होता हिए परस्ट राड़ connection और फिर दूसरी हमारे पास क्या होगी सेंड तू है सनड तू का मतलब समझे का मतलब नूक्लियोफिलिक In a s का मतलब सब्स्टीजूशन और चू का मतलब वह सेंड ओर री एक्षिंद हैं अब मैं आपको छोटी सी बात किया रीक्षिंट होती कैसे हैं और कैसे कैसे इनको आपको डिफ्रेंशियेट करना है एक बात ध्यान नंग निए मिटा जी आपके पास कोई एलकाइल हलाइड होगा ठीक है एलकाइल हलाइड होगा और मैं यहां पर आर एक्स के बोंड को तोड़ूंगा पोजिटिव और प्लस के एक्स नेगेटिव ठीक है दूसरी वहार से निकल जाएगा यहां पर एन यू आर बनेगा और यहां पर एक्स नेगेटिव लेकिन दूसरे स्टेप में क्या होगा बिटा कि आर पोजिटिव जो कार्वोकेटाइन बनेगा उस पर आपके पास न्यूक्लोफाइल आएगा और फिर अटैक करेगा तो यहां बन अरॉङ से न बन वाली यह टू स्टेप में वही तो हम क्या करfirst point इंद अकरश कोपैट मेरा एक चोटा सा कोश्यान है है अगर मैं सौलमेंट लेना चाहूं भैंढ इस एक्षिन वे स्वेंट का यूज किया जाता है वह सौलमेंट कौन से होंगे विछ फॉलमेंट कौन से यूज होंगे पहला पॉलर या नॉन फॉलर प्रीज जल्दी से बोले चेट बोक्स में भाइश सॉल्वेंट दो टाइप के होते हैं पोलर और नोन पोलर इन में पोलर होंगे नोन पोलर होंगे और क्यूं होंगे उसके पीछे भी मैं आपको रीजन बताऊंगा फिर कि हाँ हाँ बिल्कुल सही बात एक बच्चा आ रहा श्रया वर्मा नोन पोलर आंसर दे रही है बहुत बढ़िया बेटा पोलर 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 नोन पोलर मतलब यहां पे आपकी जो भीड है इस भीड में कुछ गधे भी बैठे अभी अभी वो इंसान मने नहीं है प्लीज समंझने की कोशिश करिएगा यहां प और हेट्रोलिटिक लिवेज कप होता है जब आपके पास सॉल्वेंट पोलर होता है क्योंकि जरह देखिए हम लोग जानते हैं कि आर और एक्स में एक्स की इलेक्ट्रोनेंगिटिव टी आर से जादा है इधर पार्शल नेगीटिव इधर पार्शल पॉजिटिव इसको खीचेंगे तभी तो यह वाला बॉंड को भी करना हो तो हम चाहते हैं कि कोई यह अपनी तरफ और यह तभी पॉसिबिलिटी हो पाएगी जब आपके पास पार्टिकल कैसे हो पॉलर हो जल्ली से बोले वही चैट वोक्स में क्या आपको एबास समझ में आए की नहीं हाई ना चैट वोक्स मताइए वेटा क्या पॉलर सॉल्वेंट यूज होते हैं बात क्लियर हो गई हाया ना कि नहीं नहीं यह पॉलर प्रोटिक यह मैं बात में समझाऊंगा पहले पॉलर नोन पॉलर अभी भी आप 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 सा गलत दे रहे हो ना जब आप मुझसे आगे बढ़ोंगे पहले सही आंसर तो कि नहीं सर हमें पता है कि ओलर प्रोटिक यह पॉलर एप यूज होता है तो वहां घलती नहीं पुछ बत्य साइब तोड़ना है चाहे वह रियक्षन एसन वन हो और चाहे वह रियक्षन सेंट टू हो इस बॉल्ड को तो भी करना ही करना है यह पॉन्ड वीक कब होगा जब दोनों साइड में सॉल्वेंट पोलर होगा तो मैंने गागी वाइधर तो पोलर है और इधर भी स ये बात आपको समझ में आ गई होगी इसमें क्या है कि ये एक ही step में हुई ये reaction एक ही step में हुई तो इसी reaction पर क्या होता होगा बिटा जी इस reaction इस वाले step पर ही rate determine करता होगा तो हम कहेंगे कि यही एक step पर single step इसी को हम RDS कहेंगे या इसी को हम slow step कहेंगे जो कहना इस अकेले को ही कहूँ तो जब इसी reaction पर rate depend करेगा तो क्या मैं लिख सकता हूँ कि rate is directly proportional to concentration of nucleophile और into my concentration of Rx मेरा question यह है कि यह जो expression है SN2 reaction के लिए है और यदि यह reaction SN2 reaction के लिए होगा तो मुझे बताओ कि अगर मैं SN2 reaction में nucleophile की concentration को double कर दूँ nucleophile की concentration को double कर दूँ और Rx concentration को constant रखूँ तो rate कैसा होगा बिटा rate पर क्या होगा effect आएगा rate बढ़ेगा घटेगा कितने time हो जाएगा क्या बोला मैं कि भाई अगर मैं nucleophile को double करता हूँ और Rx concentration को सेम रखता हूँ तो rate पर क्या effect पड़ेगा इस वाली reaction के लिए SN2 के लिए कि बहुत बहुत बढ़िया बहुत बहुत बढ़िया बिटा दूसरी condition यह है कि मैंने nucleophile की concentration को क्या किया constant और Rx concentration को double कर दिया तब क्या होगा बिटा अगर मैं nucleophile की concentration को constant कर दूँ और Rx concentration को double कर दूँ तब मेरे पास rate पर क्या effect पड़ेगा बोलो कि बोलो भाई बोलो कि आप कहोगे सर इस बार भी तो डबली होगा आपने इसको constant किया इसने Rx को आपने तो आरेक्स कर दिया तो रेट क्या हो जाएगा वह सही यह भी सही है अब ज़रा प्लीज समझेगा जदी में nucleophile की concentration को double कर दूँ और Rx concentration को half कर दूँ मतलब आधा कर दूँ प्लीज समझने की कोशिच करिएगा अगर मैं SN2 reaction के लिए SN2 reaction के लिए nucleophile की concentration को double करता हूं और Rx की concentration को आधा करता हूं तो मुझे जल्दी से बताईए बेटा कि rate पर क्या effect आएगा बोलो नहीं नहीं हाँ अब सही answer आ रहा है constant same बिलकुल सही बात है बिलकुल सही बात है कि ओके ओके इरफान बिलकुल सही बात है अब ज़रा देखिए जब हम बात करेंगे इसकी पर SN1 की तो यहां पर दो स्टेप हुए एक में कार्बोकेटाइन बना एक में न्युकलोवाइल बना तो सबसे पहला काम क्या है कि यह कार्बोकेटाइन बनना ही बन जाएगा पॉजिटिव चार्ज आपके पास और जाएगा यानी क्यां वाला जो Step में यह हमारे पास स्टेप हुआ और यहां पर स्टे SUN के लिए मैं रेट के दो एक्स्प्रेशन लिखोगा समझेगा right इdest worry प्रपो्ष्ण to concentration of Rx या फिर रेट इडरी प्रपोर्चनल to कंसमेंन्टरेशाण ओव नॵिकलोफाइल ठीक्या और या फिर रेट इडर्य प्रपोर्चनल टू ऩ। कंसरेशन दून एक्स तो में और नॵिकलोफाइल इक सेडो परेशन आपके पास को सिण है कि इसमें याडियेटी वह स्लोइट स्टैप है यह आडियात है कि हमेशा कोई भी complex reaction में जो स्लोइट स्टैप होता है वही आडियात होता है कि बुलकर वैई इसमें वन टू थ्री में कौन सा एक्स्प्रेशन सही है कि फर्स्ट रियक्षन के लिए और यानिक इजी नहीं है पेटा अत्यांत इसको इजी बना देंगे हैं बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अब आप देखिए वन वाला करेक्ट है सैगिंड वाला एंड क्यों कि न्यूकल वाइल होता है उसका कॉंस्टेंट वान तो वन भी सही होगा और और भी सही होगा वन भी सही होगा थर्ड भी सही होगा बहुत ही चुनिन्दा बच्चे हैं जिनका दोनों आंसर करेक्ट हैं नहीं तो आदे बच्चे तो यहीं पर धेर हो गए अब मुझे बताईए बहाई जल्दी से कोश्चन नमबर मान अगर मैं यहां पर नुकिलोफाल की कंसेंटर्स को डबल कर देता हूं एसन वन रियक्शन में तो रेट पर क्या एफेक्ट पड़ेगा बोलो अगर मैं कि अगर मैं नुकिलोफाली कंसेंटर्स को डबल कर देता हूं तो रेट पर क्या एफेक्ट पड़ेगा एसन वन रियक्शन में पर देखना ना यह इधर देखो क्या इफेक्ट पड़ेगा भाई नो चेंज बहुत बढ़िया नो चेंज देख बिल्कुल सही बात है कि नुकिलोफाल को आप कितना भी बढ़ाव सर रेट उस पर डिपैंड करता है नहीं तो इसेम रहेगा बिल्कुल और देखो आगे अगर मालो नुकिलोफाली की कंसेंटरेशन को रख दूँ या कितना भी को कोई फरक नहीं पड़ेगा कहने का कर दूं तो रेट पर पarta गारा परेट का जलदी से बली में सा अगर कि अगर मैं एसने वन झांज में आर्प्स की डौ डबल करने तो रेट पर क्या फैक्स्स को जल्दी से बोब बॉक्स से कि वहाद बढ़िया भई कि डबल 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 ठीक है अब जड़ा धेखो भाई हमने एक चीज देखी हमने चीज देखी कि सर जब आप SN1 SN2 रिक्षण करा रहे थे ना तो एक चीज हमने कोममन देखी हमने लिए की सार एसन मनमे और स्थमें अर्ट इदर मैंने लिखा और इदर में इन लिख़्ा एसन टू कि दूसरा पहला पार क्या है हम कहेंगे कार्बो कर्टा ए N कार्बोकेटाइन इस दा इंटर्मीडियेट ओफ दिस रिएक्शन या ओफ दिस मेकैनिजम लेकिन जब हम बात करेंगे इधर एसन टूगी तो यहाँ पर हम कहेंगे दियर इज नो कि इंटर्मीडियेट फॉर्मेशन अकर इंटर्मीडियेट फॉर्मेशन अकर ठीक है भाई यह आपके बास मेरा कोंचर्ण यह है अगर मैं घर कंडिशन में अगर बैप कुछा casing कि इस WOW कि कि नहीं वह्यां सब लोग बटा करनर कर दीजेzar कर आंसर लिए कि इसमें ट्रांजीशन स्टेट कितनी बनेंगी एसन वन रियक्षन में कि बहुत बढ़िया वई कि जान लगना है पेटा कई बार क्या होता है कि कुछ में रियरेंजमेंट होती रहती है और नंबर ऑप कार्बोकटायन बनते हैं तो अगर मेरे पास कार्बोकटायन एन होंग आपी इसमें ट्रांजिशन स्टेट कितनी होंगी कि तो हमें बता है कि सार इसमें जब करेंगे तो जहां पर ट्रांजिशन स्टेट कितनी आएगी भी रहें वह आंसर गलत हो जाएगा कुछ रियक्षन सब्सक्राइब तोंगी उनमें रियर्णेमेंट होने के बाद आप यह कितने कार्बोकेटाइन बने तोटल आपको कार्बोकेटाइन पता लगजाएंगे उसके बाद आप देखोगे उसमें एक जोड़ना है तो तोटल ट्रांजिशन इस्टेट आएगी आप इसको डारेक्ट टू-टू मतलिखिए आप बस यह याद लीजेगा एन प्लस वन ट्रांजिशन इस्टेट होती है बोलो बोलो कि अब बोलो एक यह क्लिया रहे कि नहीं है क्या आप यह ट्रांजिशन इस्टेट वाला चीज पता लग गई बना वाई याद रहेगी यह बात अब जरुण देखो भई अब जरुण देखो ड़ी यहांपर कार्बौ कर्भोकाइन बना इसरई कर्भोकाइन मना तो जब यहां पर रियर्जमेंट विश्वारा या नहीं है बोलो रियर्जमेंट SN1 और SN2 में डोनों मेंसे किसी एक में होगी आपको बताना है कि सर कहा पर कार्बोगटायन बनेगा वहीं पर रियर्रेज्मेंट होगी तो हम लिखेंगे कि इफ पॉसीबल इफ पॉसीबल कि रियर्रेज्मेंट लिए पॉसीबल इफ पॉसीबल इपका और यहां पर जब आप फोर्ड पोइंट इखो लिखेंगे नो रियर्रेंजमेंट अकर नो रियर्रेंजमेंट कि आगा आपको फोट्प्वेंट समंझ में आ गया बेटा हाया ना क्या आपको यह बाद समंझ में आई की नहीं आई बहुत बढ़िया भई ठीक है अब जरा देखो भई अब आगे बढ़ते हैं लोग जैसे ही में फोर्ट पॉइंट पर आऊंगा फोर्ट पॉइंट पर आऊंगा तो रियर्रेंज्मेंट मुझे पता लग गई कहां कहां पर होती है मुझे बात बता हुए मान लोग नूकिलो फाइल आया वह नूकिलो फाइल अटेक कर रहा है किस पर वह अटेक कर रहा है कार्बो कंटायन पर केसा होता है वाट अप लोग जानते होंगे कि ट्राय गोनल फ्लेनर होता है और पंक्खे की पंखडी जैसा अब जब आपके पास तो नुकलोफाइल उपर से भी अटैक कर सकता है और नीचे से भी अटैक कर सकता है जहां उसका मन करे जहां उसका मन करे वहां से अटैक कर सकता है तो अगर यह पीछे से अटैक करता है तो हम कहेंगे यहां पर इनवर्जन भी होगा बोलो इनवर्जन भी होगा और यदि और फिर एकार्स दोनोई चीज़ होती है कि वेर्जन भी होता है और रिटेंशन इनकॉंप्रेशन रिटेंशन है इनकॉंपूंपुगरेशन अर्जला बोगे दोनों ही होते हैं यह बात आपको पता लग गई होगी अब देखो अब जरा देखांए जब हम sn2 reaction की बात करते हैं तो हमें पता है कि rx कोई है और nukleophile आएगा वो हमेशा पीछे से ही attack करेगा और सामने से cx निकलेगा तो यहाँ पर क्या बनता था एड़ी यू आर और प्लस के x नेगेटिव तो हम लिखेंगे ओलवेज रिटेंशन टेक प्लेस अगया और वेज परीड इनवर्जन टेक प्लेस इनवर्जन टेक प्लेस जल्दी से बोलो बेटा चैट बोक्स में क्या फिप्ट पॉइंट आपको समझ में आया की नहीं आया अब वाद बढ़िया भई आगए पढ़ते हैं जड़ा देखो यहां पर आगे बढ़ते हैं अब यहां पर मैं सॉल्वेंट की बात करूंगा सॉल्वेंट की बात करूंगा और एक फिलिंग के साथ प्लीज फिलिंग समझ येगा क्या वोला मैंने हम नूंक्रियोफाइल की नेचर की बात करेंगे अहो बिल्कुल सही है आप जड़ा देखो बेटा प्लीज भाई यह मेरे पात SN1 रियक्शन थी जहां कार्बोगेटाइन बना हुआ था अल्रेडी नुकलोफाइल ने अटेक किया यहां पर हमारे पास नुकलोफाइल को अटेक करना है और सेक्स को निकालना है मेरा कोशन आप से यह है यदि मैं दोनों नुकलोफाइल को कंपेर करूं नुकलोफाइल नेसेन टू कहां पर मैं जादा इस्ट्रोंग नुकलोफाइल लेना पड़ेगा आंसर देज़े चैट बोक्स में सोच कर देना अभी बताएंगे पढरयंगे आब पहले बताईए बोरणो दिसे भी करवाएंगा अगर ये नुकलोफाइल अलाग है और ये नुकलोफाइल लाग है तो मुझे बताना कि कहां पर मुझे श्रोंग नेना चाहिए यह सोच कर बताओ बिल्कुल कॉमन सेंस में आप होगे सर यहां पर तो आपके बास ओल्रेडी कार्बोकेटाइन बना हुआ है न्यूकिलोफाइल को सिर्फ जाना है और लग जाना है चाहे आप इस ट्रोंग लें या मोडरेट लोग क्या फरक पड़ता है लेकिन इस न्यूकिलोफाइल क ữ के पाद इतनी पावर होनी चाहिए कि इसके साथ लगे भी और जो लगराय वांधर को फ़्लेडी बहुत बढ़ करें अप्ली समझने की कोशिश करिएगा जब कभी कि आप लगो यह एनर्जी प्रोफाईल डाइग्राम हैं यह आपके पाद एनर्जी प्रोफाईल डाइग्राम है यहां पर मैं ने लिया और एक्स ठीक है और यहां पर मैं ले रहा हूं हो आप लोगों को बताए कि यह रियक्शन ऐसे चलेगी और ऐसे बनेगी ठीक है तो यहां पर जाके और पोजिटिव कार्बोकाटाइन बन जाएगा फिर आगे न्यूकलोफाइल अटेक करने आएगा वह बना देगा दूसरी कंडिशन में क्या है प्लीज समझने की कोशिश क देखे रिएगा कि मैं यहां पर ओएच माइनट एक स्ट्रोंग नुकिलोफाइल ले रहा हूं और और मैंने यह रियक्शन का इस्ट्राव स्टार्ट किया ऐसे एक ही ट्रांजिशन स्टेट बनाते हुए ठीक है अब मेरा कोशन यह है यहां पर एक सॉल्वेंट है यहां प दलुगा तो यह प्रोटिक सॉल्वेंट नूँगा प्लीस समझेगा उसके बाद हप्लस भी ओंगा और दूसरा पार्ट होता नेगिटिव वाला वह वाला पार्ट भी होगा स्ट्रस्व और एंड माइनस भी तो यह क्या काम करेंगी जो प्लोट कि शॉल्वेंट होता इस क Gd Cavana to版workers rekdo और जैसे ही स्टूंअ इस प्लस हो लेगा affecting अपनेगा स्ब्सक्राइब गया है सवruce जलदी से मताइए क्या मेरी आवाज आप लोगों सक सही सलामतं पहुंच रिए कि नहीं पहुंच जिया बोलो वो यार जल दी जैट वोक्स में क्या मेरी आवाज आप लोगों तक पहुंच रही है बैटा कि आप लोगों को मेरी आवाज पहुंच रही है बैटा ओके ड़न ड़न अब जरा प्लीज समझने की कोशिश करिये गर बैटा जड़ा देखें अगर मेरे पास पोलर्ड फ्रोटिक सोल्वेंट जिसके पास एच प्लस उसको कहते हैं तो इसके मैंने 2 और सोल माइनस है यह नेगीटिव चार्ज वो क्या करेगा और यह करेगा तो इसकी क्या होजाएगी जानी क्या यह रियक्षन कुछ इस तरह से लेकिन नहीं के säga वाला यहांपर यहांपर यह पूंच गया और इस зачем क्या कहेंगे एक्टिवेशन एनर्जी यह अपने केमिकल का इनर्टिक्स में पड़ी भी होगी इसको हम एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं हाँ या ना और आप लोगों को पता होगा कि जब जब कभी भी एक्टिवेशन नर्जी कम होती है तो रियक्षन उतनी फास्ट होती है बेटा अब ना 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 यहां पर एक्टिवेशन एनर्जी क्या होगाई पहले वहले थोडिया जादा थी वर् Tolkien ना भले कि दूसरी कंडिशन में क्या हुआ दूसरी कंडिशन में क्या हुआ कि अगर मानलों मैं यहां पर भी पॉलर प्रोटिक सॉल्वेंट ले ले लेता हूं तो मुझे पता है कि एच प्लस और सॉल माइनस इसके बाद दोनों चीज़ें होंगी तो मैंने देगा कि जो ट्रांजिस तो मैं जानता हूं कि वॉटर इस्टेबल देन वैस माइनस और तो जितना ज्यादा स्टेबल होता है उसके अनर्जी उतनी कम होती है तो यह रियक्शन इस पॉइंट से स्टार्ट ना होकर थोड़ा नीचे स्टार्ट होगी क्योंकि एनर्जी और कम हो गई जितनी ज्याद स्ट्रेट इनर्जी के अंदर पॉलां प्मक्रोट जोगा प्रोटिक उंदेर उसके अंदर स्टे ऑपनातर प coalition के अंदर तो नरियाख्शन के औडर तो बिल्कुल सही बात है कि सर एक्टिवेशन इनर्जी पहले से घट बढ़ गई तो रेट क्या हो गया स्लो हो गया बहुत बढ़िया है यही कारण है कि SN2 में में क्या लेता हूं पोलर एप्रोटिक सोल्वेंट यहां क्या लूँगा पिटे सिक्स पॉइंट में है आं पोलर SN1 में पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट इस यूज़ एंड शिक्स पॉइंट यहां में लिखेंगे पोलर एप्रोटिक्स तॉल्वेंट इज यूज़ जल्दी से बोलो six point क्या clear हो गया कि नहीं हो गया भी टाप लोगों का six point आपका clear हुआ कि नहीं हुआ दोनों mechanism में SN and SN2 में क्या आपको यह बात clear हो गए कि polar product solvent इदर क्यों लेते हैं और इदर क्यों नहीं लेते बोलो कि बेटा यह चैप्टर क्लास 12 का है वैसे अगर आपको ने organic थोड़ी बहुत पड़ी हुई होगी तो आप पढ़ सकते हैं और यदि आपने organic छेड़ी नहीं है कुछ पता ही नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं आपको वेट करना होगा आपका भी नंबर आएगा दान है भाई डान है ओके प्लीज समझने की कोशिश करिएगा मैंने आप दो एनर्जी प्रोफाइल डाइगराम बनाए एक बनाया एक बनाया एसेंट टू में मैंने आपको बताया कि पोलर प्लोटीक्स ओल्वेंट जमने एसेंट में रियक्शन में ले रहा था तो एक्टिवेश एसेंटेर क्या हो गई कम और वह गई और यदि एक्टिवेशन इनर्जी यहाँ बढ़ेगा यहां पर मैंने देगा कि यह पॉलर प्लोटीक्स्वैंट लेकर गया देखो एस प्लस लेकर गया ऑट पोलर प्रोटिक इदर ले कर गया तो उसने एक्टिवेंशन इनर्जी को बड़ा दिया रेट स्लोव लो हों गया रेट स्लोव होने के वज़े से क्या हुआ हमने डिसाइड कर लिया की पोलर प्रोटिक सोलेंट सिर्फ पमे में एसन, मन में लेलाएelnा की 선 two में बोलो बोलो अधित्या क्या मेरी आवाज क्लियर है चलिए आप लोगों क्लियर हो गया होगा कि मैंने पॉलर प्रोटिक और पॉलर एप्रोटिक दोनों चीज़े एक्स्पेंड कर दी हैं अब हम बात करेंगे कुछ कहानी की कि वह कौन से compound है जो s1 देंगे और वह कौन से है जो s2 देंगे फ्लीज समझने कुछ करिएगा वह कौन से जो s1 देंगे और वह कौन से s2 देंगे प्लीज समझने कुछ करियेगा प्लीज यह बहुत important note point है वाई जो आपको याद रखने है थेवन पॉइंट जो एलकाइल है लाइड हिद्नी में लिख मारों बई जो एलकाइल है या दो आलकाइल है लाइड या इंग्लिश में लिख देता है यार दोज अलकाइल है राइड वीच कैन फॉम वीच कैन फॉम स्टेबल कार्बोकाटाइन टेबल कार्बोकाटाइन गिव SN2 रियक्शन SN1 रियक्शन वरी SN1 रियक्शन दूसरा है 7.2 ऐलकाइल है राइड वेर इस्टेरिक हिंड्रेंस इस्टेरिक हिंड्रेंस इस लेस्ट ओन एल्फ़ा कार्बन गिव SN2 रियक्शन प्लीज समझीएगा कैसे कैसे मैं आपको इसके ऊपर कोशन कराऊंगा और कैसे कैसे आते हैं जैसे मानलो की आपर मैं बहुत सारे निखाऊंगा वहीं आपको देखना हैं कि एक कंपाउंड है आप क्या काम करोगे यह हमारे पास एलफा कार्बन तो जो चीज देखो अगर आपको कि लिए देखना है तो आप इस यह फटाना और इस यह फटा होगे तो आप देखोगे कि बनने वाला कार्बोकटाइन कैसा है आप लेखा कि बनने वाला कार्बोकटाइन रिडाइन और रिटीकरि कार्बोकटाइन क्या होता है पीटाजी क्लियर क्लियर कि ठीकर करम पूटान क्या होता है और यही रिख बलू हुआ तो अपके पास SN1 reaction दे सकता है लेकिन मैंने का कि क्या मैं इसके उपर SN2 reaction करा सकता हूँ तो मैंने एक चीज देखी वही मैंने देखी कि जब मैं यहाँ पर इसके SN2 reaction कराने चला गया तो मैं 3 degree alkyl halide को ले रहा हूँ मैं न्यूकलोगाइल के साथ पीछे से attack करूँगा तो मुझे इस्टरिक इंडरेंस इतना ज्यादा मिलेगा कि पीछे से attack करने का मेरे को मौकाई नहीं मिला जब मैं पीछे से attack नहीं कर पाऊंगा तो मैं क्या लिखूंगा नो reaction क्या लिखूंगा नो reaction लेगिन अगर दूसरी कंडिशन ऐसी है कि मैंने लिखा सी एस्टरी सी एल और मैं यहां पर लिखता हूं न्यूकलोफाइल मैं रखा कि कार्मन के साथ छोटे-छोटे लगे हुए हैं जो ज्यादा इस्टरिक इंडरेंस क्लियर नहीं करते नहीं करते तो पीछे से अट्यक करेंगे तो हम क्या कहेंगे और नूकलोफाइल सी एस तरी बन जाएगा यानि यह बात क्लियर हो गई कि इसको चाहिए लैस्टेरिक इंडरेंस और इसको चाहिए स्टेबल कार्बोकाइन बना सकते होंगे वह एसन वन रियक्षन देंगे और बेटा जी जो आपके बना पास कि अब बताऊंगा मैं सब इस्टेरिक इंडरेंस बढ़े बड़े दिख रहे हैं भीट भार दिख रही सी को इस्टेरिक इंडरेंस कहते हैं जल्दी वह पड़ो बेटा जल्दी क्या यह क्लियर है कि नहीं और यह एक लिए तो आप जराब कुछ खुंस का आंसर यहां पर मैं कुछ कार्वोगटाइं लिखूंगा जिर के बारे में कोशन भी करूंगा कि यह एस एन वन देंगे या नहीं देंगे ठीके भाई कि अगर कि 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 देखो विट आप जल्दी से जल्दी से देखें यहां पर कोशन करना आपको देखो जैसे मुझे यह आपके पास यह स्पीसीज है सबसे पहला काम क्या कि हमने यह वाला कार्बन देखना है अगर मुझे यहां पर कार्बोकाटायन बना तो स्टेबल होता है और यदि यह स्टेबल हुआ तो हम क्या कहेंगे कि सर यह यह सेन वन रियक्षन को दे देगा फिर मैं कह रहा हूं कि यह कार्बन पर आप देखोगे तीनों तरफ जसके तीनों तरफ है पीछे की तरफ वह बड़े बड़े गुरूप लगे हुए मिधायल गुरूप यानि भीडबाट ज्यादा है इस्टेरिक इंट्रेंस बहुत ज कहेंगे कि यह आपके पास रियक्टेंट ऐसा है जो एसन तो नहीं देगा ठीक है अब बढ़ते हैं आगे आगे हमने यह देखा कि जैसे में स्यल को अटाऊंगा तो मेरे पास एक कार्बोकर टाइन मनेगा सी एस तरी और सी एस तरी पॉजिटिव चार्ज जो की टूडिकर स्पीकार्ण दीकर्ण औरा हम लोग जानते की इस लोगा का फूज यह अन्ड चार्ण देगा यहां पर एक कार्बन में इस कारवन पर एलफा वाले कार्बन पर दो साइड शीयस्ति दी लगें लेकिन एक साइड छोटा सा एच भी लगा हुआ है यदि न्यूकिलोफाइल अटक करने आ जाए तो न्यूकिलोफाइल हाइड्रोजन वाली साइड से तो अटक करी सकता है ना भाई जिदर छोटा गृप है यानि इस स्कों अटक करने की जंगहां मिल रही होगी तो हम क्या कहेंगे कि यहांपर अशरी कंडिशन की आप ने देखा कि सर यह अगर इसमें कार्वोगतान बना कर देखता हूं तो यहांपर मेरे पास सी एस्टू पोजिटिब चार्ज और यह चार्पकर ना आपके पास unstable है यदि हमारे पास unstable कार्बोगटायन है प्राइमरी आंस्टेबर कार्बोगटायन है जिसको कोई रेजोनेंस वगेरा भी नहीं मिल रहा तो हम कहेंगे तो हम कहेंगे sn2 reaction हो जाएगी जल्दी ते बोलो चैट बोक्स में बाई क्या इन तीनों एलकाड हेलाइड के बारे में आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ कि जल्दी बोलो बेटा कि क्या ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ कि क्लियर है कि नहीं है हाँ या ना डान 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 बहुत बढ़िया आगे बढ़ते हैं जड़ा देखिए अब हमारे पास यह एलकाइल है मैंने देखा कि यार एसनवन चेक करता हूं कि एसनवन होगी या नहीं होगी मैंने देखा कि पहले इस यहल को अटा के देखो यहां वाले से देखो यहां रियारेख्सन कोलगे स्टेबलाइज है रेजोनने स्टेबलाइज बहाएक तो यहां पर SN1 reaction हो जाएगी लेगे लेकर हम SN2 की बात करें तो यहाँ पर SN2 भी हो जाएगी क्यों? क्योंकि इस वाले कारवन पर स्टेरिक इंडरेंस कम है छोटे-छोटे दो हाइडरोजन ही तो है तो यहाँ पर पीछे से टैक होगा CL भी निकल जाएगा तो जो बच्चे यह समझके चलते हैं कि सर क्या प्राइमरी अलकाइल हलाइड कभी भी SN1 reaction नहीं देते तो उनकी statement अलवेज अगर लगाएगी किसी statement में तो वा गलत हो जाएगी कई बार ऐसा होता है कि प्राइमरी अलकाइल हलाइड भी SN1 reaction देते हैं यदि वो कार्बोकेटाइन स्टेबल बना सकते हों तो जैसा कि यहां पर बनाया राइट तो यहां पर कहेंगे कि SN1 reaction तो हुई हुई यहां पर SN2 reaction भी हो जाएगी ठीक है बहुत बढ़ी आपि अगरा देखो जब हम बात करेंगे इसकी बात इस वाले अलकाल हलेट की बात तो मैंने CL को उटाया यहां पर कार्बोकेटाइन मना कर देखा CS2C है फिर मैंने लिखा CS2 और CS2 पोजिटिव आप ध्यान से देखिए डबल सिंगल सिंगल टू टाइम्स आया यह डबल बॉंट उस कार्बोकेटाइन के रेजुनेंस में नहीं है यानि कहेंगे उस कार्बोकेटाइन को स्टेबिलिटी नहीं मिल रही है तो इसको हमने क्या कहा कि यह जो कार्बोकेटाइन है यह अन्स्टेबल कार्बोकेटाइन है और यहाँ पर PAN हुआ तो क्या मैं कहूंगा कि यह SN1 reaction देगा बोलो यार आप कोगे नहीं सर जब stable कार्बो गटाएं नहीं बन रहा है तो SN1 reaction भी नहीं देगा लेकिन अगर यह न्यूपलो वाइल पीछे से टैक करता है तो मैंने देखा कि alpha वाले कार्बन पे chlorine के just adjacent वाले कार्बन पे इस्टेर हिंड्रेंस तो कम है हाइड्रोजन लगे हुए वहाँ पर छोटे-छोटे पीछे से टैक कर सकता है तो क्या यहां पर यह SN2 reaction देदेगा चैट वोक्स ने बताइए विटा क्या यह दोनों के दोनों कंपाउंड आपको समझ में आए कि नहीं आए बहुत बढ़िया ब बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया डान है डान है ओके महावीर आरियन चलिया आगे बढ़ते हैं अगर आदेखो इन कंपाउंड के बारे में देखते हैं जब मैं स्विएल को हटा हूंगा तो मैंने देखा कि सीएस्ट्री ओ सीएस्टू पॉजिटिव यह कार्वोगटा स्टेवल कार्वोगटायन कहते हैं by प्राइमिय कारवोगटायन तो हम कहेंगे बढ़े रीक्शन को देगा और यहां पर थे कार्वन पे इस्टर के हिंडरंस कम तो न्यूकलिओ फाइल यहां पर अटैक भी कर सकता है स्यल को निकाल भी सकता है तो यह sn2 reaction को भी देगा यह नीचिए और दून कर करो देगा तो पता क्योंते कि चार option से उंसे कि से लगा देगा वह पुशे का कि कोंटो सा यरा या यह फिर ऐसा पुश लेगा तीं चाहर देगे कि तु सिर्व और सिरस्पों स्कर्ण्डि थी शया one देखा कि वो कोई ऐसा पता इसा जो सिर्वाइवस देगाने तो आपको यह पताऊना चाहिए एलकायल है आलाइड को देख कर कि कौन सा जेता है और i Кoen से सनट्व देता राइच बहुत बड़ी अकल दो Νान्यो का इसकी इस पर सुनिए कर्बोकर्टाइन ने और च्च च पोजिटीन चार्ज पर यह बार दूर रह गए कि तो इसको यह नहीं नहीं सब्सक्राइब नहीं नहीं करते चाहिए यह कार्बोकर्टाइन आपके पास ऐंस्टेबल हो गया तो मैं सब्सक्राइब क्रोस और यदी आप के लिए तो आपको कुछ नहीं कितना है बीडवार कितनी है आप कोगे सर बीडवार तो बहुत थोड़ी है अट्रैक करेगा निकल जाएगा तो मैं कौँगा कि only SN2 reaction देगा बोलो यार हाया ना ऐसी तो होगा ना आप कोगे सर अब हमें समझ में आ गया पांच मिनट वीडियो को पीछे कर लो दुबारा मैं ही बोलता मज़े रहूंगा मेरे स्थार पर सक्तिमान नहीं आएगा ठीक है बिल्कुल जो मैं बोल रहांगा उसको सुन लेना है हBER मता हुआ है है आगे बढ़िए आगे बढ़ते हैं आप जर आब बात करते हैं इसकी इसकी बात कर लेंफ़ Amen तो मुझे पताइए चाइए यहां पर ये बेंजाइल कारइण बता आप ऑगान आपको यह सर ब्रेंग दूँए पिक्चर के बाद बस दो कंपाउंड रह गए यह कारवोकटायन को बेंजीन का रजुनेंस मिलेगा क्या बोलेंगे इसको यह स्टेबल कारवोकटायन है तो क्या कहेंगे यह से लिएक्शन देगा ना आपको भी बिल्कुल सही और नुक्लियोफाइल की बात करूं अट्यक्ति अटाइक रो पीछे से देखा कि दो हाइट्रों दो छोटे-छोटे हैं पीछे से टैक हो सकता है तो चाहर हम कहेंगे कि यह तो सर SN2 भी देदेगा यह तो एसे टू भी देदेगा अब बात करते हैं किसकी भाई इसकी देखा अब जड़ा देखो यह मेरे पास SP2 hybrid कारवार में इसके मैं दो रिजन दूँगा आपको पताए कि यह SP3 है यह SP3 से मनलब है न यह SP2 है तो बेटा यहां पर एस करेक्टर बढ़ा बोर्ड लेंग क्या हो जाएगी छोटी समझ जाना बोर्ड लेंग छोटी तो बोर्ड क्या हो गया मजबूत तो बोर्ड मजबूत हो गया तो CL टूटे गाई नहीं नूगलो वाईल पीछे से कितना भी अटेक करता रहे तूटे गाई नहीं तो एक बात जहां दखना नोट point nucleophilic substitution reaction चाय वो SN1 हो और चाय SN2 हो डू नोट अकर यह ड़ज नोट अकर और एस्पी टू हाइब्रिड कार्बन एक ठीक है अगर इसकी जगह पर यह भी होता नहीं है विनाइल क्लोराइड चीह टू सीह टीयल तो यहां पर भी नहीं होता क्यों क्यों क्योंकि यह क्लोरीन एस्पी टू हाइब्रिड कार्बन से कनेक्ट है तो हम कहेंगे कि यह कंपाउंड ना तो SN1 देगा और ना SN2 देगा ठीक है ना अब जड़ा देगो विटा अब जड़ा देखो वई आगे बढ़ते हैं यह एक यह कल्लू से कालिया जुड़ा है कल्लू से कालिया जुड़ा है तो देखो वाई SN2 तो इसलिए नहीं होता क्योंकि 3D कार्बन पे क्या होता है विटा 3D कार्बन पे आपके पास इस्टेरिक इंड्रेंस इतना ज्यादा होता है कि न्यूकिलोफाइल पीछे से टैक करी नहीं पाता तो SN2 रियक्शन तो यहां पर नहीं होगी तो SN1 रियक्शन देखो यहां पर नहीं होगी रिजन बताइए क्यों क्योंकि देखो 3D कार्बोकर टायन इस्टेवल तब माना जाता है जब वह प्लेनर भी हो क्या हो वह प्लेनर भी हो यहां पर यह कर्बो गटाकर क्लोरीन हटता है क्लोरीन हटने के बाद पोजिटीव चार्टा जाता है तो यह रिंग वाला कार्बोगटायन कि यह हाइली अनस्टेबल होगा हाइली अनस्टेबल बुअ और यहला निमा दिनी कोद टाइन जिड moment हों मों कहेंगे कि आपर एं टू रीक्षन और सिरुमज वन डोत नहीं एसन यूंत डोनुहीं नए आपर कि लोयी हुआ है मैँ उस्ट है तो यह सुनों जिनको भी डाउट है पीवाइट वगेरा पे चैप्टर वाइज वगेरा पे यह आपको बताता हूं जितना और्गैनिक एमेस्ट्री मैं पढ़ा रहा हूं ना तो हर चैप्टर में अलकोल की रियक्षन भी आती है अप्टर में ये य कुंटेनिंग फंक्ष होंगे लोजिक पता होंगे ठीक है तो अभी तो मेकनिसम क्लियर हुआ था अब आगे देखना इसमें बहुत सारे पीवाई क्यों है एडवांस के पीवाई क्यों जो आप बहुत आसानी से कर लोगे ठीक है अभी थोड़ा ब्रेक ले लेते हैं 20 मिनट का मिलते हैं ठीक है इसलिए कुछ खाना वाना खाली जाब लोग है चलिए बाई मिलते हैं ब्रेक के बाद झीवाई झाल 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 आप लोगों को मेरी आवाज सही सलामत पहुंच रही है कि नहीं किया मेरी आवाज आप लोगों को आ रही है विटा जल्ली से चैट बोक्स में लिखिया वाई क्या मेरी आवाज आप लोगों तक पहुंच रही है यस और नो ओके डान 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 चालिए भाई स्टार्ट करते हैं हम देखिये भाई थोड़ा सा में और चीछ समझाना चाहूंगा आपको वेल्कम बैक सब लोग आ गये स्टार्ट करते हैं जल्ली से बिटा सभी समय पर आजायेंगे अंकेड अभी सभी समय नहीं है ओके ड़न चलिए वाई मेरा आपसे कुछ कोश्चन्स हैं पर आपको प्रोड़क्ट बनाने हैं पतलब एक नुक्लोफाइल दूसरे नुक्लोफाइल को सब्स्टिटूट करेगा और आपको प्रोड़क्ट सब्सक्राइब बनाते जाना है ठीक है जैसे देखी माल लीजे आपके पास यह स्टू और सी है आप इसकी रियक्शन करा रहा होगे बिटाजी के साथ और एंडी सीन के साथ आप लोग जानते की अलकली मेटल का सॉल्ट है अलकली मेटल के सॉल्ट क्या होते हैं आइनिक होत सबढ़ेनास तो मुझे बात बताइए साइनाइट ओर एंडी फिलस में निउगलो फाइल कौन हुआ आप को होगे सर नुगलो फाइल कार्बन और कार्बन ट्रिपल नाइट्रोजन इधार लोग पेर इधार लोग पेर और साइनाइट का एक्ट्रॉल इस्ट्रक्चर है व थो रास्ते कार्म नर्ट करें टेक करें जल्डी से सब्सक्राइब को डूं से इटाइक करेगा या जाफ की से डूरा को बेटा को जल्ली से बताईए भई कि अरे बोल दो हाँ तर कार्मन की अलेक्टरो नेगिटिविटी कम होती है कार्मन अच्छा अलेक्टरों डोनर होता है तो कार्मन भईया इधर अटेक करेंगे कल्म भईया यहां से निकलेंगे और पॉजिटीव इसको निकले ले लेगा और इने यह यह देश का सुद्व टाटा नमक बन जाएगा प्लस इज़र जब हमारे पास चाइन जोड़ोगे तो हमारे पास ऐलकाइल साइनाइड बनेगा यह यह एलकाइल नाइट्राइल कहते हैं बहुत बढ़िया वटा कार्वन की साइड से टेक लोगा बढ़िया अब जड़ा देखिए प्लीज मनों मेरे पास एकसान है किया है और स्टिय। मैं इसकी reaction करा रहा हूँ AGCN के साथ अब मैं AGCN की बात करूँ ना AG में AG के जो compound होते हैं मतलब transition metal के जो compound होते हैं वो basically क्या होते हैं Covalent Nature की होते हैं अब Covalent Nature की होंगे तो हम लोग क्या कहेंगे कि यहाँ पर AG ने C के साथ bond बनाया सी ने आगे nitrogen के साथ bond बनाया और nitrogen के पास एक लोण प्यारों इलेक्ट्रॉन है देखो यह आइनिक compound नहीं है यह बहुंद तूटेगा नहीं पहले से नहीं तूटेगा बाद में तूट जाए तो अलग बात है हम ने देखा कि अगे सिर्फ नाइड्रोजन के पास लोण फ्यारों एलेक्ट्रॉन है तो आप कहिए नाइट्रोजन यहां पर क्या हो जाएगा बैटर नुक्लियोफायल जब बैटर नुक्लियोफायल होगा थो एन की तरह से अटेक करेगा कल्लू भाट कि लेंगे एजी प्लस इसकालिया को पकड़ लेगा और PPT बना लेगा क्या एजी प्लस इसकालिया को पकड़ लेगा और साथ में बनेगा CS3, CH2 और NC आइसो नाइट्राइल बनेगे जल्दी से बोलो बेटा क्या ये रियक्शन आपको समझ में आ गई बेटा बहुत बढ़िया नाइट्रोजन अटेक करेगा बिल्कुल करेक्ट है क्या आपको ये दोनों रियक्शन समझ में आ गई के सी एन और एजडी सीन के साथ रियक्शन बेटा मैर रिवीजन छोड़ो चीज़े तो डिटेल में चल रही है ठीक है बस वन शोट चल रही है कि एक टाइम पर मेरी पढ़ानी के पैसिटी और आपकी पढ़ने के पैसिटी दोनों इनकलाइन हो बलग सेम फ्रिक्वेंसि में आ गई है ठीक है बहुत बढ़िया भई आगे मेरे पास ये रियक्शन है मालनों मेरे पास किसके साथ कराओंगा या उसकी जहाँ पर क्या होगा न नो टू ठीक है अब जड़ा मुझे एक बात बताओ बिटा पूछा जाता है कि भाई जो आपके पास प्रोडक्ट होगा उसमें किस-किस बीच में बॉन्ड बनेगा किस आप देखिए हमें पता है कि यह भी अलकली अलकली मेटल का सौल्ट ऑर यदि यहांपर आइनिक होंगे तो मैं क्या कहुंगा कि एनने पोजिटिव अलग और यदि मैं नोटू माइनस का इस्ट्रक्चर बनाओ तो आप देखोगे नाइट्रोजन डबल बॉंड ऑक्सीजन ओ माइनस यहां भी लोन पेयर यहां भी लोन पेयर और भाई इधर भी लोन पेयर हैं मुझे यह बता हो अगर मैं ऑक्सीजन और नाइट वाली साइड से जल्दी से बोलो बेटा और ऑक्सीजन वाली साइड से यह नाइट्रोजन वाली साइड से अ कि कि अ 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 कि कुछ बच्चे पिरोडिक टेबल का डाउट पूछ रहे हैं एलन रोसो स्केल 0.359 है ना इंटू में जैड इफेक्टिव का स्क्वाइर अपोन में आर्कोवलेंट का स्क्वाइर यह यह आपगे बाद एक्वेशन होती है है ऑके नाइट्रोजन अटैक नहीं करेगा जिनका अशन नाइट्रोजन अटैक है वेटा देखो एक क्या है कि अगर आप इसके दो रेज़ोंटिक स्ट्चर बना कर देखना चाहते हो तो यह इलेक्ट्रोन इजब रेजोंटन जाएंगे तो इलेट्रोन उटकर इदर आज नेगीटिव चारज भी आ गया तो जिस पर नेगीटिव चारज पहले से होता है ना वह चाहता है कि कि सब्सकिन अपने ऊपर से जब दनाना चाहता है कि टास्यृ में घरके तरब आट परए stretched कि करिये ंठर करेंगे तो इधर-C और अपके पास psych केण आपका comprehensive type का question बन सकता है यहां से ठीक है तो यहां पर कहेगा कि एक compound मेना एक वाई कंपाउंड मेना एक्स और वाई में कौन-कौन से बहुंड होंगे तो हम कहेंगे यहां पर होगा आपके पास यह प्रोड़क्त होगा बिटाजी और यदि मेरे पास मान लीजे अगर मेरे पास यह एक्टेंट है एक यह सी जवर ने नाइटरोजन के साथ बोन बनाया होगा और इधर दबल ओक्सीजन इधर कोडिनेट और ओक्सीजन रहा होगा बोलो यार आपको जोड़ी बात तो ऐसी ही है यह पर सोरी इसको ऐसे नहीं इसको ऐसे मानना एग अगर और यह बात बिल्कुल क्लियर है कि इस बार नेगिटिव चार्ज नहीं है तो मुझे इस बात बताओ बैटा ऑक्सिजन अच्छे से इलेक्ट्रोन देगा यह नाइट्रोजन अच्छे से इलेक्ट्रोन देगा वोलो वो कि बोलो बैटा जल्दी से आंसर दीजे आंसर नाइट्रोजन ज्यादा लेक्ट्रोनेगिटिव होगा या औक्सिजन एक बच्छा कह रहा है कि सर आप इतने मोटिवेटिड क्यों रहते हैं अगर हम दिमोटिवेट रहने लगे ना तो हमसे दस टाइम गुना दिमोटिवेट तुम हो जाओगे ठीक है तो सब कुछ तुम से है तुम भी मोटिवेट रहो इसलिए हम भी मोटिवेट रहते हैं ठीक है हम से मत पूछा करो कि हम मोटिवेट क्यों रहते हैं बस यह समय करो कि सर मोटिवेट इसलिए क्योंकि हमें करना चाहते हैं मोटिवेट हमें गिवप नहीं करना है ठीक है ओल बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया नाइट रोदर भाईया की एलेक्ट्रोनेगटीटी कम है अटेक करवाओ इधर सीरियल भाईया निकल जाएंगे और एजी सीएल के साथ पीपीटी बनेगा यहां पर प्रोड़क्त बना वह बना एजी सीए द्री और यहां पर बनेगा और साथ में एजी सीएल का पीपीटी बन जाएगा अब जड़ा देखो बेटा अब जड़ा देखो अगर वह आपको ऐसे कोई रियक्टेंड दे दे सीएस त्री सीएच टू ओएच अमरित से शुरू करेंगे बहुत देर हो गया अमरित का नामी नही करने के आखिंटो आपने एक्स बनाया और एक्स बनेगा उस एक्स की आ रहे हो तो आपने जैन मनाया ठीक है आपने बेटाजी इस एक्सकी रियक्षण अर्व है कि एजी एन ओटू के साथ बनाई करी तो आपने एफ़ अलु अरजुन मनाया और आपने पेटा जी एक्सकी रीक्षण एजी तो आपने बल्लू राम तो ऐसा पहराग्राप दे सकता है और फिर उसको पर एक दो कोशन पूर सकता है वो क्या कहेगा बेटा वो कहेगा कि भाई जो एक्स है ना एक्स के अंदर जो मंटिपल सेलेक्टिवा कोशन भी अगर आ जाए एक्स बताइए क्या होगा या फिर एक्स के अंदर कार्बन के साथ पिछने बॉंड बनाया होगा आप कहोगे सर आप कहोगे सर एक्स के साथ सबसे पहली बात तो यह कि अम्रित में जब सब्सक्राइब तो यह डार्जन रियक्षन बन जाएगी और प्रोड़क्त हमारे पास क्या बनेगा सीएस्ट्री सीएच टू और सीयल बन गया फिर हमें पता है कि एजी सीएन में से एजी और कार्बन वाला पूंट तो तूटेगा नहीं अटैक नैट्रोजन की तरब से हो पर बनेगा थी एस त्री टू टू ऐसे बन सकता है कि केस दिया बिलूल अलग अलग हो जाएगा तो अटैक कार्बन की तरफ से होगा तो सर इधर कार्बन कार्बन बनेगा ठीक है फिर यहां पर अगर आप देखोगे तो यहां पर एजी और ऑक्सियन का बीच का मोंड बना एंड डॉबल बोंडों कार्बन ओक्सियन बोंड बन गया जल्दी से बताएं बेटा क्या आप लोगों को अब बोलो एक बच्चा कह रहा है कि सर पढ़ाना तो सीख लो हां बेटा तुम से ही सीखेंगे यह कार्बन की स्मेलिंग पता है तुम्हें जल्दी बोलो बेटा हमें लगता है कि तुम्हें जाता अच्छा पढ़ाना आता है ठीक है तुम्हें काम करो वीडियो बंद करो और अपने पापा को पढ़ाओ तुमने अगर उनको सिखाज समझे लेना हम तो सीखी जाएंगे बोलो बोलो बेटा है क्लियर है कि नहीं है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी हद कर दिया आप लोगों ने सही सीख लिए अब आगे बढ़ते हैं बाई कोशन नमबर आपके बाद सामने 17 और यह आईटी में 2014 में question आया हुआ है का गया है कि in sn2 reaction the correct order of reactivity for the following compound यह दिया यह फराना धिमकाना दिया and so on दिया अलू बलू कल्लू और डलू यह चार option दिये हुए करेक्ट आंसर देख कर पताई यह मैंने अग्समझावागा आपको बहुत अच्छे से करा दिया है तो जल्दी से बोलो करेक्ट आंसर अलू वलू गलू कि सब निकलते हैं जाव यह समझा करो वेटा कि तुमसे एकजां नहीं निकलेगा एक तुमसे निकलेगा अभी नहींग महीने बाद अगले टैंप मेरे निकलेगा अपने आपको कमजूर मत बात मानो पेपर है वो पेपर तुम जीते जागते इंसान हो ठीक है तुम्हें उस पर कलम चला नहीं ना कि वो तुम्हारे उपर आके चलेगा हिम्मत रखो बस चलो भाई तो करेक्ट आंसर आपके पास होगा कि सर जहां एसे नटी रियक्शन वहाँ पर जाद अच्छे से होगी जहां पर हिष्टरिक इंटरेंस सबसे कम है तो सबसे जहाद यहांपर होगी फिर इस्टरिक इंटरेंस रोड़ा ता पढ़ गया फिर टू डिगरी इधर ठ कोई कोशन बचेंगे नहीं बचेंगे यह बात हम जानते हैं आगे बढ़ते हैं कि आगे बढ़ते हैं रियक्तिविटी ओफ गीवन हैलो एल के इस टूफ नुकलो फाइल की नूकलो फाइल इनसे रियक्षर करना चाहता है साधी करने के लिए आम मंतृत कर रहा है तो वह आप के साथ है क्योंकि हमें पता है यह यू आ है रही हमें पता है कि एक तरफ आ रहां एक तरफ आर्भी आर्वन मैंने इसकी उप्रोबर्टी में भी समझाया था कि यह जल्डी टूटे गा यह जल्ली से यह बनेगा कार्वो कंटाइन बनेगा कि नहीं मनेगा ऐसे पिटा जी यह बोन आपके बाद थोड़ा सब मजबूत हो जाएगा यह और मजबूत हो जाएगा यह क्या होगा रीएक्टिविटी वाला मैंने कोशं कर वाया था ए पोर अल्लूर जुन करेक्ट आंसर है घिग फोर बंदर जो आंसर दे रहे हैना वह गलत दे रहें और एक आज बच्चा नहीं है बहुत सारे बच्चे जो फी फॉर बंदर दे रहे हैं तुम लोग गधों से बंदर बन चुके हो हाँ एक करेक्ठ है एक करेक्ठ है भई कि आगे बढ़ते हैं ओहो कि डडिक्रीजिंग ओडर और रियक्तिविटी ऑफ फॉर्मिंग कंपाउंड टूर्ड नुक्लोपलिक सब्सूजिजन एक्शन एसेंड टू आपको मैं एक बात बताओं आपको मैं एक बात बताता हूं यह कॉंसेप्ट में सेप्टेमबर तीन दो कि आप समझने की कोशिश करिएगा मानलो मेरे पास तीएस थ्री तीएस टू और सी यह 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 मैं इसकी reaction किसी nucleophile के साथ करा रहा हूँ वो nucleophile तीनों के तीनों same nucleophile है question में यह है कि यह reaction आपके पास primary alkyl highlight कर रहे है तो reaction तो SN2 हो रही होगी right or wrong reaction SN2 हो रही होगी तो भाई इस reaction का rate अगर R1 है इस reaction का rate R2 है इस reaction का rate R3 है तो आपको यह बताना कि कहां पर rate जादा होगा और कहां पर कम होगा फिर आप पता है क्या कहोगे कि सर कुछ बताओ इसके बारे में कैसे पता लगाना है logically नहीं हम तो तुक्का लगा लेंगे ठीक है तो आपको यह बास समझ नहीं है कि कि यहां पर ना इस reaction का rate करने के लिए जिर्फ एक ही स्टैप है यह सिर्फ वर्वन डार्वन रियक्शन होती है और हमें पता है कि यहां पर कार्वन कर्वन क्लोरिन के जो बीच का बॉंड है यह ब्रॉण टूट रहा होगा यह ट्रांजिस्ट इस्टेट हुई की नहीं हुई कंडिशन नमड़ दो अगर मालो इदर मेरे पास न्यूक्लिवाइल है इदर मेरे पास कार्वन के साथ ऊपर हाइड्रोजन है इदर हाइड्रोज कार्वन के साथ इदर मेरे पास क्या हो जाएगा वैश है और मेरे पास क्या हो जाएगा कि लिए टूट तूट अपने प्रॉपर यह यहां पर मैंने आपको बनाई मैं आपको थोड़ा दा हिंट देता हूं वह यह जो ट्रांजिशन स्टेट होगा अपनी समझने कुछ करि तो तेक्र तो एलेक्ट्रोन से कुछ जाता है इसका मतलब क्या होता है अपने दे dengan6 कर रहे होती है है इसे देकि जेखा होगा होती है अग्यूंज होती ही और हम यह बात चानते हैं कि जिसमें यह पीक जितनी उपर होगी उतनी रियक्षिन करना मुझकिल होगा और यह बैटा जी मैं इस पीक को छोटा कर दूं तो मेरे बाब उज़े पता है कि वह जाएगी कम हो जाएगी और रियाक्षिन उतनी फास हो दी जाएगी यह बात आपको पता होगी राइट अब ढरा बेटा यहां पर मैंने देखा इन में अगर यह तो इसके अंदर की जस्शी लेक्टाटं इंवाल॥ इसके अंदर से लेक्टार इंवाल्व थे डिफरेंस क्या है कि इस हाइड ही जगापर यहां पर बोलो आया कि नहीं आया हाय आना का जवाब दीजिए मुझे अगर आरवन और रूजरा टू में रूजराटու में और रूजराट्व करना हो तो आप यह कहेंगे सर रूजराटि वाले में एक त्प्रहीं2 जो आपना प्लस आएफेक्ट लगाएगा और प्लस आई क्या करता ह है अब कारबन के पास पहले सी 10 एलक्त्रों थे और एल्यक्त्रों नेंसिटी बढ़ेगी तो यह जए लोगा कि नहीं हो और और ज़्यादा लोगा तो यह पीक और उपर की तरह भागे लुखाई नहीं भागे गी और यह पीक जितनी उपर तक भागे गी तक रहें अधना एक बात का पता है कि अपना माइन साइफ लगाएंगा कि कार्मन करने वैलेट्रों अपना माइन सट्रेक्जिएगा कार्बन पहले ऐले से यह soort मिल रही है दो ़ 대해 मिलेगी तो तो फिल्डीटि सब्सक्रेक act आई तो रहेगो नहीं चलेगी यहां पर एक बात समझे लेना कि देट यह फ्रकॉस्टर्ण टू दू इलेक्ट्रोण विड्रोईंग ग्रॉप लगे होंगे उतना वह बैटाजी अलफा वाले कार्बन से इलेक्ट्रोण इसके चार्ज और यह चलती रहेगी तो यह बात हमें ज्यार नगशनी है एसन वालों में कार्बोकुटाइन मनता है कार्बो कैट्यंत मीट करमों होता है वह वाव पर उल्टा होता है वहाँ पर उन को को गुठा करने के लिए इलेक्टों डॉनेटिंग ग्रूप आते हैं आज चानि एक्टोपूर। स法ष로 करेंगे और ये क्षेश करते हैं SN1 reaction में electron donating group reaction के rate को increase करते हैं जल्दी से बोलो क्या ये theory, क्या ये explanation, क्या ये concept आपको समझ में आया की नहीं आया बोलो बोलो क्या आपको ये concept clear हुआ कि नहीं हुआ कि SN2 reaction का rate electron withdrawing group बढ़ाते हैं और और सुन लीजे एक और बात rate of SN1 reaction is in work directly proportional to electron donating group हाना का जवाब दीजे भाई चैट बोक्स में बोलो बोलो डाने डाने भाई बहुत भड़िया बहुत बहुत बढ़िया आजाए जरा कहानी तुम्हारे सामने है कहानी सामने है आपके सबको आपको अपनी हो क्या क्या भोल रहे हो भाई कि पैरी गोड़ पैरी गोड़ पैरी गोड़ ओके डंड़ कोशन तुम्हारे सामने है कॉंसर्ट सामने है देखो भाई इधर सी एस्टू सी एल है माइनस है उत्तना तो जल्दी से बताइए भाई बोलो बोलो है यहांए मारे पास इसमें माइनस के एफेक्ट सबसे कम लग रहे है कोई पैक्ट नहीं लग रहे इलेक्ट्रों विड्रोइंग ग्रूप नहीं लगेंगे तो इसका सबसे शुलो होगा कि नहीं होगा तो साप से पीछे होना चाहिए आ िला टीया होगा बटा सभी फोर बंदर कर आए होगे ज़ली से बोलो था डौत क्या यह समझ्ञ में आया कि नहीं है क्या यह समझ्ञ में गलंग लवू winning लॉब आप भी फॉर बंदर एक डांसर होगा है कि आप कि आप है कि बीप बंदर एक नहीं देखो समझो ना कि देखो यह तो लास्ट में तो यह तो आप्शन हो नहीं सकता यह तो कहीं हमने देगा जिहार मेता वाला यह तो सेम है अगर आप इसमें देखोगे एक का नोट ऊर्थो पर है एक नोट फरा पर तो दोनों पर माइनस अ सेम लगता है जो माइनस हम फ्रत होता है वो दिस्टेंस इंडिपेंडनेंट डिपेक्ट चाहिए और तो से लगया और यहां पर यहां पर दूर से लगा तो इसके दूर से लगेगा तो इसलिए ज्यादा यहां से डिस्पर्थ होंगे और वाला सबसे ज्यादा आपके पास क्या हो जाएगा रियक्टिव हो जाएगा टूर्ड एसन टू रियक्शन तो आंसर इस वी और वंदर डान डान कि आये कॉंसेट के हाँ आगे एक और कोश्चन है यह देखो ऐसा नहीं है कि तुम कोश्चन सिर्व आइटी जैइमेन के कर पाओगे मुझे लगता है कि अब तुम बड़े हो गए हो आइटी एडवांस तू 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 थाटीन का कोश्चन है जड़ा देखो क्या सबसे जाजा होगी अब हमें क्या देख वहाइए ने सबसे कॉम है काल देखो म कोर्ट एडवांस का क्यों ओडबाइट औरना नहीं है औरहे कदो इस टारीन्ट अश्म सरफ कम यहां पर है पी वाले पर है कि में आदा इस तो पी सब में पहले हो ना चाहिए तो जहांपर वीचुम्टिशन पसके बार हो गए ना कि अब आगे कॉंपिटिशन किसी में आ गया क्यों में और आर में चेक कर लो क्यों में क्या है क्यों में टू डिगरी कारबन इस्टेरिक इंट्रेंस ज्यादा है और यहां पर यहां पर यहां पर इस्टेरिक इंट्रेंस का में इस्टेरिक इंट्रेंस का में तो न्यू किलो विल भी दा करेक्ट टांसर ए वाला गलत है कि इवाला गलत होगा हाउ सब्सक्राइब जल्दी से भोलो जोष्यवलो क्या होगा अब अपल कश्मीर या पडाशगल के आदमी गलत आंसर का या सी हमने समझाद या सी फोर केमेश्ट्री पिर भी कलती कर रहे हो तुम लोग लक्षमी बंजारा या बंजारे जो भी है आप कर्प्या करके अपना आंसर ठीक करिए अब आंसर आ रहें सी सी वाले बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अब पढ़ते हैं थोड़ा आगे ओहो यह क्या कह रहा है विच आप फोलोविंग कंपाउंड विल्षो रिटेंशन इन कॉन्सुगरेशन और नुक्लियोफाइल और हमें पता है कि इनके साथ बल्लू बल्लू लगे नहीं ब्रोमीन लगे तो यहां पर क्या होगा विट्वटा यहां पर हमें देखना है कि नुक्लियोफ सब्स्रीटूशन होगी कुछ यह लग बात बहुंऔ है किbas है सबसे जादा डिटेंशन कहा पर होगा वाई कि A B C D A B C D कहां पर इटेंशन होगा पिटा देखो यह हमारे पास फिनाइल रिंग है यह साइक्लो हेक्जाइल रिंग है दोनों को सेंब में समझे लेना पिनाइल रिंग कार्बोकेटाइन को ज़्यादा स्टेबल करेगी और यह टू डिग्री अलकेज रोमाइड है sn1 और sn2 दोनों हो जाएगी आप यह देखो sn1 कहां पर सबसे अच्छे से होगी sn1 sn1 कहां पर अच्छे से होगी sn1 सबसे अच्छी होगी वेटा डी में डी फोर दोलगपूर डी फोर डॉंकी एज लाइक यू क्यूंकि यहां पर साइडे को कार्बोकेटाइन यह बनेगा ना सबसे अच्छ और फिनाइल रिंग इस वाले कार्बोकेटाइन में सबसे रेस्टेवलिटी मिलेगी ना कि तो जहां पर सबसे ज्यादा sn1 रियक्षन होगी वहां पर आप रिटेंशन करेंगे कि अरे यार कि हाँ अब ठीक है अब ठीक है बहुत बढ़िया कि तूथाउजेंड एट टूथाउजेंड एट एडवांस होता था उस टाइम पर जहीं में इस नहीं होता था ठीक है आप जड़ा देखो वेटा क्या बोरा गया है दा बेजर प्रोड़क्ट और फ्राना धिमकाना इस यहां पर इलेक्ट्रोन विड्रोइं ग्रूप लग आएगा इस कार्वन के लिए आपको हिंट मिल जाना चाहिए सोर इलेक्ट्रोन विड्रोइंग ग्रूप लगे हुए इसका मतलब यह सेंटू रियक्शन को फेवर करेगा एसेंटू रियक्शन फेवर होगी तो वहां पतन युक्लोपाइल पीछे से अटेक करता है बोलो हा और इंवर्जन भी होता है लेकिन एसेंटू में सिर्फ और सिर्फ इंवर्जन होता है अगर टाउट है तो क्लियर हो जाएगा अब मुझे बतावाई यहां पर पीछे से होगा आपको दिखना है कि ब्रोमाइड क्या है अब आउजा प्लेन है डार्क वाली लाइन पे है त अब पीछे करेगा बेटा तो क्या होगा एस पी एच वाला बॉर्ण रहिये बिलोदा प्लेन जाएगा बिलोधा प्लेन का मतलब क्या कि आगे से भी आर हटा अबॉदा प्लेन से अटा और पीछे से लग जाएगा जल्ली से बोलो बेटा correct answer क्या होगा अलु बलू कलू डल बढ़िया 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 भाई दीपाक बहुत बढ़िया दर आई ट्वार्ट अपर तुमने लादिया ओहु नेक्स्ट कोर्शन इस इस आई टीजे 2020 क्या बोला इसने वन मिधाइल इथाइलीन ओक्साइड वन मिधाइल इथाइलीन ओक्साइड रियेक्ट विद एन एक्सेस ऑफ एच बी आर प्रोड्यूज देखो प्ली वन मिधाइल इथाइलीन ओक्साइड इथाइलीन का फोर्मला होता है सी एस टू सी एस टू ठीक है बाई और ओक्साइड भी दे रखा है इसको आप ऐसे माल लीटिएगा फिर आप क्या करोगे इधर आपने एक जहां पर सी एस नहीं लगा दिया तो देखो वन टू तो यह हो गया आपके बाद वन टू पर मलब वन मिधाइल इथाइलीन ओक्साइड वैंड ट्रीटिड विजन एक्सेस ऑफ एच बियार आपको बताना है प्रोड़क्ट क्या बनेगा जल्दी से बोलो भाई एच बियार अगर इसके साथ रेक्शन करता है तो क्या अपको बनेगा एक सेश्यार की हरon a यह सora आपके शर जब हवं का मॉलिक्थूल आएगा को एच पोजितिव और हवी यार माइनस रे यह बनेगा ट了 अगर जये घंडेंगा जल्दी से बताएए वेटा क्या नसरो होगा इसका कि ठीक है अब जड़ा देखो क्या करना है आप लोगों को आपको बताएगी सर एच प्लस इस वाले लोन पेर पर टेक करेगा तो यहां पर सी एस टू पी एच पी एस त्री ओएच पूजिटिव यह बनेगा अब कोश्चन पता क्या है कोश्चन हमारा यह है वेटा आप करता है तो आप दिको कि यहां पर कार्वोगतायन बना यहां पर क्या बनेगा कार्वोगतायन बनेगा और डीघर ते तूटता है और पर 25 बनेगा तो जो इस्टेवल पोजिटिव चार्ज और च्री यह टूदी कार्बोकटाइन बना लिया जैसे आप टूदी कार्बोकटाइन बनाएंगे अगली स्टैप में आपने क्या किया बिटा बी यार लेकर आए बी आर नेगिटिव स्पर अटेक करेगा फिर आप च्टू ओएच लोगे इधर आपके पास CCH BR लगेगा और यहां पर आपके पास क्या हो जाएगा udah अंगले स्टैप में क्या करोगे बिटा बिलकुल सही जवाब है कि बीटा वाली से टूटे का पॉण्ट अब जल्दी से बताई अगले स्टैप में आप क्या करोगे ला आप करेक्ट आनसर क्या होगा अभी र प्रोड़क्ट में कहीं पर भी ओएच नहीं है आप लोग अप्क्या दरों कि नेक्स टेप में कि सर एक्सेस में था ना है तो कोई बात नहीं है एक्समेस में हैं तो हब आएगा एच पोजिटिव इस पर लग जाएगा तो हमारे पास क्या बनेगा देखो देखो जली से जो करेक्ट आंसर होगा वह दी फोर धोलकपूर होगा विटा क्यूंकि इस वाले कार्वन से आपको प्रोमील लगाना है तो दो एड्यसेंट कार्वन पर प्रोमील लगना जाना देखो इस वाले कार्वन पर प्रोमील लगा है और इस कार्वन पर सियस्त्री है करेक्ट आं तकल अच्छी बनाओ डेली नाओ ठीक है और मेहनत करोच्छे से साधी भी होई जाएगी तुम्हारी अभी बहुत छोटे हो ना कि चलिए भाई डी करेक्ट अंसर सबको समझ में आ गया आगे नेक्स्ट कोश्चन पर आजाई है नेक्स्ट कोश्चन आपके पास है था मेजर प्रोड़क्ट और फॉलोविंग रियक्शन यहां पर आयाइटी 2019 का कुश्चन है और इसने लिया है एक्षेस में जड़ा ज्या और एक्षा एक्षां नट रियक्षिन भी होगी जरा देखो क्या होगा सबसे पहले आपने क्या लिया मैं देख रहा हूं तो कि आप सेथे मेंबर की लिए इदर लिया और दर तडि नियूब की नियूचम लेट JONब कुण दो ऑ्यल हो जाएगा यूखिलो फाइल है तो बेसिकली क्या होता है कि मैं एक ही स्टेप में करके दिखा देता हूं कि दो रोज हमापर जो जो पॉसिबिलिटी होंगी कि यहां पर तो आपको टूडी करें बना लेना है ठीक है यहां पर आपने टूडी कर बोकर टायन बनाया और उपर इस ऐडैक करे करेगा यहां से मद्ध करने टैक करेंग तो हमारे पास जो फायञनल बने मैंगने बंग क्या गुरूप लग जाएगा और इस पोजिशन पर लग जाएगा सी एच इधर हम कहेंगे सी एस तरी और इधर लगा हमारे पास भी यार तो जल्दी से बताइए वेटा जी ए बी सी डी करेक्ट आंसर क्या होगा पुषकस चोधरी कह रहा है कि वेट अ मिनट आइल भी राइट बैक ओहो यह किसको बता रहे है वेटा चले जाओ रोका थोड़ा यह किसी ने कि गया होगा ती गलत आंसर होगा फी कैसे सही हो सकता है यहां पर भी आर्ट कहुंदे रहा वह ब्यार तो छी इस री के साथ जाएगा ना तो जिन बच्चो का आंसर सीए वह तो बिल्कुल गलत है आप देखने के बाद गलती कर रहे हैं गलत बात है इतना समझाने के बास इसके चीज तुम्हें डिटेल में कराने के बाद फिर भी तुम गलती कर रहे हो तो तुम्हें शरम आनी चाहिए करेक्ट आंसर विल्वी जी डीफोर डारू फोड़ा पीलो कि या पीकर बैठे हो तुम लोग गलत आंसर नहीं दे रहे हो वहलो अधार डी करेक्ट आंसर है थैंक्यू थैंक्यू पतले होने के लिए जिन जाते हैं विटा ओके ओके ड़न चलिए आगे बढ़ते हैं बाई नेक्स्ट कोश्चन है आई टी जेई 2019 का एक और खतरनाक कोश्चन जरा देखिए दा मेजर प्रोड़क्ट ओप फोलोविंग सबसे पहले एक्वस कोश है अगर एल्कोलिक कोश होता तो क्या काम होता है यहां बार कि सर डी आइड्रो डी हाइड्रोजीनेशन करते लेकिन एक्वस के ओए चोए तो यहां पर क्या होगा बिटा जी इस्ट्रोंग नुकिलोफाइल मानेंगे इसको अब इस्ट्रोंग तो यहां पर आप पहले स्ट्रोंग यहां पर आपने इधर बेंजीर बनाई यह वियार आपने ऐसे मनाया आगे आप क्या कर रहे हो इसको आपने आप बनेगा ना वह प्रोडट्क बनेगा क्या शिक्स मेंबर की रिंग इधर हमारे पास क्या आया ब्रोमीन इधर टिंग टिंग और यह हो जाएगा अगले स्ट्रैप में क्या होगा वै यहां पर लिया है यह हमारे पास क्या होगा जी जोंस रिएजेंट है जोंस रिएजेंट क्या करता है और यहां पर क्या होगा पिटा यहां पर आपके बाद क्या क्या करते है आप लोगो पता होना चीह है आप लोग नहीं हो कि सर यह होटा है होता है dehydrating agent यह पानी निकालता है वही है जैसे अक्षेगुमार निकालता है वैसे यह पानी निकालता है पानी कैसे निकलेगा चिसर ओर तो पोजिशन का करेक्षांसर व्ही वजब है अगर तुम मुझाए पुछोगे अगर वल्ग में गोवा थै चैना अगा राउंसर निकालता है कि नो नो आई डॉंट टेल करेक्ट डान जरुदा यह विटा बी यार मेंटेन रखना है फाइट मेंबर गिरिंग बनानी है बहुत साही एफोर आलिया भट थोड़ा दा टाइम आलिया भट को मिदे देते हैं विचली परेशान हो रही थी भालू तो गलत है देखो यह कारवन आपके पास इसके मेटा पोजिशन पर है और जुड़ेगा तो पैरा पर जुड़ाना चाहिए ना तो सीओ कहां पर जुड़ा है यहां पर क्या है कि जो सीओ है वो कहां पर जुड़ा है और थो पे तो यह गरत हो जाएगा ना बिटा तो बी नहीं होगा ज आप प्लस चार की चक्कर में माहिने से खाके जाते हो सिंपल सिंपल कोश्चन में बहुत बढ़ी आवाई करेक्ट आंसर है कि यह आ जाई है अगले कोश्चन पे डिग्रीजिंग ओडर आप रियक्टिवीटी ऑफ फॉलोविंग ऑर्गेनिक मोलीकूल टूर्ड एगनो थ्री सोल्यूशन ओहो मैं प्लीस समझिएगा यह परिकेशे आपके बाद एलकाइल है और यह आपके बास एगनो थ्री है आज मैंने आपके छोटी बात बताई थी गुरुप वनके रिएजंट गुरुप वनके रिएजएंट याद रखने की ट्रिक कैसे समझाई थी मैंने आप को अजी हांजी पिलाभ आई यही तो बताया था था अजी हाजी पिलाभ ही का मतलब क्या हुआ A Sig Plus, Sg2 Plus, पिलाभ आई का मतलब, Led2 Plus और वहां पर एक और बात बताई थी कि वहां पर जो गूरूप रियजेंट होता है वो गूरूप do होता था डाइलूट सेलख ऑगरता था औंने के स pessoas क्या प्रहें करता था और और सेट एघंदर कोंधिन कोलीटर जाये गा किन लेकर जाएगा क्लोरीन लेकर जाएगा और जब इन क्लोरिंग को लेकर जाएगा तो फीपीटी बनाएगा जी सी एल प्लीज समझने कोशिट करिएगा जब यह सी एल गया होगा तो इसकी जगापर यह बना होगा कार्बोकरटाइन ठीक है फिर आपके पास प्था है कि यह व कंद्धा और फिर आपके बाह श्यां सीए री कि यह सीए सीए श्यानी यह और विह सीए सीएस त्री102 एक यह कर उस्यार आपके इसका मेञत प्रकाइबर वाव को छोड़ गर autos के साथ चला जाएगा तो बताएगा आंसर होगा भो जो आप को खेंगे तो यहां पर दो इसको मोस इस्टेबल ना रहे होंगे तो बंदर विल विल पुनों का भी फोर बंदर पिर इन नों नों में टूडीकर ने यहां पर पर आड़ार नमबर की आम पर आएगा दूसरे नमबर तो बंदर के बाद आलिया वाट यानी बंदर की स्टेबिलिटी घटी तो हम क्या कहेंगे इसकी रियक्टिविटी सबसे कब होगी यह लास्ट में होना चाहिए तो करेक्ट आंसर क्या होगा डी फोर बोलो डी फोर करेक्ट आंसर वेरी गुड कि वह बहुत बढ़िया भैई करेक्ट आंसर भाई बहुत बढ़िया सब लोग आप बढ़िया कर रहे हैं तुम लोग तो देखो पूशन नाइंटीन में 2019 में आप से कोशन बनने भी स्टार्ट होने लगे हैं बहुत बढ़िया अब ज़रा देखो भाई नेक्स्वोशन की दुन अब कि ओ माई गौड में में आया कोशन सेप्टेंबर तीन 2020 की तारिक संदी देवन ने मुटा जी मौत का दिन तयार कर लिया था अब मुझे बताइए रियक्शन है इसने का कि पहले आरेक्स ऐसे ऐसे तूटा सॉल्वेंट ने इसको अलग-अलग किया और जो भी है फ्राना ड कि अधा रियक्शन में ठेवरड वीक न्यूक्लेओ फाइल कि यह बास सही है बोलो हो मैंने आपको दो मेकनिजम बताये थे एक मैंने बाइं पताया आपको एसे लो एक्शन रियक्शन एक सेनवन एसेनटू तो बाई जो हम सेनवन रियक्षन में लेते थे तो बेसिकली क्या लेते थे एसनवन में वीक नुकलोफाइल या मोडरेट यूपलोफाइल ले ले लेते थे एसनवन में तो कार्बोगटन पहले सी बना होता था अब ज़रा देखो ऑगवयर वी सब्सटिट्मेंट अरबलकी अगर आपके पास यह स्यवल्ट कि होगा तो बेटा या कार्बोगेटिन नद यूद्ग तो तरी माली अगर यह आपके पास तो कार्वोगाटायन उतनी जल्दी बनेगा क्योंकि स्टेबल कार्वोगटायन होगा तो यह जो स्टेटमेंट है क्या हो जाएगी करेक्ट ठीक है अब यह कहा है कि दा रियक्शन एकंपेंड वाई-डेस माईजेशन क्या इसमें क्वूलर में को स्थोल्मेंट गाधे लोग बता है मैंने कौन सा एत व्यरीन मेंwatch फॉलेंट लेते फॉललर ख्वल्मेंट तो यह स्टेटमेट मैंने कहलेगी इनकरेक्त ह Panama ए यह च्सार अनसर च्श्राली अच्छा हो गया है सी आंजर होगा बहुत बढ़िया पेटा अब भाउत बढ़िया है कि आगे बढ़ते हैं यह जो कोश्चन बहुत बढ़िया कोश्चन कोश्चन में क्या कहा देखो देखो compound on hydrolysis in aqueous acetone will give aqueous medium है यानी polar protein solvent है reaction आपके बास SN1 होगी यह कोश्चन IIT advanced 2005 में आया हुआ कोश्चन है बास समझ में आई आई आंसर बताओ क्या होगा आंसर बताओ बेटा क्या होगा आपके पास 123 तीन compound है आपको पताना है कि आई टी एडवांस में आया हुआ कोश्चन है ठीक है hydrolysis जब आप करोगे ना प्लीज समझना hydrolysis करोगे तो वह यह कल्लू वह यह कालिया निकलेगा यहाँ पर और यह कालिया निकलेगा सिस्ट्री ओ इधर आपके पास सिक्स मेंबर की रिंग बनेगी फिर आप यहां पर क्या गरोगे सी उपर कहाँ पर जाएगा सिस्ट्री इधर एच लगा हुआ था इधर सी इधर से सी इस त्री इधर कार्वोगटायन इधर सी उपर सी इस त्री इधर अमारे पास सी एस त्री डैन इधर इधर शिक्स मेंबर की रिंग और इधर एनलोटू आप ध्यान से देखोगे ना कि सर यहां पर त्री डिगरी कार्वोगटायन बना है तो यह बात क्लियर है कि यहां पर जोड़ दो आप कोई दिक्कत नहीं है तो मैंने का हाँ बिल्कुल जोड़ दो कोई प्रॉब्लम नहीं है आप यहां पर जोड़ सकते क्योंकि त्री डिगरी कार्वोगटायन है तो बात तो क्लियर है कि यह तो बने गए बनेंगा यह तो लेकिन जब यह बत करेंकरने रियारेजमेंट करनी इंफर सब्रिन करती जर बनसे लेतckingन हो सकती है यह विदेखना हैं कि यह खते हैं ढोले हैं खत बंस करते हैं जब आपके लिदो आप गता हो अब तो को मानलोंगर मैं आपके बास में लेफट वाली साइड से करता हूं और कारबो कॉटायन इस एलफा वाले कारबन पर बनाता हूं तो यह ऊक्ले । अपने प्लस एमट की वजह से उस कारबो कॉटायम को एक क्या कर देगा इस्टेबल कर देगा और आप देखो करता हूं और इस वेटा जी पीटा कारवन इसको बीटा कह रहा हूं तो मुझे देखेगा कि माहिन तो यह वाला लगा और इसक आंस्टेवल तो हमें रियरेज्मेंट भी किदर से करनी होती है जहां पर बनने वाला कार्बोकटायन स्टेबल हो ना कि अनस्टेबल अब माणलो पहले शो जो भीचारा ठीक थाक स्टेबल था वह अपने आपको अनस्टेबल ठोड़ा ही करेगा वह तो लेट साइड वाले मी रेरेज्मेंट करेगा हाईड्राइट शुप्ट करके काम चल जाएगा उसका जब हो डाइट करेगा तो ओंगा क्या कि आफ एक व फ्यास बहुत जायेगा यानि आपके बाद P5 nd बहुत जायेगा सेंड फी फी मन जायेगा ऊपयों इंपनेगा समझ में जा सilt क्यों नहीं अट क्योंकि इस त्रीडीग्री कार्बोगटायन को उधर रियर्रेंजमेंट करने पर अंस्टेबर कार्बोगटायन मत मिल रहा है कि समझ में आई बात की नहीं तो जो मिक्षर मिलेगा तुम्हें वह कह रहा है कि मिक्षर फर्स्ट और सेकिंड का मिलेगा तो ए भी सी का आंसर ओनली थर्दा डी आपके बाद फस्ट है तो आंसर होगा एपोर आलियाभट कि एपोर आलियाभट हाँ करेक्ट आंसर तो बताइए बेटा क्या ये कोशन क्लियर है कि नहीं है चैट बोक्स में बताइए कोशन क्लियर है कि नहीं है भोलो भोलो कि बहुत बढ़िया भाई बहुत बढ़िया आगे बढ़ते हैं ओ माई गौट विलियम संद्सिंथेस्ट आप भी सोच रहूंगे सर सारे चेक्टर की नेम डियक्शन आपने इसी में भर दी गया मैं तुम्हें बताता रहूं कि जितना और यानिक खतम करवाऊंगा एक रि से लगवाता रहूंगा तो जैसे हर एक पॉस्टिप पर हो जाएंगे कि आपको विल्यम संद्सिंथेसी भी अगर आपको याद होगी तो एक तरह की एसेंट्टू रियक्शन होती है अगर आपको इतनी सी बात ज्यान में आ गई कि यह एसेंट्टू मेकेनिजम फोलो करती हैं तो कोई दिक्कत नहीं है आप आसानी से इस इसकी समझे लेंगे रिक्शन में क्या होता है जड़ा देखूंद तो स्टो डियम अ कि एलकोकसाइट कि रियक्शन करता है आप एक्स के साथ इथर बनता है प्लस तोल्ट अब जड़ा देखें भई होगा क्या आपके पास होगा क्या जड़ा देखें सोडियम एलकोक्साइड का मतलब है कोई भी आपके पास हो यहां पर निकलेगा आपके बिल्कुल हो जाएगी और जैसे यहां पर एक्षण ओगी बिल्कुल हो जाएगी और जैसे यहां पर अटेक करेगा और यह अगर इस पर अटेक करेगा तो यहां पर निकलेगा और देश का सुद टाटा सोल्ट बन जाएगा और बनेगा इथर इथर बनाने की लैब प्रोसेस है विलियम संसिंथेसिस यह बात आप जानते होंगे राइट और रॉंग आपको होगी यह सर अब देखो विलियम संसिंथेसिस ठीक है तो यह तो बिल्कुल सीधी सीधी बात अब मैं आपको बताओंगा कि इसके ओपर कैसे कैसे कोश्चन बनाए जाते हैं या कैसे कैसे कोश्चन आ सकते हैं जड़ा देखिए मानलो आपके पास T3O-Na-positive, T3, T2O-N-positive, T3, T1, T1, T3O-N-positive मैंने कहा कि यह रियक्षन है इन रियक्षन के रेट आरवन आरटू और आरफ्री है हमें यह बात तो पता है कि यह न्यूक्लियोफाइल इस वाले कारवन पर टैक करेगा कल्लू भाहार निकलेंगे और कल्लू भाहिया जो बनाएंगे देश का सुद्ध नमक बना देंगे तुम लोगों का साथ रहा तो बेटा ऐसे पढ़ाते रहेंगे बिल्कुल टेंशन न लो ठीक है बस आप पड़ते रहो तो होगा क्या कि यह न्यूक्लियोफाइल इस पर टैक कर रहा है कल्लू भाहिया बाहां निकले एंगे पोजिटिव निकले देश का सुद्ध नमक निर सब्सक्राइब या टेंडेंशी ओन्यूक्लियोफाइल जो इतना ज्यादा स्ट्रोंग होगा वह उतनी जल्दी अटैक करेगा पीछे से और जितने पीटा पीछे से अटैक करेगा उतना सेंटूडेशन आगे होगी मैंने देखा कि भाई इस ओक्सिएन को न्यूक्लियोफ उतना ज्यादा यह कार्बन चैन बढ़ी होगी ठीक है जितना ज्यादा प्लस आईफेक्ट लगाएगी उतना ज्यादा ओक्षियन पर इलेक्ट्रों डेंसिटी बढ़ जाएगी उतनी ज्यादा वह अटैक करेगा इलेक्ट्रोफाइल पे उतना ज्यादा अटैक करेगा इस क्लेडन पढ़ने के कोई फायदे होंगे आईटी एडवांस के लिए बेटा मैं सच बताऊं आपको यह क्लेडन उठाने का समय बिल्कुल नहीं है क्लेडन बहुत अच्छी बुक है जॉनाथन क्लेडन ठीके बाई बहुत अच्छे कॉंसेप्ट है उसमें लेकिन वह पूरी क चीज आपको अच्छी मिलेगी उसमें हाला कि उसमें हर चीज अच्छी है पर आपके समझ से पर होगी ठीक है इसलिए क्लेडन बुक की तरफ ना जाएं तो ज्यादा बहतर है यह सिर्व एक कहने की बात होती है कि आप लगाएंगे तो एडवांस हो जाएगा फिनार लगा ता उसको बहुत अच्छी बुक है लेकिन उसको पढ़ने में अच्छे से पढ़ने में आपको एक दो साल लग जाएंगे अगर आप उसको पढ़ना चाहते उच्छे से और इतना टाइम एडवांस के लिए नहीं बचा हुआ है आपके बास कि दो साल आप उसमें लगाओ फिर गुरुप ठ्योरी को मोटी को सब कुछ पढ़ो ठीक है तब भी आपका एडवांस नहीं के लेड़न एक बहुत नौली जेवल बुक है जब आप बड़े हो जाओगे कई कैमिक स्थी से कोई मलब इंजिनिंग करोगे तब आप पढ़ लेना आपके लिए बहुत पर कॉंसेप्ट होते हैं वो सारे की सारे आपके वहां पर यूज हो रहे हैं तो आई होप यह इंफॉर्मेशन आपको मिल गई आंसर बताइए बिटा बहुत हो गई बात आंसर बताइए जल्दी से पर दो चलो बोलो एक ही साथ आएगा सेम लेक्षरी है एक ही लेक्षर में खतब होंगा पुरा कपुरा ही हम कहेंगे कि सर्य यह न्यूगलोफाइस ट्रोंग है आठ त्री का रेज सबसे ज्यादा होगा फिर आठ डू का होगा और फिर किसका होगा आर बन का आपको बात सम था है को ड्यक्त तर कोश्शन आपको सिखना है मान ली जिक इस भार मैंने आर एक सब्सक्राइब को चेंज किया कि यस द्री फी है और देखो देखो धेखो डेखो कि भी अमने बता देता हूं अर्भ आपको एक बात बता देता हूं कि जब आप यहां पर अटेक करेंगे नुकलोफाइल सेम ए एसन टू रियक्षन यहां पर इस्टरिक हिंडरन इस कम है तो ज्यादा होगी जहां सब्सक्राइब और सब्सक्राइब आपके पस आर्ट रहें लोगा अगर आप इसके रेट सोंटरो कहते हो सके एक उन्हेंद हो फिर औरफे थो एक Sacramento हो गार्वन फिर रटू और फिर बेटाजी एक पर अगर Bent अगे जरा देखिए बई आगे जरा देखिए अगर मान लो आपके पास यह पाउंड और इस त्री और इदर लिखावा है स्पीयल आपने रियक्शन करा किसके साथ यह स्थी ओ माइनस न न पोजिटिव प्रोड़क्ट बताइए क्या बनेगा प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट क्या बनेगा ज्यां रखना एक बात सरी जी तीगरी अलकायल यह नहीं देगा तो आपको रीक्शन करनी नहीं आप लोग क्या करेंगे कि यह इसको आपके पास बीटा करवन से उसको इसको जमाल लेना और यह जो आपके पास नुक्लाइब यह बेस की की तरप आप करने लब यू तो आई तो यह आपको ध्यान नगना है आगे बढ़ते हैं जड़ा आगे देखते हैं जड़ा इधर देखो और यदि आपके पास यह एलकाईल है आजाये याद रखना है जो मैं समझा रहों आपको बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट नहीं कि यदि मैं यहाँ पर न्यूक्लियो फाइल लेता हूं सीस्ट्री ओ माइनस एन ने पोजिटिव तो प्लीज समझने की कोशिश करिएगा जहां पर यह वन डिग्री एलकाईल है नो डाउट वन डिग्री कार्वन है आपको लग रहा होगा इस्टेरिक इंट्रेंस काम है अट करने से और यदि यह इसको रोकता है टेक करने से तो सीजी सी बात है यहां पर भी विलियमसन सिंटेसिज नहीं होगी नमस्ते नमस्ते आल ऑफ यू अ ठीके बैठा तो कहने का मतलब क्या हुआ कि यहां पर आप लोग क्या बोलाने ने तब maior देखिए एक चीज़ और द्या कुछा जाता है जैसे मानलो कि ADRIANECA 3 इधर लिखावाई CS 3 इधा लिखावाई CS 3 इधर लिखावाई CS 2 और लिखावाई CS 3 यह तडिके से आपका बीटाजी एक इधर दे रखा है इस पुछा है इस इधर को बनाने के लिए एक आपके पास sodium sodium alcoxide होगा और एक आपके पास और एक होगा प्लीज स्विटेबल और एक और और सोडियम की पैचान करिए तो प्लीज समझने कुछ करिएगा जब इस उक्षिन को आप इस साइड में ले होगे बड़े वाली साइड में लेक्या होगे तो आपको एक बात पता लग जाएगी कि सी कोई दिक्कत नहीं है यह अटैक कर सकता है लेकिन अटैक करने के लिए कुछ सा एक जाएगा तो आपके पास यह बन जाएगा लेकिन अगर अपोजिट होता है अगर ऐसा होता है कि आप इदर ले ले लेते हो क्या और आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर लिया है आपने सी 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 एस तरी एंड आप लिखोगे तो प्लीज ध्यान रखना है यह इसके पीछे राक्स जुड़ा हुआ है जो इस यह जो है यह आपके पास या तो इससे बनेगा या इससे बनेगा इन दोनों से नहीं सकता तो गलती मत करते ना इस टाइप की कभी आप लगेगी दोनों पार्ट को अलग अलग करके देख लो हो जाएगा इसलिए बहुत सारी जरूरत है इन दोनों एक्जम्पल को याद रखना थोड़े अलग हटके अग्जम्पल है ठीक है चलिए बढ़ते हैं आगे अब हम बात करेंगे के बारे में हम बात करते हैं तो मैं आपको एक बात बताता हूं बेटा थोड़ा समझने कुछ करिएगा और मैं वह सारे कॉंसेट्ट बताऊंगा जिनके ऊपर आई टी जेई और एडवांस में कोशन आ सकते हैं जरा जर देखें बिटा जरा देखो बिटा अगर मान लीजे आपके पास सीएस्ट्री और सीएस्ट्री यह आपके पास बिटा क्या हो गई एलकाइल हेलाइड क्लोरिल लगी हुई ह है आपने यहां पर लिए बिटा क्या आपने यहां पर एक बेस लिया में और और आपको यहां पर देखें यहांपर बन सकते हैं एक आपके बनाएगा प्रोडक्ट कौन सा होगा एलफा या बीटा तो मुझे बताईए सेज़े प्रोडक्ट कौन सा होगा एलफा या बीटा सेज़े प्रोडक्ट कौन सा होगा एलफा या बीटा अब मैं आपको हिंट प्रोड़क्ट कौन सा होता है सेज़े बेसिकली वह प्रोड़क्ट होगा या वह एलकीर होगी जब लीविंग ग्रूप के निगलने के साथ साथ बीटा कारवन से हाइट्रोदन वहां से निगले ज आप कोगे सोर एलफा वाला सी जैफ है यह क्या होगा आपर पास अगर में इवन इंटर लगाने चलागे कि लग जायगा वह नहीं सोसना है देखू जरा नौनोट पॉइंट कि नौनट समेंट इंपरीन इनपोर्टेंट क्या प्लीज समाजी अगर बेस अगर बेस समॉल है अगर बेस समॉल है देन सेजय प्रोड़क्ट विल भी मेजर देखो यहां पर दूसरी कंडिशन और आरेक्स जो है आरेक्स जो है वो कौन-कौन से होंगे आर सी एल उल्टा आर बी आर एंड आर आई होंगे अलकाइल आउड आउड होंगे तब भी आपके पास सेजय प्रोड़क्ट ही मेजर प्रोड़क्ट कहा जाएगा दन होई यह बात अब कंडिशन नमबर दो इफ आरेक्स जो है वो आर फ्लोराइड हुआ अलकाइल फ्लोराइड हुआ यहां पर लिख देता हूँ मैं होफमान प्रोड़क्ट होफमान प्रोड़क्ट विल बी मेजर प्रोड़क्ट क्या आपको यह बात समद में आई हाँ या ना यह नोट प्रोड़क्ट याद रख लीजिएगा और यदि बेस लाज हुआ क्या बोला मैंने बेस अगर लाज हुआ तब भी फ्लोर्पमान प्रोड़क्ट विल बी मेजर प्रोड़क्ट जल्दी से चैट वोक्स में बताईए बेटा चैट वोक्स में बताईए क्या आप लोगों को एलिमिनेशन के यह छोटे-छोटे कॉंसेट याद रह सकते हैं कि नहीं हाँ या ना का जवाब दीजे भई आदे बच्चे आदे करतों को पता ही नहीं होता कि कहां पर मेजर बनेगा कोण सा मेजर बनेगा उनको लगता कि से जब फिर जंग मेजर है तो वह छोटे-छोटे पॉइंट है जो हमें याद रखने है क्या बोला मैंने कि बेस छोटा है तो से जब बनेगा अलकाल हलाइड आर एक्स आर यह आर रही है तो से जब बनेगा और एस अगर लार्ज है यह यह है आरेफ है दें होप मान प्रोड़। विल बीदा मेजर प्रोड़क्ट कि दन चलिए अब जड़ा देखो भाई अब जड़ा देखो भाई कि यहां पर एक पोश्चन है डब बेजर प्रोड़क्ट ओप्टेन फ्रोम एटु एलुमिनेशन और थ्री ब्रॉमो थ्री ब्रॉमो टू फ्लोरो पैंटीन कि यह यहीं कि यह सीरेशन पांच कार्बन जोडे इसने कांटीन प्लोरीन तो टूपे लगा है फ्लोरीन और थड़ पर हमने बियार लगा यह कोश्चन है हमारे पास बहुत बढ़ी है कि इधर आप सीस्ट्री एच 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 टू एच एच आपने बेस लिया मेकैनिजम ले रहे हो पिटा जल्दी से पताइए वही चैट बोक् आपको बताओं यहां पर आपको फ्लोरीन मेंटेन करना है क्योंकि कार्बन फ्लोरीन का पॉर्ण श्ट्रोंग है कार्बन प्रोमीन का पॉर्ण आसान है तूट जाएगा राम से ठीक है बैटा अब बताएव वही इस कहां पर जाएगा कोन सी अलकीन बनेगी कर्यक्ट आंस वोलो वोलो कर्यक्ट आंसर वताइए वेटा हॉपमान बनेगा इस बार हां सही है सही है बी सही है बी सही है भाई देखो जरा अचा बीटू में के नहीं जमने जरा देखो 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 माही पुननो में रिवास का बाई बीवाले सुन लो भी थोड़ा भी वाले सुन लो अरे यार सुनो प्लीज को मिव इस इ het नड़ाय कर सकता है यह इधर से वह निकाल सकता है मिगाल सक्ता है मियज एधर निकालेगा वाई है कि एस वारी सब्सक्राइब को मेंटेन रखना है एक है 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 कि सब्सक्राइब देट है कि बिलकुल आंसर भी पोर बंदर एप और अपल गलत है आगे बढ़ते हैं और नेक्स पोर्षन आपके सामने यह कोशन तो हम आगे बढ़ते हैं हैं हाव यह मैं दो तारिख 2020 का कोश्चन है इसने क्या का ज़रा देखिए consider the reaction sequence given below जो पहले वाली रियक्षन है यहां से जब आप यह करते हो तो ज़रा देखो बेटा रेट वह वह constant और आपके पास व्यूटाइल प्रोमाइड का मतलब क्या होब टरसरी प्रोमाइड यहां एक्सपर डिपेंड करता है तो यह वाली रियक्षन जो फर्स्ट वाली है यह क्या हो जाएगी एसन रियक्षन और यदि आप यहां पर बेस लेते हो एलकॉलिक बेस ले लें तो आपके पास यह बना और यह आपके पास हो जाएगी बेटाजी इटू मेकेनिजम अब आपको पुशा गया है विच्व फोलोविंग स्टेट्मेंट इस ट्रू चेंजिंग दा पेस पुरम ओवेस्टू और विल्हाव नो इफेक्ट इन रियक्षन टू अगर मैं और नहीं पड़ेगा तो आप कोगे नहीं पड़ेगा तो जरूर कि जो रेट है वह और आप और से होना चाहिए और यह क्या कह रहा है कि नौई फैक्ट नहीं होगा इसका मतलब क्या हुआ कि आपके पास चैटमेंट one है यह क्या हो जाएगी बिटाजी इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गई अब जड़ा देखो दूसरे में इसने क्या कहा चेंजिंग ना कंसेंट्रेशन ओब बेस विल हैव नो इफेक्ट और रियक्शन वन और यदि मैं रियक्शन वन पर बेसी कंसेंट्रेशन को चेंज करता हूं तो रेट पर कोई नहीं आएगा क्योंकि क्या दोनों रियक्शन में बढ़ाने पर हो जा अप करेगी इसके रेटक कर शकती है फरस्ट वाली को नहीं करेंगी तो यह क्या हो जाएगा महाने पास इंकरेक्ट स्टेटमेंट को हुई का नहीं हुई वह आपको थो आप इससेंटर अप डूसन में सुनिए चेंजिंग जाएगा तो जल्ली से बताइए यहां पर हमें क्या अंसर क्रेक्ट होगा भाई करेक्ट आंसर बताइए विटा कि पिछले में स्थी में कॉंजूगेशन का मिल रहा है भाई कि यहां पर कह रहे हो गया यह कॉंजूगेशन नहीं नहीं इसको नहीं देखना है आपने कि लॉरीन आपको बता होगा गी हैलोजन दोक्त नगाते हैं फ्लस एम और लेकिन डॉमीनेटिंग इनका मा इंचा होता है वैसी पूरी दुनिया बटा आंसर क्या होगा यहीं स्टेटमेंट ट्रू है बागी आपके पास इनकरेक्ट या पॉल्स स्टेटमेंट होगी यह कोशन भी आपके पास अभी कुछ दिनों पहले ही आया था अब बढ़ते नेक्स कोशन की तरब इसने क्या कहा गया है इसने कहा है ड़ी एक्ष्ट रि जो और और का परियोग किया गया है ठीक है तो चल्दी से देखो बाई एल्कोलिक क्यों लेंगे तो क्या यह बन जाएगा अल्लू बलू कलू डलू अल्कोलिक क्यों चलोंगे यह रियक्ष्ट में आपको समझाई दी हाइट्रो कार्मन वाले चैप्टर में कि वाई जरह द यह बी यार है इधर मेरे पास च्टू है इधर मेरे पास च्ट और यह ब्यार ऐसे ले लेंगे जब आप अल्कोलिक बेस्ट लोगे तो ओएच माइनस यहां से इस हाइट्रोजन को निकाल लेगा यह इलेक्ट्रोन इधर जाएंगे तो यह पूंट निकल जाएगा आपके पास बी यार वाला और सीएष डू डबल बॉंड चीयाच और बियार बनेगा अब आपके पास क्या है आपको इधर वाला भी निकालना है और यह हैट्रोजन अब अब एक बच्चे का डव्ट है कि सर एक्वस के वेड़ कियो नहीं लेते बेटा एक्वस के सब्सीट्यूशन डियक्शन में लिया जाता है अगर मैं यहां पर जड़न लेता हूं तो इधर से भी आट जाएगा इधर से भी आट जाएगा बीच में एलकीन बनेगी ना की एलकाइन तो डी ओप्षन भी आपको नहीं करना है आई होप आप लोगों के समझ में आ गया होगा यह रियक्शन की रियक्शन है कि बहुत बहुत बढ़िया भई कि बंदर विदा करेक्ट आंसर कि यह कोश्चन आया एटी एडवांस 2019 में आया वा कोश्चन है इसने कहा है कि टोटाल नंबर ऑफ हाइड्रोक्सी ग्रूप पर जैंट इन मोनो मोलिक्यूल ऑफ मेजर प्रोड़क्ट पी इस यह पूछा गया है कि जो आपके पास few product है उस प्रोड़क्ट में कितने हइड्रोक्सी ग्रूप लगेंगे विए आपको याद होगा बिटा पहले स्टैप में हम लोग क्या करते हैं पहले स्टैप में हमारे पास स्टू पी डिपि पी एसो पो और जानी है यह उसको में लि सब्सक्राइब करेंगे मैं नहीं करूंगा इसको भाई कि जल्दी बोलिए वह क्या अंसर होगा कि बोलो बोलो करेक्ट आंसर कि कि इस आइट रोक्स के गुरूप लगेंगे बिटा कि मंसूर बेटा जल्दी जयान सब्सक्राइब का कोश्चन है इंटीज़ टाइप का कोश्चन है भाई कि देखो पहले स्ट्रेप में आप पार्शल आइड्रोजिनेशन करोगे एलकाइन की रियक्षन होगी इस पाइबोन को तोड़ोगे एक चिदर आपके पास प्रोड़क्त बनेगा क्या कि वाइट मेंबर की रिंग कि इधर आपके पास ती एच टू यह पहले से था आगे सी सी हो जाएगा तो यहां पर भी क्या बन जाएगा प्रोड़क्त इधर एच यह सी एच टू और इधर हमारे पास साइक्लो हेक्जाइल रिंग हो जाएगी आपको याद होगा डाइलूट के मनोफोर एक्सेस में ले रखा है वह भी ठं आपको याद होगा इसको बेर्स रिएजेंट भी कहते हैं बेरस रिएजेंट काम क्या होता है इसका यह पाई दोड़ता है और हईड़कर्म वाले चैप्टर में सब्सक्राइब तो बहुत अच्छे बच्चे हैं जिनका आंसर सही आया है यानि आंसर उनका आया है सिक्स बिल्कुल करेक्ट अंसर है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत सीन मैनर में और यह जुड़ेंगे दोनों साइड अब तुम लोगों को सब कुछ समझ में आ लोगों से बढ़िया में आगे बढ़ते आगे हमारे पास से कोशिछ करिएगा हमारे पास कि यहाँ पर क लूट रही आउशक्त केов बल्लु बही आउशकते रही या फल्लू वही हो सकते हैं आप जब इसकी रियक्शन कराओगे किस-किस के साथ मान लीजिए आप करा रहे हो बिटा aisー कि यहां से inence-3 निंगलेगा अब इसके पाद पूजिशन होगी ओर तो में नगा और रहे होगा तो चल्द चल्द वताईए विटा जी कहां कहां पर जो है सिएसट्री ग्रूप जाएगा अगर मैं eletrophilisubcription गाल करता हूं ए आर चो गोटो पोहलो जाए मैं हाँ विए गोट जब अम eletrophilisubcription के बारे में बात करते हैं ना भाई तो एक बात ध्यान नहीं है हेलोजन बेसक अपना माइनस हाई एफेक्ट लगाए लेगिन हेलोजन को अलग से नोट पॉइंट करके याद कर लेना कि यह ओर्थो और पायरा डारेक्टिंग होती है ओर्थो एंड यहाँ पर लिए तो हम बेंजिन निंग ऊपर एक्स कि आप लोगों को यह बात रहाद रहेगी वेटा बोलो हाया ना कि बहुत बढ़िया वह बहुत बढ़िया मैटा पर नहीं जाएगी जिन बच्चों का आंसर मैटा है वो गलत है है तो यह तो आप और भी जोगे या पर बेजोगे और इदर से कालिया है वह लगा का लगा रहेगा या तो कि आगे बात करते हैं मान लीजिए आपके पास ये रियक्षर वालब ये कंपाउंड है इधर आपने कलोरीन जोड़ा इधर अवारे पास क्या बनेगा भई कॉंसंट्रेटिड एच एनो थ्री इन पर्जेंस ऑफ पॉंसंट्रेटिड एच प्लस ओफूर कोशन मेरा यह है वाई आपसे कि यहां पर दो प्रोड़क्ट बने एक्स प्लस के वाई ठीक है वाई तो उनमें कहां पर क्या जुड़ेगा पहला कोशन तो यह है जो आपको चै फाइल है वो क्या होगा इस रियक्षन का इलेक्ट्रो फाइल क्या होगा बिटा चैट वोक्स से बताइए वाई लव यू टू लव यू टू बिटा बहुत बढ़िया करेक्ट आंसर है सभी लोगों का एन नो टू पॉजिटेव वैरी गोल्ड जरह देखो इलेक्ट्रो फाइल एन नो टू पॉजिटिव जरह कैसे होगा यह हमें पता है कि भाई एश्प्लस फॉफोर इस्ट्रोग एसीड है यह क्या काम करेगा यह अपना एश्प्लस देगा और एश्प्लस देगा और हम लोग यह भी जानते हैं कि हो एन आपके पाद इलेक्ट्रो फाइल जन्रेट हो जाएगा और तो पॉजिटिव और हमें पता है कि एलेक्ट्रो फाइल कहां पर जाएंगे या तो और तो पोजिशन पर यहां पर दिया और प्लस के और प्लस के क्या आपको यह बात समंझ में आ गई बेटा हाया ना बोलो बोलो लब यू टू बेटा वाइस जैक वाले बहुत बढ़िया बढ़िया आगे बढ़ते हैं कि अब है कहानी स्टार्ट अब यहां पर जो बच्चे चिलाते रहते ना सुर आप रियक्शन मेकनिजम नहीं कराते या रियक्शन मेकनिजम कब आएगा कब आएगा अब गदे हाइड्रो कारवन से जितनी रियक्शन करवाई है सब का तो मैं नियुक्त बताया और समय मैंने लोजिक भी बताएं कि कहां पर मेकनिजम को याद रखना एक प्रूसेस आई है तो आपको एक और मेकनिजम के दरशन होने वाले मैं जरा देखिए क्या है आपर पहला पॉस्टन तो यह कि डाउस प्रोसेसर है क्या और डाउस प्रोसेस के ऊपर कैसे कैसे पूछे जाते हैं जड़ा देखो आपको याद होगा कि एराइल है इसमें इसी साल की बात कर हो गजे लोगों यह कल्लू भईया है इधर हम क्या लेते हैं एक्वास एनने ओएच ओहो यहां पर कुछ टेंप्रेचर लिया जाता है और प्रेशर लिया जाता है और यहां पर बनता है क्या बेटा पहले स्टेप में बनेगा ओ माइनस एनने सोडियम फिन ऑक्साइड और दूसरे स्टेप में बनेगा जब इसमें आप एसीडिपीकेशन कर दोगे तो यह बनेगा आपके पास कल्लू ओएच लग जाएगा फिनोल बन जाएगा मेरा जो टेमपरेचर लेते हैं उसकी कितनी होती है कि वहलो भोलो टेमपरेचर की वहलो कितनी होगी बेटा कि वैरी गोड टेमपरेचर एक वच्चने आसर दे दिया है 623 Kelvin Sir अब मुझे प्रेशर भी बता तो प्रेशर कितना होता है आगे आगे करेक्ट आंसर 380M का जाब है भाई डारेक्ट कोशन ऐसे आता है ITJ में मैं गैरंटी दे रहा हूँ मैं यह बात की ठीक है अब जड़ा देखो भाई अब जड़ा देखो इसका देखो भाई होगी कैसे यह रियक्ट सबसे पहला का आप लोगे ऐसे बैंजा बैंजीन ऊपर लोगे कल्लू इधर लोगे हाइट्रोजन और आपने हाई ड्री तेम्ट ड्रे चर्पे क्यों कि एन ने वह लिया हुआ है इसका मतलब क्या होगा बेस आयेगे दिखरवाह एच mulheres क्या यह बढत मैंनस इस ही प्लस को लेकर जाएगा यहां पर सुद्पिसलेरी वोटरत निकल जाएगा आप को गई-सर अब देखो अब जैसे ही हापर बना लोन प्यर्टिटिव चार्ज इधर कल्लू कालिया है यह इलेक्ट्रोन जैसे इधर चले इधर कालिया हटा आपके पास एक इंटर्मीडियेट बना क्या बना एक इंटर्मीडियेट बना जो ऐसा डाइग्राम बना इस इंटर्मीडियेट को कहते हैं बैंजाइन क्या बोलते हैं बैंजाइन मेरा पहला कोश्चन आपसे यह है कि बैंजाइन के अंदर कितने कार्बन बैंजाइन के अंदर कितने कार्ब में फुल स्पीड के साथ एस्पीटू कारबन की संख्या और एस्पीटू वालों की बता नहीं है और एस्पी वालों की बता नहीं है चैट बोक्स में बहुत तेज हो रहे हों। बहुत तेज हो रहे हों। सब्सिटी और पर ऊपिटी मुझे कह रहा है तो एक बच्चे ने क्या कहा है कि उसने कहीं पढ़ा होगा किसे यहां पर जो ट्रिपल होंड्र है ना इसमें दो पाई बोन्ड होते हैं और एक सिग्मा देखो बेटा है अभी मतलब गधे लोग है मुझे लग रहा है तुम इंसान मन चुके लेकिन तुम्हारी भीड में भी गधे हैं आ रहा है अंसर आंसर हां देखो बेटा जिनका अंसर और बिल्कुल करेक्ट है और कुछ पांड को देखूंगा ना इसकी फोटो बनाऊंगा तुम्हारे सामने यह हमारे पास क्या है ट्राइगोनल प्लेणर स्ट्रक्ट्चर है इधर कल्लू है इधर है और पर्पेंडिकुलर होंगे इसके छे और होंगे जिनके अंदर एक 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 इलेक्ट्रोन होगा बेंजीन इसे होता है आप लोग जानते हैं जूट मत बोलना बिल्कुल भी कि नहीं जानते जानते हो आप लोग ऐसी होता है अब मुझे बाद बताओ यह जो हाइड्रोजन है और बेटाजी कार्बन वाला बोंड था यह बोंड तो पहले से हाइड्रोड ऑर्पिटल के साथ बना हु क्यमिकल फॉंडिक का चैटर मंजिल बैच में देखा हुआ इन औरकेणिक में जल्ली से ब्लो चैट बोक्स में ऑगिन-किनने मेरी बात पहाई पर रहेंगे उस आपके बात हाइड्रोड में रहेंगे कि नहीं रहेंगे से आप कोगे सो इस्कार यह फी तो है कि अब कोगे नहीं सर कित्मत अभी तो खराब नहीं तो फीलाब दे रहे हो ुए यह देखो इदर कि हाइब्रिड और यसा होता है साइड होती नहीं है इसकी तो जब साइड नहीं होगी और साइड कि नहीं से वाग जाते हैं इनको देखकर हने अर यह बनेगार यह जो काई में करते हैं आप है क्योंकि हाइब और यहां पर यह भी सिग्मा है और यह सिग्मा थाई तो दो सिग्मा पाउंट हुए कि नहीं हुए है मैंने आपको केसी सिखा है बई है वेड़े निकालना ज़रा देखो इधर हनुमान इधर हनुमान इधर हनुमान इधर हनुमान काउंट करो 123 SP2 123 SP2 123 SP2 और जब इसको काउंट करोंगे 123 यह भी SP2E आएगा 123 यह भी SP2 यह तो यह जो अधे गधे लोग यह आंसर दे रहेते वह गलत हैं क्या होगा यह आपर क्या होगा है यह आपर कि SP2 हैपनोर्बिटल छे और SP आपके बाद 0 SP आपके बाद 0 क्या यह कॉंसेट्ट ट्रीयर वा कि नहीं हुआ बोलो हायाना कि क्या आपको बैंजाइन में के निदिन बहुत समझ में आया कि नहीं हाया ना जवाब दीजे कि बोलो बढ़ो आँ सही है अब ज़रा देख जब यह पहेंजाइन बन गई जब यह पैंजाइन दीदी बन कि यह बोड़ भी हैं वोगया साय अब बैजाइन आपके बात बन चुकी है आपने अब क्या करना है अब आपके पास आएंगे कौन नुकेलोफाहल ओएच माइनस अब यहां टेक करें यहां टेक करें सेमी बात है मालो इसने यहां पर टेक करा तो यह एलेक्ट्रों आपकर यहां पर कभी ना कभी क्या निकाला था आक्षे कुमार कि तरह कभी पानी निकाला था बोस्मूवी कि तरह देखो कहां पर ओएच माइनस ने एच प्लस निकाल कर पानी निकाला था कि नहीं तो यानि यहां पर अगर प्लस वाटर है तो क्या बेटा जी वोटर आपके पास इसको एच देगा यहां पर फिनोल बनेगा हाया ना जब यहां पर फिनोल बन जाएगा इस वोटर का एच प् यह पिनोल बन जाएगे ना पिनोल और पेसिट आपको पता कि फिनोल क्या होता है एक आपके पास एक यह अगर एक तो आपको पता है वह यहां से स्ट्रक्राइब निकालेगा फिर से ओएच माइना जो है वह से एच प्लस निकाले गा वॉर्टर फिर से बनेगा यहां पर बनेगा और यहां पर आपके आप आपके पास एच लगेगा यहां पर सी एल जाएगा एंने के साथ तो देश का सुद नमक टैटा सोल्ड बन जाएगा और प्लस के फीनोर बना की नहीं बना फीनोर बनाने की लैब विदी है यह लैब विदी बोलो-बोलो क्या के लियर हुआ कि नहीं हुआ क्या आपको मेकेनिटिस समझल में आया कि नहीं विदी है और फे पिंग पोलो गरती तो क्या बोलोगे क्या बोलोगे भई नहीं बताओगे क्या अरे बोल देना प्रोसेस क्लियर है क्या डाउस प्रोसेस क्लियर है बेटा क्या बेंजाइन में छे स्पी टू कारवन होते हैं क्लियर हो गया कि बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया ठीक है ठीक है आगे देखो आगे देखो आगे देखो नुकलोफिलिक्ट सब्सीजूशन रियक्शन ओन एर एक्स यह थोड़ी अलग खतरनाग टाइप आए उसी के जैसा है तो खतरनाग है जरा देखो मान लो को कि लोड़न की आगे इस दर समसेखों इसए पार में सब्स्याइब। और यहां पर मैं काथब लेताह सब्सक्राइब नहां ना टू लिया ठीक है या साइनाड भी ले सकता हूं या फिर हूँछ ले सकते हो तब यह रियक्शन जाहता तर होंगी अगर माल लो इलेक्ट्रोन डॉनेटिंग गुरूप हुए और तो यह पैरा पे तो मैंने मैंटा पे लिया नहीं देव कूपी हो गया देखो इधर कल्लू है यहां तो इसके पैरा पे इलेक्ट्रोन विड्रोइंग है पीटा जो माईनस यहां पर हो यह पिर आपके बास है जी आलो इसके हैं पर लगा हो और चीक है यह जो कंपाूंड जिनके हैलोजन चेह ओर नचान पर पूसिशन पर इलेक्ट्रों विड्रों कूप लगे होंगे यह आपके पास न्यूकिलोफिलिक सब्सक्राइशन भी शो करते हैं और एक्स पर कैसे शो करेंगे वह मैं आपको बता देता हूं वह इनके पीछे क्या कहान नहीं है कि बेस्टिक लिए होगा क्या जरा देखो भाई होगा क्या सबसे पहले मैं एक एक्जांबल ले लेता हूं इससे था अदर मेरे पास jackets को मैं थोड़ा सा ऐसे लिख सकता हूं और और मुझे यूपता है कि क्लोरी में ज्याधा electron negativity कर्बन क्लोरी्ट होती है तो पांशन निगी स्चार्ज पास्ट पॉजिटिव 4 यह आप क्या लोग beweging बैए अगर मानलों मैं हाब ले लेता हूं उथ और जैसे यह एक्ट्रोन पर उठकर आएंगे बिटा देखिए हम मुझे अपने माईनस एम एक्ट के कारण इन इलेप्ट्रोन को स्टेबल करेगा और यहां पर लगा हुआ था वह अपने लगा दिया अब मुझे एक बाद मताईए बेटा जदी यह इलेक्ट्रोन वापस आते हैं कि यह इंटर्मीडियेट क्या काम करेगा यह इंटर्मीडियेट अपनी एरोमेट्रिजिटी रिटेन करने की कोशिश करेगा तो हुआ क्या कि जैसे ही यह इलेक्ट्रों इधर चले तो क्या मैं कहूंगा कि यहां पर बेंजीन निंग फिर से बन गए और इधर वीक बॉंड कौन सा होगा तो यहां पर क्या होगा वई यहां पर तो रहेगा सेम आप सीयल को बाहर निकाल देंगे और इधर बेटा हमाने पास एंड नोट टू गुरूप लगा रहेगा बास समझ में आई तो एक नोट पॉइंट ज्यान रखना है बेटा जो मैं यहां पर लिखवाने वाला हूं क्या इलेक्ट्रोण इलेक्ट्रोण विद्ड्रोइंग ग्रूप जो माइनस एम इफेक्ट लगाते हों मालोग और ओर्थो एंड पैरा पोजिशन पेवर्दा नुकेलोपलिक एडिशन एलेक्ट्रोण रियक्ट्रोण और ए यार एक्स ठीक है भाई ओफ ए यार एक्स और मैं आपको बताऊं यह रियक्ट्रोण बेसिकली दो स्टेप में कराई मैंने यहां पर देखो जड़ा यह जो पहला स्टेप होता ना अट्रेक ओफ नुकलियो भाई यह वाला स्टेप आपके पास स्लोवेस स्टेप होता है पिटाजी स् ओला ओला वाई करेक्ट आंसर क्या आपने यह मेकनिजम नोट कर लिए अपनी नोट्बूक में जल्दी से वही अब मेरा कोश्चन क्या है मेरा कोश्चन यह है कि मैंने आपको रियक्शन में एक च्छोटी सी बात बताई कि जब मैं और्थो पोजिशन पे इलेक्ट्रोण लगा रहा था तो यह इलेक्ट्रोण जो हैं चलके और्थो पोजिशन पे आए तो इस दोने नोटूब ने माइनर साम इफेक्ट लगाया यानि हम लोग यह बात भी जानते हैं कि रेजोनेंस इफेक्ट जो ऑपरेट होता है वह और्थो पैरा पोजिशन पर ही होता है इसल प्लके प्लके कंपाउंड वें थो इन कंपाउंड में का line of reaction की चलीक्ट्रोफाइल रियंगंनेटिविटी घंट्रोफमि में यू क्यूट्टुविटि-ट्निउ्कट्टिविट्विटीविविन इनमें मुझे आंसर चाहिए और यह मैंने आपके अंदर उतार दिये बात और तो और पैरा पोजीशन पे इलेक्ट्रो और विड्ड्रोइंग ग्रूप जितने ज्यादा लगेंगे रियक्शन उतनी फेवर की जाएगी न्यूकलोफिलिक एडिशन एलिमिनेशन रियक्शन न्यूकलोफिलिक सब्स्ट्रीट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् बढ़ते हैं भाई अगे बढ़ते हैं जरा देखिए जरा देखिए वाई सबसे पहले का लब यू टू लव यू टू अब जरा देखो भाई मेरे पास इस कोश्चन में बहुत बार गड़डी करते हैं आप लोग इधर मैंने लिखा फ्लोरीन इधर कलोरीन इधर ब्रोमीन एंड इधर आयोडीन क्या लिखा मैंने आयोडीन चार कंपाउंड लिखें हैं कोश्चन क्या है कि रियक्टिवीटी एक्टिवीटी टूवारट टूवारट नूक्लियो फाइल कि नूक्लियो फायल को देखकर ये क्या ओडर देंगे कौन ज्यादे कोन जल्दी से रियक्शन करेगा जल्दी से आंसर बता नमस्ते नमस्ते जल्दी बताओ वह अंसर नमस्ते मौहिट कर्यक्ट आंसर बताओ करेक्ट आंसर पैमिंग ना करो यार हाँ हाँ बहुत बढ़िया एपी सीडी डी सी बी एए ओ माइड़ आधे गदे हैं गदों से इंसान बन रहो तुम लोग लेकिन एप एसे केटिगरी है जो उल्टा जा रही है उनको अपस लेका नाना है वो गदों से प्रोमेक्स बनते जा रहे हैं इंसान बनो अरे यार हाँ दिव्यान शिय अगरवाल बहुत बढ़िया बेटा आपका नाम में पहले भी देखा था किसी लेक्षर में बहुत बढ़िया अच्छे से कर रहे हो लेकिन बार बार कर रहे हैं और तो अपना अंसर जल्दी से सर आप चाहते कि लाते बहुत हो अच आशा आशा अंसर दो आशा इस बख्वास बन करो बख्वास यह देखो डिव्यान शी को चाहने वाले आगए लेकिन अंसर नहीं नहींगे बहुत बढ़िया वही डिव्यान सी इनका रिप्लाइं मत करना इनका जीमन खतम है अगर अब एबी सीडी प्राजे कुमार बहुत बढ़िया वेट आपका भी आंसर सही है जब दिव्यान सी ने सही आंसर दिया तो तो देख देख के प्लीज समझने की कोशिद करिएगा मैंने आपको एक बात बताई जब यह रेक्शन करवाई थी कि रियक्शन दो स्टेप में हुई पहले न्युक्लोफाइल ने अटैक क मैं इनके लिए न्युक्लोफाइल सेम कैटेगरी का लेकर आया मुझे तो अब जड़ा देखो आधे बच्चे जो गलत आंसर दे रहे थे कि बोन्ट भी तो आयोडी जल्दी तूट जाएगा और वहां पर नुक्लोफाइल लग जाएगा अभे गधे या मैंने यहां पर बताया क्या मैंने आपर कहा कि अधिशन ऑफ लिविंग गूरूप इसा नहीं होता जरा देखो इधर इधर देखो इधर अटेक अधर देखने की चक्कर में पीछे चले गए आगे मरते जला देखो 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 बाई हमें तो अटेक करवाना है हम लोग जानते हैं कि इधर कारबन है फ्लोरीन है फ्लोरीन देखो कारबन समय सेम है लेकिन फ्लोरीन की इलेक्ट्रो नेगिटिविटी कारबन से ज्यादा है तो इधर पार्शन नेगिटिव चार्ट ज्यादा अब इस क्लोरिन पर फ्लोरिन के कंपेर में जो पार्शल नेगीटिव चारज होगा वह थोड़ा सा कम है इस सबसे ज्यादा यूट्ट्र र्यक्शन इसनी के साथ करेगा तो सब सबसक्र सुपर आएगा ABCD कि अबी सीडी कुछ डिमांड आई है मनी स्पांसर एन जी पी नाइब नाइबरिंग गुरूप पार्टिसिपेशन भी बता दो लिया हूंगा अगले वाले लेक्चर में टेंशन ना ले यार अभी इसको कर ले करेक्ट आंसर होगा आलिया भाट बंधरिया और यह कालिया और यह गधे लोग डॉंकी है तो यह करेक्ट हो जाएगा अब यह सोम्या से बात करने लगे ठीक है बेटा चलो ओके अब मुझे एक बात बताओ भई कौन-कौन बच्चा है जो आइड़ो फॉर्म रियक्षन को सीखना चाता है बढ़िया तरीके से बेटा लास्ट रियक्षन है आज के लेक्चर की लेलो चुप चाप ठीक है ब्रेक फिर पर्मानेंटी ले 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 ना तुम लोग भूलो भूलो सीखनी है की नहीं सीखनी है पहले बोलो आँ बहुत साही बहुत साही जरा देखो यहां पर जरा देखो भई आइड़ो फॉर्म रियक्षन जा फिर हम इसको है लो फोम रियक्षन भी कहेंगे अगर आई और दी इन और फोम पना तो आई डो फोम है ओके डांड़ डांट में चाहिए जानतार यह जो प्रियक्षन ना यह दो डिपार्टमेंट के लोग देतें दो डिपार्टमेंट के लोग देते हैं एक डिपार्टमेंट है LD हाइड और दूसरा मेरे पास है लडिएड की टोन दोनों एक ही फैमिली है ठीक है तो फैमिली माने एक साथ अब मुझे जल्दी से बताओ दूसरा डिपार्टमेंट कौन सा होगा दूसरा डिपार्टमेंट कौन सा होगा दूसरा डिपार्टमेंट कौन से कंपाउंड होंगे बिटा बोलो नमस्ते नमस्ते अरे दूसरा डिपार्टमेंट हाँ सही पकड़े हो पात यह अच्छा बच्चा है यह हमें समझ चुका है यह अमरित डिपार्टमेंट अम्रिद डिपार्टमेंट अब आप समझ चुके होंगे अम्रिद डिपार्टमेंट कौन है एलकॉल बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अब ज़रा देखो आईटो फॉर्म टेस्ट यह हेलो फॉर्म रियक्शन वह वाले लिए की टोम देंगे जिनके पास CS3 CO गुरुप होगा ठीक बाई जिनके पास हैं वो आईटो फॉर्म या कह सकने हैं हेलो फॉर्म रियक्शन देंगे एक बच्चा हिंदी मीडियम का है लोस के लिए भी हमने लिग जाश्य टेटमेंट पास बढ़िया और जब मैं अल्कॉल की बात करूंगा तो अल्कॉल में क्या करना है प्लीज समझेगा स्टार्टिंग हम अम्रित सही करते हैं कौन सा क्योंकि अम्रित देता है सी इधर ओएच इधर एच या इसको माल लेंगे सी एच और इसको मैं ऐसे माल लेता हुए अगर आपके पास अ आपके लिएक्शन देगा तो हम कहेंगे अ ऐसे अम्रित है जिनके पास है कि सीएच ओएच गुरुप होगा है गुरुप होगा है है लो फोर्म रियक्शन देंगे हेलो फोर्म रियक्शन देंगे नोट पॉइंट लिखे भाई पहले तो आप नोट पॉइंट लिखे तुरु उसके बाद देखते हैं क्या करना है शीवाम कह रहा है कि सोम्या मेरे सेंट को भाई ही बोलना क्यों तुम्हारा दिल तूट जाएगा बड़े वाले भाई तो तुम ही हो चलो चलो पड़लो अंजली भी कह रही है कि पड़लो कदो ओके बेटा वैसे हम तुम्हें बात बोलें भाई बोलने पर या भाई सुनने पर ना ज्यादे टेंशन में मत आया करो भाई की फुल पहम होती है बेस्ट हज्बेंड ओल आफ इंडिया ठीक है चलो लेकिन अभी का ओओ सी एस त्री डबल बोंडो यह एल्डी हाइड है सी एस त्री डबल बोंडो सी एट की टॉन है सी एस त्री सी रबल बोंडो सी एस टू ज्याश्ट सी एडिकीट आ है और शी एस त्रीस डबलबोंडों है चाहला है और भारिबन फजी समझेगे दो और मादः लोड यह इस टू इस तू यह दर कर लो जí एड़ ओ बोंडों सी एज़ कर फोदितन ग दिया या CCL3 या CCL3 यह वी कीटोन है एक टाइप का यह भी कीटोन है ठीक है बाई आगे बढ़ते हैं आगे मेरा प्रण यह है पहले सुनो मेरी बात पर ज्यान देना है जो जो मैं बोल रहा हूं इधर देखो क्या यह यह अधर फॉर्म टेस्स देगा जैसे जैसे में बोल रहा हूं आंसर देते जाना क्या यह देगा बोलो आपका तर देगा यह स्योग रूप है तो मैं करूँगा यास इकभी यह यह भी हलो फॉर्म रियक्शन देगा अब चरह देखो इस इसके पास यह स्थियों ग्रूप है भोलो आप गया स्थर इसके बाद भी है तो क्या यह देगा हाया ना आप गया चार देगा अब आगे इधर देख लो क्या देगा क्या आप को गया नहीं भी भी वाला नो इनकी कहानी में बताऊं भा ये कैसे देंगे करना बहुत जरूरी है क्योंकि सूत्रों के हवाले से हमारे पास ये कंपाउंट आया है और इधर हम इस कार्बन को तीन हाइड्रोजन ऐसे करेक्ट कर देंगे तहला काम हमारे पास बेस आएगा हेलो फोर्म रेक्शन में नहीं लेते हैं ना यह के ओएच इधर देख ओएच माइनस जब इस एच को लेके जाएगा तो यहां पर वॉटर विसलेरी वॉटर बन जाएगा इधर क्या बनेगा अगले स्टेप में आप क्या करते हो कदे लो आप लोगोगों के सवर आउडिन ले लो आप तो क्या होगा यह च्पी यह तो नेगिटीव लुपलोफाइल इस पर अटक करेगा आयोडाइट माइनस बाहर निकलेगा और जो यह एन्ने ओएच माइनस आया होगा कहां से आया लुपलोफाना तो आप क्या करोगे वाई कि यह एन्ने के साथ आई माइनस चला जाएगा तो यहां पर बैसिकली माइनस के एन्ने आई आई आप बहार निकाल लोगे अब आपके पास क्या बना ती एस टू आई सी डबल वोंड ओ एच क्या एन्ने ओएच का दूसरा एटम आएगा मोलिक्यूल आएगा वो फिर से एन्ने पोजिटीव और ओएच माइनस आयन देगा हाया ना आपको ओगए हसर देगा और यदि उसने ओएच माइनस आयन दिया तो यहां से हाइडोजन निकालेगा बिसलेरी वोटर फिर से बाहर मिकलेगा और हमारे पास क्या बनेगा सी एच नेगिटिव आई ओओ सी डबल वोंड ओ एच आगे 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 आओडीन का एक और मोलिक्यूल आएगा और जैसे ही वो आएगा इधर आउडीन बहुत निकल जाएगा और दूसरा आउडीन को एने प्लस पकड़नेगा और फिर बनेगा एने आई क्या बना एने आई अब जैसे यहां पर एने आई बंचुका है तो यहां पर सी एच आई टू यह कंपाॉंड बन चुका है अगली बार फिर से ऐने एच का एक और मोलक्यूल आएगा फिर वो न न पोजिटिव देगा फिर वो ओच माइनस देगा फिर वो एच को निकालेगा जब तक यह अलपा हाइट्रोजन खतम नहीं होंगे तब तक वो निकालता रहेगा और फाइनली सी आई थ्री माइनस सी डबल बोंड ओ नहीं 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 होगे तो ती आई टू माइनस और अगली बार आयोदीन का एक और मॉलक्यूल आया इसने इस पर धडाम से पीछे से टैक किया आई माइनल बार निकला यह एन ने प्लस लेकर जाएगा तो सोड या बना की नहीं बना हां की ना भूल है कि वोलो भलो कि गुस्सा नहीं आता बेटा हमें यह तो सिर्फ एक्साइटीड स्टेट चल रही हमारी ठीक है इधर देखो इधर अब क्या होगा अगला मॉलिक्यूल फिर आएगा एन ने ओएज का वो फिर देगा एन ने पोजिटिव कि सुच माइनल यह हमाईनस इस पर अटैग करेगा किकलेगा क्या बना सीय माइनस बonce समझ में आयक ही नहीं आए और यहां पर बनेगा आप्ας फ्लस ओएच माई ने जब इस पर अटेक करेगा तो फॉर्मिक एसिड एच सी ओएच आपको पता होना चाहिए गदा पार्टी यह एसिड है एच प्लस देगा यह लोन पे रोब एलेक्टोन लेगे रखा बेस है यह एच प्लस लेगा तो यहां पर क्या बन जाएगा प्लस पीड़ पीड़ पीटी च आई थ्री आइड़ फोंब बना और यहां पर एच सी ओएच न कार्बॉक्ष लेटायन बना यह एच यह पोजिटिव इसके साथ लगेगा तो हमारे पास क्या बना एच ने पोजिटिव बोलो हां यह नहां समय में आई अगर आप देखो कि ना इस रेक्षिन में क्या हुआ आपने एक मोलेक्यूल लिया यह पर फिर तीसरा और भी यह ए चार आए तो हम क्या लिखेंगे पोर एंड़िव इस ने लिए देखो वन टू थ्री थ्री आयोडीन आपने सोट मायोटाइट कितने मनाएं जरा देगो वन टू थ्री तो आप लिखेंगे थ्री एन ने आई प्लस वोटर कितना निकाला वोटर वन टू और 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 हां यह माइनस है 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 यह माइनस घाप लेकर जायेगा ना तो यहां पर थ्री एच टू ओ प्लस एक आईड़ोफोंच यह एच आई त्री प्लस एक सोल्ट एच सी ओ ओन ने यह रीएक्शन आपको समझ में आए गई होगी बैलेंस वाली बेटा तो ओलो ओलू ए Alg crap a3boney वाल एलकॉल में बताऊंगा सब्थाना तो जड़ा देखो बेटा यह जो मैं आपको दूसरे Chantla यह कुला खहूँ ना कहीं कुला कि इस मेकैनिजम के पीच के पर त्ट की नहीं है जड़ा देखो जैब referring ने रहा है अगर मालनों डारेक्ट यह वाला रियक्टेंट ले ले तो यह भी आईड़ोपॉम देगा आप डारेक्ट यह वाला ले लो तो भी आईड़ोपॉम देगा तो प्लीज आपको यह बास समझ नहीं है कि स्योग रूप का है या फिर हाइड्रेजन को हटा कर कोई हेलोजन लगा कि यह वहाला होगा पहले से वह भी आईड़ोपॉम रियक्षण देगा यह यह लो फॉम रेक्षण देगा बोलो एक एक अपकोंसर्ट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ लड़ी एक की टॉन के लिए एक रूप के रूप की नहीं हुआ हाय या नहां का जवाब दीजिए बेटा बोलो बोलो कि थैंक यू थैंक यू बेटा थैंक यू क्या यह क्लियर रहे कि नहीं है कि अगर करते हैं कि अगर कोई है क्लोरी लगा हुआ है ब्रोमील लगा हुआ है तो वहाँ पर हम क्या माल लेंगे कि वहाँ पर भी आइड़ोपोम रियक्शन होगी वैरी गूड ओके डान कि वह पर दवान नाम किया है कि हाँ रहली है कि नहीं है घिरत भाईंच इससाथ Compared कर रहे हैं महारे साथ बैठके कि वह बैठने की महनत कर रहे हैं हम पढ़ाने की महनत कर रहे हैं हाँ जंटलमेन अब और ब boss the mover में अमर इमरित्ट की बात करनी है मैं तो आपको बताना मैं कौन से कौन देखो ये आपके पास तुरी माने जाएगा तो इसको कहें सब्सक्राइब में याइव एक्षिन कि अमरीज डिपार्टमेंट की बाद कर लेते हैं कि अब ज़रा देखो यहाँ पर अमरीज डिपार्टमेंट की बात करते हैं सब से पहले तो हमारे पास सबसे सुननर कि विव और ऊंसर बताईए ब्रैकिट बरा दिया गया है आपके लिए अब बोड़ो प्रेक्ट आंसर दो बई क्लासिक अमरित है हाँ जल्ली से बोलो आईड़ पॉर्म रियक्षन या हेलो पॉर्म रियक्षन देगा की नहीं देगा हाँ या ना का जवाब दीजिए बिल्कुल देगा जखो यह क्यों एक चाहिए इडर सब्सक्राइब एक चाहिए इसके बास और सिस्क्राइब वाम हम पास है कि दूसरा हमारे पास है कि आप है कि आप आइस्टो प्रोपायल और सेग्षिंड वाला है तो में देगा की नहीं देगा अग फॉल्लो बेटा कि बोलो बेटा बोलो यहां पर बोलो क्या यह सो नो का जवाब देगा कि नहीं देगा अरे या देगा नो नहीं बोलना है देखो क्या देखो यह ग्रूप चेक करोगे ना कि नहीं देखो सीएश को सीएश त्री में चेंज करें को दिक्का थोड़ा ही है जो बच्छे नो कहरें गलत बात है यारी इतना अच्छा पढ़ाया फिर भी गलत आंसर दे रहे हो इधर देखो इधर देखो इधर इधर हमारे पास देखा कि नहीं कि करेक्ट आंसर कि अब बहुत साही प्रहार बैच में मिलेंगे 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 इधर देखो इधर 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 यास क्योंकि यह वाला गुरूप देखो यहां पर जहां से डण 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 बहुत बढ़िया अब जना देखो अगर कहीं पर CH2Cl CH2OH ऐसे मिल जाए कोई अलकॉल तो तो मैंने आपको बताए कि आप जो वाला है ना वाला कल्लू भाईया इसको ऐसे बनाने लाए कि CH-OH एक ग्रूप को आप अलग भी ले जाओ कोई दिक्कत नहीं है पीछे क्या है और मैंने आपको आज एक छोटी सी बात बताई है कि आगर हैलो हैट्रोजन की जगाँ पर कलोरील लगे होंगे प्रोमिल लगे होंगे तो भी आईडो को रियक्षन को कंसिडर करना है उनको आप CS3 मानोंगे हैट्रोजन कंसिडर करोगे तो कि यह वाले पार्ट भी कहीं ना अगया कि यह compound भी Hello form reaction देगा बोलो यार यह सोर नो जब आप दीजे कि यह वाला आईडव reaction यह hello form reaction देगा क्यों क्यों क्विशी जो है यह बिल्कुल इस तरह से मैस करता है कि भाई आपके पास जो क्लोरीन है वो है रेक्शन कराते तो आता ही वो डिएक्शन मेकणिजम के अंदर हाँ बिल्कूल सही बहुत बढ़िया आगे देखो कि क्या यह वाला अलकॉल देगा बोलो क्या यह वाला अलकॉल देगा पिटा हाया ना का जवाग क्या यह वाला अलकॉल देगा बोल तो दो क्या यह वाला अलकॉल देगा नो वरी गुड नो और ती एस तरी सी एस तरी इधर ती यह वाला अलकॉल देगा त्री डिग्री अलकॉल बोल्ड हैंग हो चुका है कोई बात नहीं बता वाई क्या यह अलो फॉर्म रियक्शन देगा वेटा कि इन ऑर्गेनिक बेटा यह सबंसर कराएंगे ठीक है ऑर्गेनिक में कराऊंगा मंजिल में वह अभी बहुत अच्छे तर तो आप बिल्कुल पैनिक ना हो हां बहुत सब्सक्राइब जो बच्चे अभी भी यह कह रहें दिव्यान सी तुम्हारी इतनी बड़ाई की थी यार मैंने तुम भी प्रो मेक्सी के टेगरी में चाच चुकी हो गलत बात है यह इसमें कहां हो है इस वाले कारवन में कहां है अच्छे है गलत बात है नो इस इस नोट गिव ऐस आइड़ फोम रेक्शन सम्टाइम्स यू नो आयम वेरी गूट स्पीक इन इंग्लिस बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया पार्त बच्चा स्टार्टिंग से लेकर अभी तक बैठा हुआ है तो जो बच्चे स्टार्टिंग से अब तक बैठे हैं सभी को all the very best आप लोगों ने बहुत मेहनत करिये आज और आज की मेहनत आप लोगों सफल भी बनाएंगी यह बात भी गैरंटी है एक बी कोश्टन इन चैप्टर से छुटेगा नहीं चाहे जैमेंस हो या एडवांस हो बस्तोड़ा सा याद कर लेना दिमाग लगा लेना ठीक है एक आपको डीपी मिल ज करिये और मत